जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार rankers gurukul यूट्यूब चैनल पे। मैं आदित्य रंजन आप सभी का तहे दिल से यहाँ स्वागत करता हूँ। कैसे हैं आप लोग भाई? राधे राधे सभी को, राधे राधे। बहुत शानदार है। चलिए क्लास के स्टार्ट होने के पहले ही चार हज़ार लाइक हैं आप लोगों के। बहुत शानदार मेरे भाई। जल्दी से फटाफट सभी लोग लाइव आ जाओ जल्दी से। नमस्ते भाई, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। मौज आ रही है सभी को है। तो सबसे पहले स्वागत है आपका 21 दिन 21 मैराथन के प्यारे से एपिसोड में। और आज हमारा जो है दिन नंबर 11 है। 21 दिनों में लगभग हमारा जो है 10 दिन बहुत ही बेहतरीन तरीके से पूरा हो रखा है। और आज 11वें दिन में आप लोगों के लिए बड़ा ही प्यारा टॉपिक हम स्टार्ट कर रहे हैं, जिसका नाम है Ratio और Proportion, यानी एक तरीके से हम बात करेंगे तो अनुपात और समानुपात। ठीक है, जल्दी से सभी लाइव आ जाओ भाई, जल्दी से फटाफट, जल्दी से सभी आ जाओ भाई, लाइव आ जाओ। बहुत शानदार। तो देखिए हम लोगों ने जो है पूरा का पूरा दस टॉपिक खत्म कर लिया है और इसकी प्लेलिस्ट जो है हमने आप लोगों के लिए बना दी है, तो आप एक एक वीडियो को देख सकते हैं। ये जो हमारी इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन की सीरीज़ है, ये आपके हर एग्जाम के लिए बहुत ही लाभदायक होने वाली है और स्पेशली यूपी के एग्जाम्स के लिए। ठीक है, तो इसके किसी भी वीडियो को आप मिस ना करें, हर वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। बहुत ही अच्छे तरीके से सभी क्लासेस को आप लोग देखिएगा। ठीक है, तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है मेरे भाई यहाँ पर Ratio और Proportion, यानी अनुपात और समानुपात। ठीक, Ratio एक बड़ा ही प्यारा टॉपिक है और इससे जो है आपका सभी चैप्टर सभी टॉपिक जो है वो इसी के ऊपर में आधारित है, तो इसीलिए इसका सीखना बहुत ज़रूरी है। कई सारे वैरायटीज होते हैं, कई सारे टाइप्स होते हैं, तो आज हम आपको एक ही वीडियो के अंदर में सब कुछ कंप्लीट कराने वाले हैं। ठीक है, तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ शुरू से लेकर अंत तक। तो आइए चलिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर Ratio के बारे में कि Ratio आखिर हमारा होता क्या है, हम Ratio किसे कहते हैं, कैसे हम बनाते हैं। तो देखिए कभी भी किसी भी दो लोगों का मेरे भाई सिंपलेस्ट फॉर्म, ठीक है, सबसे पहले Ratio निकलता किसका है, तो Ratio मेरे भाई उन संख्याओं का निकलता है जिनका यूनिट क्या हो, सेम हो। क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि तीन सेंटीमीटर का यहाँ पे और एक तरीके से यहाँ पर जो है वो <clears throat> तीन किलो का हम Ratio निकाल पाएँ? तो बोलोगे नहीं सर, पॉसिबल नहीं है, ये Ratio नहीं निकाला जा सकता है। यानी Ratio जब भी हम निकालते हैं तो किसका निकालते हैं? सेम यूनिट का। या तो दोनों के दोनों सेंटीमीटर में हो, या दोनों के दोनों मीटर में हो, या दोनों के दोनों किलोग्राम में हो। मतलब अगर उनकी यूनिट सेम नहीं है तो उनका Ratio हम कभी भी नहीं निकाल पाएंगे। सभी लोग जल्दी से फटाफट वीडियो को शेयर कर दीजिए जहां जहां पर आप जुड़े हैं, और वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। आज ये चलिए, तो यहाँ पर मैंने क्या कहा कि Ratio जो होता है वो हमेशा किस में लगता है, तो Ratio की सबसे खास बात यहाँ पर यह है कि वो हमारा सेम यूनिट के अंदर में अप्लाई होता है। दूसरी अगर हम Ratio के बारे में जो बात करें वो यहाँ पर ये बोलेंगे कि Ratio को जो डिनोट किया जाता है वो कौन से साइन, साइन के साथ डिनोट किया जाता है, तो Ratio को हमेशा जो है वो डिनोट किया जाता है मेरे भाई या तो ऐसे, और नहीं तो आप यहाँ पर बोलेंगे कि सर ए अपॉन बी। जैसे मानो यहाँ पर दो लोगों के बीच में Ratio व्यक्त करना है तो हम उसको बोलेंगे सर ये या तो ए डबल डॉट बी होगा या फिर हमारा कितना होगा तो ए अपॉन बी होगा, ठीक है। तीसरी पॉइंट जो हम यहाँ पर सीखेंगे वो Ratio का मतलब क्या होता है। तो Ratio का जो मतलब हो गया, जो इसकी मीनिंग हो गई वो यहाँ पर ये हो गई मेरे भाई कि कभी भी दो संख्याओं का जो सिंपलेस्ट फॉर्म हो गया, अनुपात का मतलब यहाँ पर ये हो गया, जैसे मानो मेरे पास बीस रुपए हैं और आपके पास में मेरे भाई तीस रुपए हैं, तो यहाँ पर जितनी चीज़ें हम काट सकते हैं, ठीक है, और काटने के बाद एक ऐसी वैल्यू बच जाए कि जिसके अंदर कभी भी कोई भी कॉमन डेटा ना हो, तो उसे हम Ratio बोलते हैं, उसे हम यहाँ पर अनुपात बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो कभी भी दो संख्याओं के बीच का जो कॉमन Ratio कहलाता है वो हमारा <clears throat> common term कहलाता है, वो हमारा क्या कहलाता है, तो हमारा Ratio कहलाता है, ठीक है। अब आ जाइए, तो इसी के ऊपर मैं सबसे पहले शुरू से करेंगे कुछ सवालों को, और जैसे जैसे सवाल हमारा बढ़ता चला जाएगा वैसे वैसे जो हम आप लोगों को अलग अलग टाइप बताते जाएंगे। जो आज आप लोगों की हमने शीट बनाई है उसके अंदर में हमने कंप्लीट जो है सारी वैरायटीज़ को रखा है, सारे टाइप्स को हमने इसके अंदर में रखा हुआ है मेरे भाई, ठीक है, सारी वैरायटीज़ को हमने कवर किया है। तो आप पूरी वीडियो को देखेंगे तो आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। अगर हम यहाँ बात करेंगे तो देखिए सबसे पहला सवाल क्या कहा गया है, यदि 21 चॉकलेट को 5 और 2 के अनुपात में साझा किया जाए तो छोटी हिस्सेदारी वाली जो चॉकलेट होगी वो कितनी होगी। यानी मेरे पास में कुल मिलाकर 21 चॉकलेट है और मैं चाहता हूं कि मैं एक व्यक्ति को 5 हिस्सा दूं तो दूसरे व्यक्ति को कितना हिस्सा दूं, 2 हिस्सा दूं। यानी जो मेरे पास यहाँ पर जो 21 चॉकलेट है तो ये 21 चॉकलेट हमारा कितने का मान है, तो बोलेंगे सर ये जो 21 चॉकलेट है ये आपका दो लोगों के हिस्से का मान है, यानी हमारा ये 5 प्लस टू यानी कितने का मान है, 7 का मान है, ठीक है। और हमसे बोला गया छोटी हिस्सेदारी वाली चॉकलेट जो होगी वो कितनी होगी, तो इसमें छोटा वाला कौन है, तो छोटा वाला 2 है, तो हम गुना किससे करेंगे, 2 से करेंगे। यानी आसान भाषा में अगर हम बोले तो जिसका मान दिया गया होता है उससे भाग करते हैं और जिसका मान पता करना होता है उससे हम गुना करते हैं। तो ये हमारा बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा 6 के, यानी कौन सा option, option number B for Baahubali. धीरे धीरे हम सवालों का लेवल बढ़ाते चलेंगे और यहाँ पर जो कैटेगरी है <clears throat> वो भी हम बढ़ाते चलेंगे भाई, ठीक है, कैटेगरी भी हम चेंज करते चलेंगे। आइए जैसे यहाँ पर तीन टर्म के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा गया। क्वेश्चन नंबर दो देखिए क्या बोला गया है। कहा गया यहाँ पर कि ए, बी और सी के बीच में ग्यारह सौ बावन रुपये का नुकसान सात, आठ और नौ के अनुपात में विभाजित होना चाहिए, तो उसमें ए का जो हिस्सा आएगा वो हमारा क्या आएगा, ठीक है। कोई भी एक नुकसान हुआ यहाँ पे और ये तीन लोग चाहते हैं कि ये लोग आपस में मिलके उस नुकसान को साझा करें, उस नुकसान को बांटें। तो बोला गया यहाँ पर कि बताओ ए का हिस्सा कितना होगा। तो मैंने आपसे यही बात कहा कि ये जो ग्यारह सौ बावन है ये एक अकेले का मान है, दो लोगों का मान है या तीनों का मान है? तो बोलोगे सर ये तीनों का मान है, यानी ये कितने की वैल्यू है, तो तीनों की वैल्यू है, यानी नौ आठ सत्रह और सात कितने का मान है, तो चौबीस का मान है। तो हम इसे डिवाइड किससे करेंगे, तो चौबीस से करेंगे। और हमें किसका शेयर पूछा गया है, तो ए का शेयर पूछा गया है। तो ए का शेयर पूछा गया है, इसका मतलब कितने का मान, तो सात का। तो गुना किससे करेंगे मेरे भाई, तो सात से गुना करेंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए हम यहाँ पर काटते हैं तो बोलेंगे सर देखो चौबीस का हमारा चार गुना कितना होगा, तो छियानवे। उसके बाद में वन नाइन्टी टू है, वन नाइन्टी टू हमारा कितनी बार में कटेगा, तो आठ बार में। अब मल्टीप्लाई कर लो, सात इंटू आठ छप्पन, छः पाँच, सात चौक अट्ठाईस और पाँच हमारा कितना हो जाएगा, तैंतीस, थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स, यानी option number A. Option number A का मतलब आओ कभी हवेली पे। बहुत शानदार। साक्षी जी, प्रणय जी, विनय, पूजा, ममता, संतोष, पुनित, प्रज्ञा, आदित्य, वासुदेव, पूनम, प्रशांत, बहुत अच्छे बच्चों। ऐसे ही आप लोगों को शुरू से लेकर अंत तक सभी सवालों का उत्तर देना है, ठीक है। आप लोगों को अपने आप को रोक के नहीं रखना। अगर आपसे सवाल बन रहा है तो आप यहाँ पर रुकेंगे नहीं, आप उत्तर देते चलेंगे। गणित ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पर आप मेरे भाई जितना क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे आपको उतना ज़्यादा फायदा मिलते चलेगा, ठीक है, ध्यान रखिए इस बात का। आइए जीडी 2023 में पूछा गया छोटू मोटू सवाल क्या कहा गया है जरा पढ़िए। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि एक धनराशि को ए, बी और सी के बीच में पाँच, सात और ग्यारह के अनुपात में वितरित किया जाना है, तो बी को ए से पंद्रह सौ रुपये अधिक मिलता है, तो बी का हिस्सा क्या है? यानी आप सवाल को समझिए, ठीक है। बी को जो है वो ए से कितना अधिक मिलता है, पंद्रह सौ अधिक मिलता है। यानी अगर हम बात करेंगे तो यहाँ बोलेंगे कि ये जो पंद्रह सौ है मेरे भाई वो क्या है, तो बी और ए का अंतर है, या बी को कितना अधिक मिला है ए से, ये उसका मान है, ठीक है। तो आप यहाँ पर अगर देखेंगे तो बोलेंगे सर ये हमारा ए है, ये हमारा बी है और ये हमारा सी है। तो बी को जितना अधिक मिलता है ये उसका मान है, यानी ये कितने का मान है, तो बोलेंगे सर ये दो का मान है। और बोला गया है बी का हिस्सा हमारा कितना है, तो बी का हिस्सा तो हमारा सात है, तो हमें किसका मान पता करना है, सात का मान पता करना है। यदि हम काटेंगे तो बोलेंगे सर ये हमारा साढ़े सात सौ बारह में चला गया, अगर ये हमारा साढ़े सात सौ बात में चला गया तो सात पच्चे पैंतीस, उनचास और तीन हमारा कितना हो जाएगा, तो ये बावन हो जाएगा। यानी कौन सा उत्तर होगा, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल हमारा सही उत्तर होगा। तो हमेशा आपको ये बात देखते रहना है कि देखो ये किसका मान दिया गया है, जिसका भी मान दिया गया है आपको उससे डिवाइड करना होगा। अगर यहाँ पर ए की वैल्यू दी होती तो इसे डिवाइड करते, बी का मान दिया होता बी से डिवाइड करते, सी का मान दिया होता तो सी से डिवाइड करते, अंतर दिया होता तो अंतर से डिवाइड करते, सम दिया होता तो सम से डिवाइड करते। ठीक है, वीडियो को लाइक करते चलिए, हर जगह पे शेयर करते चलिए सभी लोगों तक। आइए चलिए, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का 2023 का एक बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है और ये आपसे पूछा गया है मेरे भाई, जरा देखिए क्या बोला गया है। कहा गया है कि यदि दस हज़ार चार सौ रुपये को P और Q और R के बीच में इस अनुपात में तीनों के बीच में विभाजित किया जाना है तो Q का हिस्सा कितना होगा। देखो कभी भी जो Ratio होता है वो कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होता, दशमलव में नहीं होता है, ठीक है, वो बट्टे में नहीं होता है। Ratio का मतलब ये होता है कि सिर्फ उसके अंदर में क्या होना चाहिए, तो न्यूमरेटर होना चाहिए। तो यदि हम यहाँ पर बात करें तो हम बोलेंगे सर देखिए एक बटे दो है, उसके बाद में यहाँ पर कितना है तो एक बटे पाँच है, उसके बाद में यहाँ पर कितना है तो एक बटे छः है। क्या ये हमारा प्रॉपर तरीके से अनुपात में है? तो बोलेंगे नहीं सर, ये हमारे अनुपात में नहीं है। यदि ये हमारे अनुपात में नहीं है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, तो हम बोलेंगे सर इनको अनुपात में लाने के लिए एक फिक्स संख्या के साथ में क्या करना होगा, तो गुना करना होगा। इनको अनुपात में लाने के लिए क्या करना होगा सर, एक फिक्स संख्याओं के साथ में जो है गुना करना होगा। तो हम किससे गुना करेंगे, तो इनके मेरे भाई एलसीएम से। यहाँ पर दो का, पाँच का, छः का जो एलसीएम होता है वो हमारा कितना होता है, तो बोलोगे तीस होता है। यानी आप हर संख्या के अंदर में तीस से मल्टीप्लाई करो, आप इसके अंदर में भी तीस से मल्टीप्लाई करो, आप यहाँ भी तीस से मल्टीप्लाई करो, और मेरे भाई आप यहाँ पर भी तीस से मल्टीप्लाई करो, हर एक संख्या में। तो जब आप दो से यहाँ पर काटोगे तो कितनी बार में जाएगा, पंद्रह बार में। तो पहली वाली संख्या कितनी आ गई, पंद्रह आ गई। आप यहाँ पर काटोगे कितनी बार में, छः बार में, दूसरी वाली हमारी छः आ गई। आप यहाँ पर काटोगे पाँच बार में, तीसरी वाली हमारी पाँच आ गई। तो तीनों संख्याओं का हमें क्या मिल चुका है, तीनों संख्याओं का मेरे भाई हमें जो है अनुपात मिल चुका है। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है जरा पढ़िए। तो क्वेश्चन में कहा गया कि ये जो दस हज़ार चार सौ रुपये हैं ये तीनों लोगों के बीच में विभाजित हुए हैं। ये P का हिस्सा है, ये Q का हिस्सा है, ये R का हिस्सा है, यानी ये जो है हमारा क्या है, तीनों का सम है। पंद्रह पाँच बीस और छः कितना मेरे भाई, छब्बीस का मान है। और हमसे पूछा क्या गया है, Q का शेयर बताओ, यानी कितने का मान, तो मेरे भाई छः का मान। छब्बीस से अगर हम काटेंगे तो चार बार में, और चार सौ का छः गुना कितना हो जाएगा, तो चार सौ का छः गुना हमारा चौबीस सौ हो जाएगा। Option number B for Baahubali correct answer है। <clears throat> ठीक है। अब आप लोगों से मुझे एक बात पूछनी है। मैं आप लोगों के लिए जो है सोच रहा हूँ कि अभी हाल फिलहाल में एक मॉक टेस्ट कराऊं, तो क्या मॉक टेस्ट आप लोग चाहते हैं कि अभी हो, या फिर ये चाहते हैं कि नहीं सर पहले जो है 20 के 20 टॉपिक हमें पढ़ा दीजिए, सारे चैप्टर पढ़ा दीजिए, फिर इकट्ठे मॉक टेस्ट करवाइएगा। मेरा मन यहाँ पर बीच में है कि अभी आप लोगों का एक या दो दिन में अगले जो है एक मॉक टेस्ट आप लोगों के लिए कंडक्ट करवाया जाए। तो क्या चाहते हैं आप कि प्रैक्टिस सेट लाया जाए आप लोगों के लिए एक आधा बीच में? <clears throat> तैयार हो अभी या फिर बाद में <clears throat> बताओ। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि बीच में अभी एक मॉक टेस्ट आपको करवा दे हाल फिलहाल कल परसों दो तीन दिनों के अंदर में, बाकी जैसे हमारा टॉपिक चल रहा है वैसे हमारा चलता रहेगा। बताइए। Yes sir, yes sir, yes sir, सभी यस कह रहे हैं, सभी यस कह रहे हैं। चलिए तो मेरे भाई एकदम तैयार रहिए आप लोग। फिर पहले सभी लोग बता दो, उत्तर बता दो। ठीक है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ठीक है, तो बहुत जल्द आप लोगों का कल की क्लास में हम बता देंगे कि आप लोगों के लिए जो है हम लाइव टेस्ट कब लेकर आएंगे, प्रैक्टिस सेट हम आप लोगों के लिए कब लेकर आएंगे, और उसके बाद में एक बड़ा ज़बरदस्त हम लोग प्रैक्टिस सेट करेंगे ताकि जो हमारा एक रिदम है ना वो मेंटेन हो पाए, वो पूरा का पूरा हम अपना फ्लो जो है वो मेंटेन करके चलें। ठीक है, ताकि हमें साथ के साथ ये भी आभास होते रहे कि हमने कितना पढ़ लिया और हमारा कितना बाकी है, और क्या जो हमने पढ़ा है उसके अंदर में हम इतने सक्षम हो पा रहे हैं कि हम सभी सवालों के उत्तर दें या अभी भी उसके अंदर में कुछ बाकी है। तो इस बात का हमको खासा ध्यान रखना है। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच सवाल देखिए मेरे भाई, इसका उत्तर क्या है ज़रा बताइए। तो बोलेंगे sir what is the ratio between fifty gram and two K G. यहाँ पर 50 ग्राम और 2 किलो का यहाँ पर जो अंतर Ratio है, अनुपात है, वो कितना होगा। ये आपके यूपी के कांस्टेबल 2009 में पूछा गया सवाल है। कैसे उत्तर देंगे आप इसका? बोलेंगे सर 50 ग्राम और 2 किलो। तो देखिए यहाँ पर एक तरफ आपने यहाँ 50 ग्राम लिखा हुआ है और दूसरी तरफ में आपने यहाँ पर क्या लिखा है, तो बोलेंगे सर यहाँ पर 2 किलो लिखा है। मैंने बहुत प्यारी एक बात बोली थी आपको शुरू में ही कि कभी भी जो अगर आप अनुपात लेते हैं ना, तो वो जो अनुपात यहाँ पर ले रहे होते हैं वो किसका लेते हैं, तो सेम क्वांटिटी का Ratio लेते हैं। क्या लेते हैं, तो सेम क्वांटिटी का मेरे भाई अनुपात लेते हैं। अगर आपका यहाँ पर क्वांटिटी सेम नहीं है तो आप उसका Ratio नहीं ले पाएंगे। तो ये ग्राम है तो इसे भी किस में होना पड़ेगा, तो ग्राम में होना पड़ेगा। ठीक है, तो आप यहाँ बोलेंगे सर देखो ये 50 ग्राम है तो इसको तो आप 50 ग्राम ही रखो, लेकिन ये 2 किलो है तो हम इसमें कैसे करेंगे, तो बोलेंगे 2 और इंटू कितना हो जाएगा, 1000 ग्राम यहाँ पे। ठीक है, अब ज़रा एक बार देखिए 50 से अगर आप काटेंगे तो मेरे भाई कितनी बार में, 20 बार में, तो जो Ratio हमारा निकल कर आएगा वो यहाँ पर बोलेंगे सर देखो ग्राम से हमारा ग्राम खत्म हो जाएगा, एक अनुपात कितना होगा, तो एक अनुपात चालीस, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल हमारा सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा मेरे भाई। ठीक है, <clears throat> आ जाओ चलो यहाँ पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला सवाल हम लोग देखते हैं। अगला सवाल हमसे क्या कहा गया है। अगला सवाल हमसे यहाँ पर देखिए पूछा गया है दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2023 में कि इनमें से कौन सा Ratio जो है वो छोटा है। सत्रह बटे पच्चीस छोटा है, सात बटे इक्कीस छोटा है, पंद्रह बटे बीस छोटा है या इक्कीस बटे पच्चीस छोटा है। हालांकि हमने आपको बता रखा है तरीका, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो है आप लोगों को प्रॉपर वे में जो है बताएंगे। देखिए सत्रह बटे पच्चीस ये छोटा है, या फिर मेरे भाई पंद्रह बटे बीस ये छोटा है, या फिर उसके बाद में अगर आप देखोगे तो सात बटे बीस हमारा ये तीन मतलब छोटा है, सात बटे इक्कीस हो गया हमारा यहाँ पे, ठीक है, तो ये हमारा हो गया, या फिर हमारा इक्कीस बटे पच्चीस हो गया। अब हमने कहा सर देखिए हमें समझना पड़ेगा इस बात को लेकर कि इसमें छोटा कौन है बड़ा कौन है, कैसे क्या कहानी बन रही है, ये समझिए। सबसे पहली बात हमने जो है आपको बता रखा है प्रॉपर तरीके से सिंप्लीफिकेशन में कि फ्रैक्शन के कंपैरिजन को कैसे किया जाता है, ठीक है, अलग अलग भिन्नों की तुलना कैसे की जाती है। भिन्नों की तुलना की अगर हम बात करें यहाँ पर तो हम उसके अंदर में यहाँ पर तरीके से ये देख पाते हैं, ठीक है, या तो हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का मेथड लगाते हैं, या हम एलसीएम मेथड लगाते हैं, या हम डिफरेंस मेथड लगाते हैं, हम कई सारे तरीके लगाते हैं, तब उसके बाद में हम यहाँ जस्टिफाई कर पाते हैं। तो हमने यहाँ पर एक छोटी सी बात बोली है, और वो यहाँ पर क्या बोली है, देखिए आप अगर चाहें तो नीचे हर किसी के अंदर में एलसीएम को सेम रख लीजिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर सत्रह बटे पच्चीस में और इक्कीस बटे पच्चीस में आप यहाँ पर पहले इन दो लोगों को भिड़ाइए, क्योंकि इनके बेस जो है वो यहाँ पर क्या है तो सेम है। मुझे किस प्रकार की संख्या पता करनी है सबसे छोटी, तो पहले जैसे मानो मैंने इसका और इसका मैच करवाया, इसका मैच करवाया तो पता चला कि नीचे वाला बेस तो हमारा सेम है, ऊपर में ये सत्रह और ऊपर में ये इक्कीस है, यानी ये बड़ा है, तो इसको मेरे भाई वहीं पर काट दो, क्योंकि मुझे कैसी संख्या चाहिए, मुझे छोटी संख्या चाहिए, ठीक है। अब उसके बाद में आप यहाँ पर देखो, आप चाहोगे तो पंद्रह बटे बीस को यहाँ पर ये कह सकते हो कि सर ये तीन और चार के अनुपात में है, और अगर आप चाहोगे तो ये कह सकते हो सर ये एक और तीन के अनुपात में है, ठीक है। तो हम यहाँ पंद्रह बटे बीस के जगह पे हम यहाँ तीन बटे चार भी लिख सकते हैं दूसरे ऑप्शन के लिए, ठीक है। या ऐसे मान के चलो कि सर ये ऑप्शन नंबर वन है, ऑप्शन नंबर टू हमारा वन अपॉन थ्री हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री हमारा थ्री अपॉन फोर हो जाएगा, ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। जब इन दोनों की युद्ध कराई तो मेरे भाई ये छोटा वाला निकल गया। अब उसके बाद में आप ऐसे मान के चलो कि अब आपके पास में यहाँ पर ये तीन फ्रैक्शंस हैं और आपको ये बताना है कि छोटा कौन है बड़ा कौन है। तो मैंने एक काम किया भाई, मेरे पास ये पता है कि अभी ये जो है सबसे छोटा है। अब इन दोनों में एक बार देखते हैं कौन छोटा है। चार इंटू एक मेरे भाई चार आ जाएगा, तीन इंटू तीन हमारा नौ आ जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का मेथड, तो मेरे भाई पता चला यहाँ पर समझिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन चार इंटू एक कितना चार, तीन इंटू तीन कितना नौ, ये बड़ा है, ये बड़ा है तो इसको क्या करो, काट दो। अब यहाँ पर इन दोनों के अंदर में चेक करना है कि सत्रह बटे पच्चीस और यहाँ पर एक बटे तीन, इन दोनों में मेरे भाई यहाँ पर कौन छोटा है और कौन बड़ा है। सेम तरीका अपनाएंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का। तीन इंटू सत्रह कितना होगा, इक्यावन, और पच्चीस इंटू एक हमारा कितना होगा मेरे भाई, पच्चीस। बोलोगे सर इक्यावन बड़ा है पच्चीस छोटा है, यानी वन बाई थ्री, और वन बाई थ्री का मतलब कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। कौन सा होगा मेरे भाई, ऑप्शन नंबर जो बी होगा बिल्कुल हमारा सही उत्तर होगा। ठीक है, एक तो आप ऐसे कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पर देखिए, अगर आपको कंपैरिजन ही करना है तो मोटा मोटी आप इसको प्रतिशत में बदल कर भी कर सकते हैं, अगर आपके पास में सही समझ, सही तरीका है आपके पास में सवालों का बनाने का। तो जैसे मान लीजिए कि हमारे पास में ये सत्रह बटे पच्चीस था, दूसरा ऑप्शन हमारे पास में क्या है, तो ये एक बटे तीन है, तीसरा ऑप्शन हमारे पास में तीन बटे चार है और चौथा ऑप्शन हमारे पास में इक्कीस बटे पच्चीस है। हम चाहते हैं कि आप सभी संख्याओं को प्रतिशत में बदलें और परसेंटेज में बदल कर भी आप इसे कर सकते हैं। तो परसेंटेज में बदलने के लिए आपको क्या करना होगा, सभी के अंदर में कितने का मल्टीप्लिकेशन करना होगा, सौ का मल्टीप्लिकेशन। सभी के अंदर में कितने का मल्टीप्लिकेशन करना होगा, सौ का। सब के अंदर में कितना मल्टीप्लाई करो, सौ का। तो अगर आप जैसे सौ का मल्टीप्लाई करोगे, पच्चीस से आपका ये चार बार में जाएगा तो ये कितना परसेंट आएगा, अड़सठ परसेंट के करीब में। सौ को तीन से भाग करते हैं तो ये तैंतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट मेरे भाई निकल कर आता है, थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री निकल कर आता है। चार से अगर हम पच्चीस बार में काटेंगे तो ये हमारा पचहत्तर परसेंट हो जाता है और पच्चीस को अगर हम चार बार में काटेंगे तो ये हमारा चौरासी परसेंट हो जाता है। अब आप मुझे यहाँ पर ये बताइए सबसे कम परसेंटेज वैल्यू किसकी है, तो बोलेंगे सबसे कम परसेंटेज ऑप्शन नंबर बी की है। ऑप्शन नंबर बी की है मतलब सही उत्तर क्या होगा, तो बी फॉर बाहुबली हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, <clears throat> तो इस छोटी सी बात को हमें ध्यान रखना है। कई सारे तरीके होते हैं यहाँ पर अनुपातों के बीच में ये बताने के लिए कि छोटा कौन है और बड़ा कौन है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा मेरे भाई यहाँ पे। ठीक है, आज ये चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ पर करते हैं। बोला गया सात नंबर सवाल में, which one of the following is the largest ratio. इनमें से मेरे भाई यहाँ पर कौन सा जो Ratio है, कौन सा जो अनुपात है वो सबसे बड़ा है। आप लोगों को ये हम तरीके से बताए हैं, सेम काम आप यहाँ कर सकते हैं। बोलेंगे गुरुजी यहाँ पर देखिए चार बटे पाँच है पहला वाला, दूसरा ऑप्शन की बात करें वो छः बटे पाँच है, तीसरा ऑप्शन हमारा सात बटे दस है और अगला ऑप्शन हमारा तीन बटे पाँच है। देखिए इनका एलसीएम लेना बहुत आसान है और एलसीएम लेकर नीचे दस बनाना बहुत आसान है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, तो हम यहाँ पर बोलेंगे कि सर हम यहाँ पर हर किसी में क्या बना देंगे, दस बना देंगे। तो दस बनाने का मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो दो से यहाँ नीचे में गुना करना, दो से यहाँ ऊपर में गुना करना, दो से यहाँ पर नीचे में गुना करना, दो से यहाँ ऊपर में गुना करना। ये ऑलरेडी दस है तो कुछ से गुना मत करो, इसे भी दो से गुना करना, इसे भी दो से गुना करना। तो चार इंटू दो कितना हो जाएगा, आठ, छः इंटू दो कितना हो जाएगा, बारह। ये हमारा है सात और ये हमारा छः।
अब आप मुझे बताओ किस प्रकार की संख्या की डिमांड है आपके पास में, तो लार्जेस्ट। लार्जेस्ट का मतलब कौन सी संख्या, तो जो बड़ी हो। अब इनमें सबसे बड़ा वाला कौन सा है, सेकंड ऑप्शन, यानी सिक्स बाई फाइव। तो सिक्स बाई फाइव क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी सबसे बड़ी संख्या होगी। एक तो ऐसे कह सकते हैं, और दूसरा मेरे भाई अगर आप इस सवाल को जो है मात्र एक सेकंड में बिना कलम उठाए बनाना चाहते थे तो मात्र एक सेकंड में भी इस सवाल को बिना कलम उठाए बना सकते थे। अब बोलोगे गुरुजी कैसे? अरे बहुत तरीके अपने पास में। देखो सारा खेल क्या है, क्या होता है, सारा खेल होता है कि अपने आप को दो सेकंड अपने आप को स्थिर रखिए, ऑप्शंस को एक बार देखिए और तब उसके बाद में डिसाइड करिए कि करना क्या है। अब अक्सर लोगों की आजकल प्रॉब्लम क्या है, लोगों की प्रॉब्लम मेरे भाई यहाँ पर यह है कि सवाल देखते नहीं है कि बनाना शुरू, मतलब थोड़ा तो आकलन कर लो मेरे भाई यहाँ पर कि क्या पता उससे भी शॉर्ट के अंदर में ये बन सकता था। अब यहाँ पर देखोगे तो सारी संख्याओं में ऊपर जो है वो छोटी वैल्यू है नीचे वाले से, यहाँ पाँच से ये छोटा है, यहाँ पर जो है इससे ये छोटा है, इससे ये छोटा है, सिर्फ एक ही संख्या ऐसी है जिसका ऊपर वाला बड़ा है। और अगर ऊपर वाला पार्ट बड़ा है तो यानी इसकी वैल्यू जो होगी वो हमेशा क्या होगी, तो सिक्स बाई फाइव की जो वैल्यू होगी वो ग्रेटर देन वन होगी, एक से ज़्यादा होगी, और बाकी लोगों की वैल्यू हमारी एक से छोटी होगी। तो अगर एक से ज़्यादा होगा तो यानी कौन सा ऑप्शन होगा, तो option number B for Baahubali automatic answer हो जाएगा। ना यहाँ पर एलसीएम लेने की ज़रूरत है, ना यहाँ पर आपको जो है परसेंटेज बनाने की ज़रूरत है, कॉमन सेंस लगाने की आवश्यकता है कि एक ही हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, बाकी सारे के सारे हमारे प्रॉपर फ्रैक्शन है। <clears throat> ठीक है, खुश रहिए। जितने लोगों ने मेरे भाई अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आठ हज़ार के करीब में बच्चे लाइव हैं, लेकिन लाइक हमारे अभी भी सात हज़ार हैं। तो हज़ार बच्चों ने बेईमानी की है तो बेईमानी ना करें और वीडियो को लाइक तुरंत करें। ठीक है, आइए चलिए अगला सवाल मेरे भाई यहाँ पर क्या कहा गया ज़रा पढ़िए। तो क्वेश्चन नंबर आठ के बारे में मेरे भाई यहाँ पर सवाल बोला गया है। ठीक है, एक भाई हमारा एएलपी का वैकेंसी बढ़ाओ, एएलपी का वैकेंसी बढ़ाओ, एएलपी का वैकेंसी बढ़ाओ। देखो एएलपी के लिए हमारी जो जंग है वो जारी है ट्विटर के माध्यम से। उसके अलावा सरकार को जो है जो भी बातें कहनी है एक तरीके से हम वो भी कह रहे हैं। जो मीटिंग्स हो रहा है ऑफिशियली जो है उसका भी रिपोर्ट हमें पता चल रहा है। और जहाँ तक जो खबर आई है वो यही है कि ये दो से तीन दिनों के अंदर में पूर्ण रूप से जानकारी दे दी जाएगी। यहाँ पर हो सकता है कि आपका जो टेक्नीशियन का बहाली है वो एकदम अलग से निकाला जाए, और हो सकता है कि ये रेलवे की जो वैकेंसी है वो हर साल आए। ठीक है, हालांकि मैं इस बात पे बहुत ज़्यादा संतुष्ट नहीं हूँ। क्या पता गोली देने के लिए बात भी कही जा सकती है कि नहीं इस बार पाँच हज़ार वैकेंसी दे दिया ताकि ना मुन्ना ना वाली कहानी, तुम परेशान मत हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, देखो हम अगले साल फिर लेके आएंगे। और पता चले कि अगले साल तक याद कौन रखता है, चार पाँच साल इसी चक्कर में बीत जाएंगे मेरे भाई, और अगले साल कोई वैकेंसी नहीं आएगी। मतलब वही बात, अभी तुमको दो रुपये हाथ में थमा के दे दिया, अरे नहीं एक करोड़ तुम्हारे लिए रखे हुए हैं, देना है तो अभी दो, बाद में क्यों दे रहे हो। ठीक है, तो इसमें कहानी कुछ बड़ा एकदम फंसा सा मामला है यहाँ पे। ठीक है, तो दिक्कत की बात नहीं है, किया जाएगा इसके ऊपर में जो भी संभव कोशिश होगी। ठीक है, जिस भी तरीके से रहेगा मेरे भाई, लेकिन इतना तो मान के चलो कि जब तक वैकेंसी बढ़ेगी नहीं तब तक यहाँ पर जो है सुकून मिलेगा नहीं। ठीक है, ध्यान रखिए इस बात का लेके।
बहुत शानदार। सर पटना आइए। मेरे भाई साहब दिल्ली में ही यहाँ पर हमारे ऊपर बवाल हो रखा है, तुम पटना की बात कर रहे हो। यहाँ पे पूरे एसएससी कम्युनिटी में अकेले हम ही एक टीचर है भाई जिसने आवाज़ उठाई, ठीक है। और इतना मतलब बेकार स्थिति, इतनी बुरी स्थिति हो गई यहाँ पे। आप लोग को ऐसी बातें बताएंगे तो फिर आप लोग बोलेंगे सर क्या हो रहा है। देखिए <laughs> छोड़ो हटाओ, फिर किसी दिन आराम से समय लेके आप लोगों को सारी बातें शेयर की जाएंगी। बस ये समझ लीजिए कि जो ये आप लोगों की लड़ाई है इसमें अकेले आप नहीं लड़ रहे हैं, हम भी लड़ रहे हैं, ठीक है। कई सारी चीज़ें हैं, किसी दिन आराम से वक्त लेके सभी सबूत के साथ में बहुत सारी चीज़ें दिखाई जाएंगी, बताई जाएंगी। फिलहाल अभी आप बस अपने पढ़ाई पर ध्यान दो, इतना मान के चलो कि हम शांत नहीं बैठे हैं, ठीक है। बस आ जाओ पढ़ाई करो। तो ए अपॉन बी की बात अगर हम करें यहाँ पर, तो ए अपॉन बी का जो मान है वो हमारा कितना है, तो ए अपॉन बी का जो मान है वो हमारा फाइव अपॉन थ्री है। ए अपॉन बी का मान हमारा कितना है, तो फाइव अपॉन थ्री है। क्वेश्चन में हमसे यहाँ पर जो है वो ये बोला गया है A cube minus B cube और डिवाइडेड बाई यहाँ पर A cube plus B cube का मान बताइए कितना होगा। हमने यहाँ पर कहा सर बहुत ही सरल सवाल है, ए का मान पाँच है, बी का मान तीन है, तो पाँच का क्यूब कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस, और यहाँ पर तीन का क्यूब कितना हो जाएगा तो सत्ताईस हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर ए का मान हमारा एक सौ पच्चीस हो जाएगा और ये हमारा सत्ताईस हो जाएगा। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो ये हमारा नाइन्टी एट हो जाएगा और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो एक सौ बावन हो जाएगा। Ninety eight upon one fifty two अगर हम दो से काटेंगे तो उनचास बार में, और अगर हम दो से काटेंगे तो सेवेंटी सिक्स बार में। तो उनचास और seventy six option number D for Devsena बिल्कुल ही हमारा सही उत्तर है, ठीक है। तो कभी भी इस बात को ध्यान रखना, Ratio के सामने जो दिया होता है वो हमारा क्या होता है, उसका एग्जैक्ट मान होता है। अब यहाँ पर हमें ये वैल्यू निकालने को दिया गया था, तो ये वैल्यू निकालने को दिया गया था, तो इस बात को ध्यान रखना, अगर ऊपर और नीचे हमारा पावर सेम नहीं होता तो इस सवाल का उत्तर हम यहाँ पर क्या देते, चलिए वो हम आप लोगों से पूछ लेते हैं। मान लीजिए कि मेरा एक छोटा सा सवाल है आप लोगों से, अब देखते हैं यहाँ पर कितने लोग इसका सही उत्तर दे पाते हैं। ए अपॉन बी की वैल्यू जो है वो हमारी कितनी है, दो बटे तीन है, और मेरा जो सवाल है मेरे भाई यहाँ पर वो हमारा कितना है, तो वो हमारा यहाँ पर ये है कि ए का स्क्वायर प्लस यहाँ पर जो है बी का क्यूब और डिवाइडेड बाई यहाँ पर हम बोलेंगे सर ए का स्क्वायर माइनस हमारा बी का क्यूब। <clears throat> जल्दी से मेरे भाई यहाँ पर बता दीजिए इसका उत्तर कितना होगा फटाफट यहाँ पे, और थोड़ी वैल्यू बदल दो। एक काम करो यहाँ पर जो है तुम ऐसे ले लो, तीन बटे दो इनको ले लो। अब मुझे मान बता दो यहाँ पर कि इसका उत्तर कितना होगा, ठीक है। आप लोगों की क्लास डेली चला करेगी, इस बात को ध्यान रखो। मंडे टू फ्राइडे रोज रात साढ़े सात बजे, सॉरी साढ़े आठ बजे मेरे भाई, एक ही दिन पिछले हफ्ते जो है हमारी क्लास मिस हुई है, बाकी हमारी हर हफ्ते क्लास जो चल रही है वो रेगुलर चल रही है। मंडे टू फ्राइडे रोज रात साढ़े आठ बजे। सैटरडे संडे आपका ऑफ रहता है और वो मेरे भाई ऑफ रहेगा, ठीक है। मंडे से लेकर फ्राइडे तक रोज रात साढ़े आठ बजे। और अभी हाल फिलहाल में हम आप लोगों के लिए प्रैक्टिस सेट भी लेकर आएंगे, तो बढ़िया तरीके से आप लोग पढ़ाई करते रहिए। एक हम लोग गदर तरीके से जो है प्रैक्टिस सेट लगाएंगे और अपना और ज़्यादा बेनिफिट करेंगे यहाँ पे, ठीक है। आ जाइए, तो यहाँ पर जैसे ये सवाल हमसे बोला गया है, बस प्रैक्टिस सेट के लिए सभी लोग तैयार रहना, एकदम अपने सोर्सेस के साथ रिवीजन करके रखना कि जिस दिन सर प्रैक्टिस सेट करवाएं उस दिन जो है यहाँ पर हमारा पूरे तरीके से नंबर आए, ठीक है। हम लोग हंड्रेड परसेंट मार्क्स स्कोर करें, ठीक है। हमारा हंड्रेड परसेंट ना भी आए तो कम से कम अस्सी से नब्बे परसेंट तो आए ही आए, ठीक है। आ जाइए, चलिए काफ़ी लोग जो है उत्तर दे रहे हैं और इसका उत्तर दे रहे हैं सत्रह बटे एक, सत्रह बटे एक, सत्रह बटे एक। कितने प्यारे बच्चे हैं आप लोग, मुबारक हो मेरे भाई आप लोगों को, बहुत शानदार। तो इतने अच्छे बच्चे हैं, देखिए यहाँ पे इन्होंने क्या किया, बहुत अच्छा। इन्होंने सोचा कि सर <clears throat> ठीक है, तो सबसे पहले जितने बच्चे भी उत्तर दे रहे हैं सत्रह बटे एक, मुबारक हो आप लोगों को, मिलते हैं मेरे भाई माइनस चार नंबर, माइनस दो नंबर, जिसकी जैसी परीक्षा उसका वैसा नंबर कटेगा, ठीक है। तो आप लोगों को कट चुका है मेरे भाई नंबर यहाँ पे। रीज़न ये है आप लोगों को थोड़ा Ratio का गहन अध्ययन नहीं पता है, इसीलिए हमें ये सवाल दिए हैं ताकि आप इसके वास्तविकता को समझें यहाँ पे, ठीक है। इसका जो उत्तर होगा वो यहाँ पर होगा can not be determine, C N D यहाँ पे। अब बोलोगे गुरुजी काहे नहीं इसको डिटरमाइन कर सकते हैं, तो हम उसके पीछे अब रीज़न बताते हैं कि क्यों डिटरमाइन नहीं कर सकते हो। आप लोगों ने सोचा कि वैल्यू उठा के रख लेते हैं, ए का मान तीन है तो तीन का स्क्वायर हमारा नौ हो जाएगा और दो का क्यूब हमारा आठ हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर तीन का स्क्वायर नौ और यहाँ पर आठ, नौ आठ सत्रह बटे एक, लीजिए सर उत्तर आ गया, ठीक है। तो ऐसे ही हम लपेटते भी हैं, आसान आसान दे के बीच में ऐसे ही जो है यहाँ पे एक सवाल दे देंगे जिसमें आपका गलती हो जाएगा और एग्जामिनर भी यही काम करेगा। बड़े मग्न होकर जो है आप पेपर को अटेम्प्ट कर रहे होंगे, पता चलेगा कट गया आपका ढाई नंबर, दो नंबर, जितने नंबर का भी है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमें जो है इस तरीके से नहीं करना है, तो क्या करना है, क्यों यहाँ पर ये वाला प्रोसेस गलत है, रीज़न हम आपको बताते हैं। अब इसके बगल में आप थोड़ा हमारा एक्सप्लेनेशन समझिएगा, हम आपसे कहना क्या चाहते हैं। असल में क्या होता है, जब ए अपॉन बी की वैल्यू थ्री बाई टू है तो जब आप इसको वैल्यू में कन्वर्ट करते हो तो ए का मान हमारा कितना होगा, तो इसके साथ में एक वेरिएबल लगाओ तो ए का मान तुम्हारा तीन एक्स होगा और बी का मान मेरे भाई कितना होगा, तो बी का मान जो होगा वो तुम्हारा टू एक्स होगा। यहाँ पे कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो बोलोगे सर टू एक्स हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब ए का स्क्वायर आपको करना है, क्वेश्चन में आपको बोला गया ना ए का स्क्वायर में यहाँ पर बी के क्यूब को जोड़िए और यहाँ पर ए के स्क्वायर में से बी के क्यूब को घटाइए। तो आपने यहाँ पर कहा कि सर ए का स्क्वायर का मतलब तीन एक्स का स्क्वायर, तो नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा और उसमें हमें यहाँ पर इसका क्यूब यानी आठ एक्स स्क्वायर को या आठ एक्स क्यूब को जोड़ना होगा और नीचे में क्या करना होगा, तो नाइन एक्स स्क्वायर में से इसको घटाना होगा। अब दोस्त यहाँ पर इस बात को समझना, तुम यहाँ पर क्या कर पाओगे, तो यहाँ पर ऊपर में एक्स स्क्वायर कॉमन ले सकते हो, यहाँ भी एक्स स्क्वायर कॉमन ले सकते हो। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर अगर कॉमन ले लिया तो एक्स स्क्वायर कॉमन ले लिया तो होगा हमारा नाइन प्लस एट एक्स यहाँ पे, और अगर यहाँ एक्स स्क्वायर कॉमन ले लिया तो ये हमारा हो जाएगा नाइन माइनस एट एक्स यहाँ पे, ठीक है। ये हमारा पूरा का पूरा इसके साथ में कट गया और जब ये वैल्यू कट गया तो हमारा ये वाला मान हमारा बचेगा, यानी नाइन प्लस एट एक्स और नाइन माइनस एट एक्स। और इसका उत्तर तुम तब तक नहीं बता पाओगे जब तक यहाँ पर जो है एक्स का मान तुम्हें नहीं पता हो।
इसका उत्तर मेरे भाई यहाँ पर तब तक नहीं बता सकते हैं जब तक x का मान नहीं पता हो। इसका मतलब इसका उत्तर हमारा क्या होने वाला है, तो इसका मतलब उत्तर हमारा सी एन डी होने वाला है। क्या होने वाला है? कैन नॉट बी डिटरमाइन. अब आप बोलेंगे गुरुजी कैसे पता चलेगा यहाँ पर <clears throat> कि किस सवाल में हम उत्तर को पता कर सकते हैं और किस सवाल में हम उत्तर को पता नहीं कर सकते हैं। तो बोलोगे सर यहाँ पर देखिए, जहाँ पर भी पावर अगर हमारा सेम होता है, अगर ऊपर स्क्वायर है नीचे स्क्वायर है तो स्क्वायर से स्क्वायर कट जाता है, उस केस में एक्स की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ऊपर भी अगर क्यूब है और नीचे भी अगर क्यूब है तो क्यूब से क्यूब कट जाता है, तो एक्स की आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन सर अगर मान लीजिए कि सेम पावर हमारे ऐड सब्ट्रैक्ट में ना हो, अलग अलग पावर हो, यहाँ पावर दो है और यहाँ पावर तीन है, तो कभी ये काट ही नहीं पाओगे आप। यहाँ पर आप कभी भी एक्स को एक्स एक्स स्क्वायर को एक्स क्यूब के साथ कॉमन लेकर नहीं काट सकते, तो नहीं काट सकते, तो इसलिए उत्तर कितना होगा, तो कैन नॉट बी डिटरमाइन होगा। यानी पावर जब हमारे सेम होते हैं भाई मेरे, तो हम वहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन अगर हमारा पावर सेम नहीं होगा तो हम वहाँ पर सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। आइए चलिए यहाँ पे अब इस सवाल का उत्तर देखिए, यहाँ पर क्या क्वेश्चन में कहा गया है। तो यहाँ पर आपसे बोला गया है कि x का मान जो है वो तुम्हारे पास में चार है और y का मान कितना है, तो पाँच है। और साथ में यहाँ पर यह भी बोला गया कि ये वैल्यू जो है वो तुम्हारे किसके बराबर में है, उनतीस के, तो y का मान पता करो। तो यहाँ पर किसका मान पता करो, y का। हमने यहाँ पर वही बेसिक तरीका अपना अपनाएंगे। सर x का मान आपकी नज़रों में चार है, मेरी नज़रों में तो x की वैल्यू कितनी है, फोर के है। और जब हम y को बदलेंगे तो ये हमारा हो जाएगा फाइव के, ठीक है। अब इन्होंने बोला है सेवन एक्स यहाँ पर, तो सेवन इंटू एक्स का मान यानी सेवन इंटू फोर के हो जाएगा, प्लस यहाँ पर सिक्स वाई हो जाएगा तो सिक्स इंटू फाइव के हो जाएगा, और ये बराबर हो जाएगा किसके, तो उनतीस के हो जाएगा। अगर आप यहाँ देखेंगे तो तीस हो गया और ये अट्ठाईस हो गया, यानी हमारा कितना हो जाएगा तो फिफ्टी एट के, और फिफ्टी एट के की वैल्यू कितनी है, उनतीस। अगर हम काटेंगे मेरे भाई दो बार में तो के का मान हमारा कितना हो जाएगा, वन अपॉइंट टू हो जाएगा। के का मान हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे गुरुजी वन अपॉन टू हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एक बटे दो हो जाएगा। और अगर k का मान मेरे भाई यहाँ पर वन अपॉइंट टू हो जाएगा तो y की जो वैल्यू है वो हमारी कितनी होगी, तो बोलेंगे सर y की वैल्यू फाइव इंटू वन अपॉइंट टू, यानी पाँच का भी आधा, और पाँच का आधा कितना होगा तो ढाई। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल हमारा सही उत्तर है। समझ गए बात को लेकर, यहाँ पे कोई दिक्कत की बात है बताइए, क्लियर है ये बात? चलिए आ जाइए, बहुत शानदार। आइए भाई एक और सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर दस यहाँ पर जीडी का ये सवाल है और देखते हैं कितने लोग इसका उत्तर दे पाते हैं। जल्दी से उत्तर दीजिए इसका, और सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते रहो भाई और हर जगह पे शेयर भी करते रहो यहाँ पे, ठीक है। बताइए यहाँ पर इसका उत्तर क्या आएगा।
बताओ भाई। तो बोलोगे सर देखिए पाँच एक्स माइनस दो वाई और एक्स माइनस दो वाई की वैल्यू नौ बटे सत्रह है और हमें इसका मान बोला गया है पता करने को, तो हम कैसे करेंगे? तो हम यहाँ बोलेंगे सर देखो बहुत ही सिंपल है, फाइव एक्स माइनस का टू वाई और इसको हमें डिवाइड करना है किसके साथ में, एक्स माइनस यहाँ पर किसके साथ में, टू वाई के साथ में, और ये Ratio हमारा किसके बराबर में है, तो नौ बटे सत्रह के बराबर में है। तो बोला गया यहाँ पर nine x upon thirteen y का जो मान है वो बताओ कितना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही सरल सवाल है। आप यहाँ बोलेंगे सर देखिए ये वैल्यू हमें दी गई है, हम तो इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से ही पता कर पाएंगे, तो आप क्रॉस से मल्टीप्लाई करो, सत्रह इंटू पाँच कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर पचासी एक्स यहाँ पे, और सत्रह इंटू दो हमारा हो जाएगा चौंतीस वाई यहाँ पे। नेक्स्ट अगर नौ से गुना करेंगे तो ये नाइन एक्स हो जाएगा और ये हमारा अठारह वाई हो जाएगा। एक्स को एक तरफ असेंबल करो तो पचासी में से तुम नौ घटा दो तो मेरे भाई हो जाएगा सेवेंटी सिक्स यहाँ पे, और अगर तुम यहाँ चौंतीस में से अठारह घटाओगे तो हो जाएगा यहाँ सोलह। चार से काटो चार बार में, चार से काटो उन्नीस बार में, तो एक्स अपॉन वाई का जो मान होगा वो यहाँ पर होगा चार बटे उन्नीस। कितना हो जाएगा, तो चार बटे उन्नीस हो जाएगा। अब ये तो आपकी वैल्यू आ गई, ठीक है, ये इनका एक तरीके से Ratio आ गया, बट क्वेश्चन में क्या यही मान बोला गया है, तो बोलेंगे नहीं सर, क्वेश्चन में जो कहा गया वो कहा गया नाइन एक्स अपॉन कितना हो जाएगा, थर्टीन वाई हो जाएगा। तो बोलेंगे सर नाइन इंटू एक्स का मान कितना है चार, और यहाँ पर तेरह इंटू वाई का मान कितना है उन्नीस। मल्टीप्लाई करो तो नौ चौके तुम्हारा छत्तीस आ गया, और यहाँ पर उन्नीस तेरह संतावन, और यहाँ पर कितना हो जाएगा चौबीस। कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर सी का होना प्यार है, बिल्कुल हमारा जो है वो सही उत्तर है। कोई दिक्कत की बात यहाँ पे, कोई परेशानी की बात है तो बताइए, ठीक है। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ पर करते हैं और अगला सवाल यहाँ पर देखते हैं। अगला सवाल हमसे क्या बोला गया है, जल्दी से मेरे भाई ग्यारह नंबर सवाल का उत्तर दो, देखते हैं कितने लोग इसका उत्तर दे पाते हैं। ए और बी का अनुपात नौ और चौदह का है और बी और सी का अनुपात सोलह और सात का है, तो ए बी सी का जो अनुपात होगा वो यहाँ पर कितना होगा, बताइए मेरे भाई, यहाँ पे जल्दी बता दीजिए, ठीक है। ए बी सी का जो हमारा अनुपात होगा वो हमारा कितना होगा। देखो अगर तुम विद इन सेकेंड इस सवाल को करना चाहते हो तो एक सेकंड के अंदर में भी इस सवाल को हम बना सकते हैं, लेकिन एक सेकंड में बनाने के पहले यहाँ पर जो है पहले हम लोग इसका बेसिक मेथड जान लेते हैं कि ऐसे सवालों को हम लोग बेसिक से कैसे बनाते हैं। जब आप इसका बेसिक मेथड जान जाएंगे तब उसके बाद में हम इसको एक सेकंड में भी हल करने का तरीका आपको बता देंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले Ratio में समझिए टाइप नंबर वन, यहाँ पर ये टाइप नंबर वन क्या है और इसको कैसे हल करेंगे आप यहाँ पे। तो टाइप नंबर वन की बात अगर हम करते हैं तो हम यहाँ बोलेंगे कि सर जैसे मान लीजिए एक सवाल है, ए और बी का जो अनुपात है हमारा वो दो और तीन का है, ठीक है, और बी और सी का जो अनुपात है सर वो हमारा कितना हो जाएगा, वो हमारा चार और पाँच का है। तो हमसे क्वेश्चन में बोला गया ए अनुपात बी अनुपात सी का मान बताया जाए कि ये मान हमारा कितना होगा। एबीसी का जो मान है मेरे भाई यहाँ पर ये बताया जाए कि ये हमारा मान जो होगा वो कितना होगा। हमने कहा सर देखो <clears throat> कभी भी ऐसा सवाल रहे जहाँ पर एक तरीके से लोगों को बैलेंस करना हो, ठीक है, एक ही लय में सबको लेकर चलना हो, जैसे यहाँ पर ए और बी आपस में प्यार मोहब्बत में एक साथ हैं, बी और सी आपस में प्यार मोहब्बत में एक साथ हैं, लेकिन मुझे एक फ्रेम सेट करना है और तीनों के लिए सेट करना है, तो वो हम कैसे करेंगे? तो हम आपको एक आसान भाषा बताते हैं, आप उससे कर सकते हैं। ऐसे मेथड तो कई सारे हैं, लेकिन आपके लिए जो कम समय के अंदर में जल्दी समझ में आ जाए हम वो मेथड आपको बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कितने तरह के वेरिएबल हैं? तीन तरह के। तो एक ए रख लो, दूसरा बी रख लो, तीसरा सी रख लो। अगर हम बात करेंगे तो बोलेंगे ए और बी का अनुपात दो और तीन का है, और बी और सी की अगर हम बात करेंगे तो ये चार और पाँच का है। इनको एक लाइन में लिखना है और इनको एक लाइन में लिखना है, दोनों को मेरे भाई यहाँ पर मिक्स नहीं करना है, ठीक है। अब उसके बाद समझिए, यहाँ से मेरे भाई खेल शुरू होता है कब्जे का, ठीक है। कब्जा करना होता है यहाँ पे। अब देखिए यूपी में आप कब्जा करने की कोशिश ना करें, योगी जी बैठे हुए हैं, जेसीबी और बुलडोजर चलवा देंगे, बस वही वाली बात है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कब्जा नहीं करना, लेकिन हाँ गणित का सवाल है, यहाँ कब्जा कर सकते हैं, यहाँ पर कोई योगी जी नहीं है। तो यहाँ पर क्या होगा, जैसे ऊपर एक अलग गली है और नीचे एक अलग गली है, इस गली में इसके बगल में एक प्लॉट खाली है और इस गली में इसके प्लॉट में <clears throat> इसके बगल में एक प्लॉट खाली है, तो इस पर कब्जा कौन करेगा ये बताओ? इसका पड़ोसी करेगा। अब मिश्रा जी एक बात बताइए, आप भी तो दो इंची दाबे हुए हैं घर बगल वाले का, और उसके ऊपर से लाठी लेके पड़ जाते हैं, ढेर बोल बहन है, कपारे फोड़ दें हैं, बताइए। एगो तो घर उसका छेक के बैठे हुए, ऊपर से जो है पूरा आपका बालकनी देखें कहाँ पे है, आधा रोड में है, बताइए। योगी जी का सरकार नहीं है, शुक्र मनाइए बिहार में, नहीं तो पूरा आधा घर झरा गया होता, समझ रहे हैं। हाँ, तो यहाँ पर हमारे मिश्रा जी का आधा जो बालकनी निकला पूरे रोड पे निकला हुआ है। तो इन्होंने क्या किया, मिश्रा जी हमारे ये, इन्होंने देखा बगल में ज़मीन खाली है, ले भाई कब्जा कर लो। और ये यहाँ पर जो है उनकी मैडम है, उन्होंने भी देखा कि बगल में खाली है, वो भी कब्जा कर ली यहाँ पे। बस यही कहानी है। तो क्या बोलेंगे, बोलेंगे सर देखो दो इंटू चार कितना हो जाएगा आठ, और तीन इंटू चार कितना हो जाएगा बारह, और तीन इंटू पाँच कितना हो जाएगा पंद्रह। यही Ratio आ गया तीनों के बीच में। यानी तीनों के बीच में जो Ratio रहेगा, जो संबंध रहेगा, वो यहाँ पर कैसा रहेगा, तो आठ, बारह और पंद्रह का यहाँ पे। क्लियर है भाई? कोई दिक्कत की बात है, कोई परेशानी की बात है? ठीक है, तो ये ज़्यादा अच्छा रहता है। बगल में खाली मिला कब्जा मारो, बगल में खाली मिला कब्जा मारो यहाँ पे। तो उसी तरीके से आपके पास में ये सवाल था। अगर आप यहाँ देखोगे तो बोलोगे सर जी ए है, बी है और सी है। तो हम एक काम करते हैं, हम तीनों लोगों का नाम जिक्र करते हैं। ए भी हो गया, बी भी हो गया, सी भी हो गया। ए का हमारा वैल्यू हो जाएगा नौ, बी का मान हो जाएगा चौदह, और बी और सी का अगर हम बात करेंगे तो सोलह हो जाएगा और कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। सारे मान हमने यहाँ पर लिख दिए। सारे मान को लिखने के बाद में आप यहाँ देखो सोलह है तो उसका पड़ोसी कौन होगा, सोलह, और चौदह वाला कब्जा कहाँ करेगा, तो यहाँ पर करेगा। ठीक है, <clears throat> कोई परेशानी है, कोई दिक्कत है तो बता दीजिए। इस लाइन का कोई भी डेटा इस लाइन के किसी भी डेटा को काट सकता है। बहुत लोग यहाँ पर क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करने के बाद में काटते हैं। हम यहाँ पर आपको उल्टा सिखाते हैं। हम बोलते हैं पहले ही मेरे भाई काट दो। इस लाइन में कोई भी डेटा, इस लाइन का कोई भी डेटा, इस लाइन का कोई भी डेटा काटो, क्योंकि ये इकट्ठा एक साथ है, ये इकट्ठा एक साथ है और ये इकट्ठा एक साथ है। मल्टीप्लाई होने के बाद में ये कुछ इस प्रकार से बनेंगे। यहाँ पर ये चौदह और सोलह इस प्रकार से बनेगा और यहाँ पर ये मल्टीप्लाई होने के बाद ऐसे बनेगा। तो बाद में काटने से बेहतर है कि शुरू में ही काट लो। अब जैसे बाद में दो से आठ बार में काटोगे, आठ बार में काटोगे, सात बार में काटोगे, तो इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो, शुरू में ही काट लो भाई, ठीक है। इतनी मेहनत ना करके जो है यहाँ पर क्यों इतना दिमाग ख़राब करना खुद का। तो यहाँ पर जब शुरू में ही आपका डेटा कॉमन निकल जाए तो शुरू में ही डेटा को काट लिया करते हैं। तो आप यहाँ बोलेंगे सर देखिए दो से हम काटे हैं आठ बार में, दो से हम काटे हैं आठ बार में और दो से हम काटे हैं सात बार में। कई सारे लोग ये सोचते हैं यहाँ पर सर नीचे वाला काटे हैं, यहाँ पर नीचे वाला काटे हैं तो इसका ऊपर वाला काहे काटे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप किसी को भी काट सकते हैं, क्योंकि मल्टीप्लाई जब ये हो जाते हैं तो नीचे ऊपर का कोई फ़र्क नहीं रहता। तो नौ इंटू आठ कितना हो जाएगा, तो बहत्तर हो जाएगा। चौदह इंटू आठ हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे एक सौ बारह हो जाएगा। और उसके बाद में यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सात इंटू सात हमारा कितना होगा, उनचास हो जाएगा। बहत्तर एक सौ बारह उनचास कौन सा ऑप्शन आ रहा है, option number D, D for Devsena. <clears throat> क्या हो जा रहा है मेरे भाई, तो option number D, D for Devsena. अब जैसा कि हमने यहाँ पर जो है वो हमने सवाल आपको बताया था, तो हमने कहा था कि इस सवाल को तो आप यहाँ पर एक सेकंड के अंदर भी कर सकते हैं, दो सेकंड, तीन सेकंड, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सेकंड ले लो। मतलब मेरे कहने का मतलब है कि बिना सॉल्व किए भी सवालों का उत्तर कैसे दें। देखिए हो सकता है आप में से दस परसेंट बच्चे जो वो अप्लाई करते होंगे जो अभी हम बताने जा रहे हैं, लेकिन नब्बे परसेंट बच्चे अभी भी ऐसा नहीं सोच पाते हैं। अक्सर हमारी जो मानसिकता है वो हमारी क्या है, तुम हमें सवाल दो हम तुम्हें उत्तर देंगे बना के। तो ये काम नहीं करना है, समझ रहे हैं बातों को लेकर। ज़रूरी नहीं है हर बार सवालों का उत्तर देने के लिए जो है यहाँ पे ज़रूरी नहीं है मेरे भाई सवालों का उत्तर देने के लिए आपको यहाँ पर उसको सॉल्व ही करना पड़े, आप उसको बिना हल किए भी जो है वो उत्तर दे पाएंगे। और यही आपको अपने पेपर के दौरान सोचना है। जितने भी सवाल आपके पेपर में आते हैं, सारे बच्चे जो टॉपर्स होते हैं, जो अच्छे कैंडिडेट होते हैं, वो कभी भी हर एक सवाल को नहीं बनाते, मेथड से नहीं बनाते। कई सारे सवालों को हम बाई ऑप्शन चले जाते हैं, कई सारे सवालों में हम सीधा ट्रिक लगा लेते हैं। कुछ वहीं सोचिए, आप यहाँ पर सोचिए कि ए और बी में बीच में संबंध जो है वो कितना है, तो नौ और चौदह का है। क्या ये नौ चौदह का संबंध बना रहा है, तो बोलोगे हाँ सर, यहाँ पर ये हमारा जो है <clears throat> नौ और चौदह का, समझ रहे हैं बात को लेकर, यानी इसी संख्या का चौदह गुना होना चाहिए। आप यहाँ पर देखो इसका <clears throat> जो Ratio है वो नौ और चौदह है।
नहीं नहीं ये नौ चौदह का नहीं बन रहा है, ये नौ और एक सौ बारह का Ratio. सिर्फ इन दो लोगों को देखो ना आप, यहाँ पे सिर्फ इन दो लोगों को देखो, सिर्फ यहाँ पर इन लोगों को देखो, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे भाई दूर दूर से और बी में नौ और चौदह नहीं बन रहा, यहाँ पर मेरे भाई दूर दूर से जो है नौ चौदह नहीं बन रहा। यहाँ पर भी आप काट के देख लीजिए, आप तीन से अगर काटेंगे तो तीन से आपका ये छत्तीस बार में, सॉरी तीन से आपका ये चौबीस बार में कटेगा मेरे भाई, और तीन से अगर आप इसको काटोगे तो मेरे भाई तीन बार में और चौंतीस बार में, चौबीस चौबीस। अगर आप और दो से काट लोगे तो बारह बार में और सत्रह बार में, यानी Ratio बना ही नहीं। तो एक ही ऑप्शन ऐसा आया जिसमें संबंध जो है वो किसका है, नौ का है और चौदह का है। नहीं हो तो आप आठ से काट करके देखो नौ बार में कटेगा, और आठ से काट के देखो तो चौदह बार में कटेगा। तो ये कौन देखेगा, मतलब पेपर में मैं तो नहीं देखूंगा, आप ही लोग सॉल्व करने जाओगे, पेपर आप ही लोगों को देना है, आप ही लोगों के कंप्यूटर स्क्रीन में आएगा, ठीक है। तो आप वहां पर जाके पेपर को देख सकते थे कि भाई हम क्यों मेहनत करें, ए और बी में नाइन और फोर्टीन का Ratio बोला है, ये किसी एंगल से नहीं है, ये किसी भी एंगल से नहीं है, ये भी किसी एंगल से नहीं है, तो एक ही ऑप्शन तो है। अब बोलते नहीं सर, अगर मानिए दो ऑप्शन नौ चौदह का मिल जाता, फिर मैं वहाँ बहादुरी दिखाता हूँ, दो ऑप्शंस में ये देखता कि बी और सी में किसका सोलह और सात का अनुपात है, क्या ये सोलह और सात में है या ये सोलह और सात में है, हम वैसे देख लेते हैं। तो इससे क्या होता, कम समय में हमारा जो सवाल है वो बन जाता। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो दोस्त क्या करना है, लाइक करना है, और क्या करना है, आपका अपना चैनल है तो सब्सक्राइब करना है। ठीक है, <clears throat> आइए सवाल देखिए यहाँ पे दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का बड़ा प्यारा सा सवाल, और क्या कहा गया है जरा पढ़िए। तो यहाँ पर बोला गया है देखिए, एक्स और वाई का जो अनुपात है दो और तीन का है, वाई और जेड के बीच में जो संबंध है वो चार और सात का है, जेड और डब्ल्यू के बीच में संबंध सात तीन का है, तो एक्स वाई जेड डब्ल्यू कितना होगा। अब मुझे लगता है कि आप लोग अब सॉल्व बाद में करोगे, ट्रिक पहले अप्लाई करोगे, जो सर ने बताया वो ट्रिक देख लेते हैं। तो मेरे भाई सबसे पहले आप यहाँ बताओ, ये मान आपका एक्स का है, ये वाई का है और ये जेड का है और ये डब्ल्यू का है। आप बोलेंगे एक्स वाई के बीच में दो और तीन का अनुपात होना चाहिए, तो ये चार का दो गुना चार का तीन गुना, ये तो होगा नहीं मेरे भाई, ये पॉसिबल ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। ये भी पॉसिबल नहीं है, इसका डबल है तो ये भी पॉसिबल नहीं है। दो ऑप्शन दिख रहा है, ये देखो चार से काटोगे दो बार में, चार से काटोगे तीन बार में, यहाँ पर दो से काटोगे दो बार में, और ये तो खैर कटेगा ही नहीं, यानी ये भी ऑप्शन आपका नहीं दिखा, सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन दिखा, यही उत्तर हो गया। अब बाकी दुनिया क्या करती है, हल करने की कोशिश। आप करोगे आज के बाद हल करने की कोशिश? कभी भी नहीं। आप बोलोगे एक्स और वाई में दो और तीन का संबंध, देखिए सर ऑप्शन नंबर ए में मिला है, इसके अलावा किसी में नहीं। और ये क्वेश्चन हम यहाँ पर खुद से नहीं करवा रहे कि हम खुद से सेट करके लेके आए हों, ये वो सवाल हैं जो आपके दिल्ली पुलिस के पेपर में पूछा गया है, कोई ना कोई पेपर में मेरे भाई पूछा गया है। तो ये जब पूछा गया तो आप क्या करेंगे, इन्हीं सवालों में सीखेंगे, यहाँ पे कुछ नया यहीं तो सीखना है ताकि हमारा सिलेक्शन हो पाए।
तो ध्यान रखिए। तो अगर हम यहाँ बात करते हैं तो हम बोलेंगे सर हो गया एक्स हो गया, वाई हो गया, जेड हो गया और डब्ल्यू हो गया। एक्स और वाई की बात करेंगे तो ये दो और तीन के बीच में इनका अनुपात है। वाई और जेड में अगर हम बात करेंगे तो चार और सात के बीच में अनुपात है और यहाँ पर बात करेंगे तो सात और तीन के बीच में अनुपात है। ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। अब इसको हम बैलेंस कैसे करेंगे, तो इसको बैलेंस करने के लिए अगर ये सात है तो यहाँ भी सात होगा, यहाँ भी सात होगा, चार है तो यहाँ भी चार होगा, सात है तो पड़ोसी में सात होगा, तीन है तो तीन होगा और तीन है तो मेरे भाई तीन होगा यहाँ पे। ठीक है, उसके बाद अगला स्टेप हमारा क्या होगा, तो अगला स्टेप मेरे भाई जो भी हमारा कॉमन डेटा मिलेगा वो उड़ा दो। इसमें एक सात मिला, इससे एक सात ले लिया, इससे एक सात ले लिया और इससे एक सात ले लिया। अब बच गया कितना तो आठ, यहाँ पर बच गया कितना तो बारह, यहाँ पर बच गया तो कितना इक्कीस और यहाँ बच गया कितना तो नौ। आठ बारह इक्कीस नौ, ये हमारा बिल्कुल संवैधानिक तरीके से उत्तर होगा। ठीक है, एकदम संवैधानिक तरीके से उत्तर होगा हमारा। सर ब्रह्मास्त्र फॉर्मूला बुक लेना है, कुछ तो बोलिए, तो लीजिए महाराज, इसमें हम क्या बोले बताइए, हम बताएंगे उससे बढ़िया। बच्चों का आप कमेंट देखा करिए, फ्लिपकार्ट पे, अमेजन पे, हर जगह पे जाके जो है आप उनके रिव्यू को पढ़िए। ठीक है, टॉपर्स की बातों को सुना करिए। हर साल के जो ऑल इंडिया रैंक्स वाले स्टूडेंट होते हैं वो उन्हें रिकमेंड करते हैं। आज ही जो है मेरे पास एक स्टूडेंट का जो है स्क्रीनशॉट आया कि सर पिछली बार के ऑल इंडिया रैंक सेवन ने हमें ये बताया है कि फार्मूला बुक सबसे बेस्ट किताब है रिवीजन के लिए और उसे पढ़ना चाहिए। ठीक है, तो आज ही हमारे फ़ोन में था स्क्रीनशॉट, हमने देखा, हमें बड़ा अच्छा लगा कि जब आप कोई चीज़ बनाते हैं और बच्चे जो है आपसे पढ़े भी नहीं होते लेकिन फिर भी उसको रेकमेंड करते हैं दूसरों को, तो दिल को सुकून मिलता है कि चलिए यहाँ पर एक सुकून मिल रहा है, अच्छा लगता है, जो हमारी मेहनत होती है वो जो है यूज़ में आती है। ठीक है, तो आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट किताब आपको पता है आपकी अपनी फार्मूला बुक है, तो बस उसको पढ़ो सर। ठीक है, <clears throat> अच्छे तरीके से कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हो फ़र्क नहीं पड़ता, फार्मूला बुक आपके पास में होनी चाहिए, इस बात से फ़र्क पड़ता है। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए। जीडी का मेरे भाई ये सवाल क्या कहा गया ज़रा पढ़ो। तो बोला गया सर देखिए जीडी का ये सवाल हलवा सवाल है, ए और बी का यहाँ पर Ratio दे रखा है, बी और सी का Ratio दे रखा है। अब A plus B, B plus C, C plus A का मान बोला गया है। अब यहाँ पर जो है आप ज़्यादा दिमाग लगाओगे, बोलोगे सर ए प्लस बी इसका मतलब पाँच प्लस छः ग्यारह, तो ये ख़त्म और ये ख़त्म, ये हमारा ग्यारह ग्यारह। फिर बी प्लस सी की अगर हम बात करें तो बी प्लस सी हमारा सात छः तेरह, तो सर यहाँ पर ये ख़त्म, तेरह नहीं आ रहा है, तो ये हमारा उत्तर होगा। अब ऐसे आप उत्तर दे दोगे ऑप्शन नंबर बी, ठीक है भाई ऐसे उत्तर दिया भी जा सकता है, नहीं भी दिया जा सकता है, इसकी हंड्रेड परसेंट संभावना नहीं होती है कि यहाँ पर हम लोग ऐसे फर्जी तरीके अपना लें इसमें पर्टिकुलरली कि नहीं नहीं ए प्लस बी बोला गया तो पाँच प्लस छः हमारा कितना आना चाहिए, ग्यारह आना चाहिए, बी प्लस सी बोला गया तो छः प्लस सात हमारा तेरह आना चाहिए, और फिर वहीं जब सी बोले और ए बोले तो ख़त्म कहानी वहाँ पे। तो ऐसा नहीं करना है। अभी हम लोग समझेंगे क्या है और क्या नहीं है, हालांकि उत्तर हो भी सकता है, मैं फिर कह रहा हूँ, और नहीं भी हो सकता है। दो हज़ार परसेंट मतलब नाइन्टी नाइन परसेंट संभावना होती है उत्तर होने की, एक परसेंट होती है नहीं होने की, वो भी एक परसेंट कब होती है वो भी बताएंगे। अब आप यहाँ पर देखिए पहले ए बी सी के बारे में आप यहाँ पर समझिए।
ए का डेटा कितना है तो पाँच है और बी का डेटा कितना है तो छः है। ये ए और बी के बीच का संबंध है। और बी और सी में कहानी क्या है तो ये हमारा छः है और ये हमारा कितना है सात है। तो जब यहाँ पर ये डेटा सेम हो ना तो आप यहाँ पर इस तरीके से इन्हें मत लिखा करो, कोई फ़ायदा नहीं है कि एक नीचे वाली लाइन में लिख रहे हो। नीचे वाली लाइन में लिखने का तात्पर्य तब आता है जब ये दोनों हमारे सेम ना हो। अगर यहाँ पर ये दोनों डेटा सेम है ना तो फिर यहाँ पर आप एक काम करो, ये सिक्स Ratio सेवन ही लिखना है, तो अगर आप यहाँ पर भी लिख दोगे तो भी कोई नुकसान नहीं कि इन दोनों में पाँच और छः का अनुपात और इन दोनों में छः और सात का अनुपात। तो इससे क्या होगा, डायरेक्ट आपकी वैल्यू निकल जाएगी। अब डायरेक्ट आपकी वैल्यू निकल जाएगी तो जैसे जैसे सवाल में बोला गया है वैसे वैसे आप लोग पता करते चलो। ए प्लस बी हो जाएगा, बी प्लस सी हो जाएगा और यहाँ पर ए प्लस सी हो जाएगा। तो ए प्लस बी का मान कितना होगा तो अब जाकर ग्यारह आएगा, बी प्लस सी का मान कितना होगा तो अब जाके तेरह आएगा और ए प्लस सी का मान हमारा कितना होगा तो बारह आएगा। ग्यारह तेरह बारह कौन सा ऑप्शन है? Option number B for Baahubali correct answer है। कोई दिक्कत की बात है यहाँ पे, कोई परेशानी है मेरे भाई यहाँ पर बताइए। चलिए आ जाइए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं और अगला सवाल हम लोग यहाँ देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कहा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे यहाँ बोला गया दो पी हमारा तीन क्यू और पाँच आर के बराबर में है, P plus Q plus R का मान बासठ सौ है, तो पी और आर के बीच का जो हमारा अंतर होगा वो हमारा कितना होगा। ठीक है, हमने यहाँ पर ये कहा है कि सर देखिए बात को समझिए, ये हमारा क्या हो जाता है, ये हमारा टाइप नंबर टू हो जाता है। और ये टाइप नंबर टू कैसे बनता है तो वो देखो मेरे भाई, टाइप नंबर टू की अगर हम बात करें यहाँ पर तो टाइप नंबर टू हमारा क्या कहानी देगा समझो मेरे भाई। तो टाइप नंबर टू हमें ये बोलेगा कि देखो अगर जैसे मानो तुम्हारा टू ए हो गया, ये बराबर हो जाएगा थ्री बी के, ये बराबर हो जाएगा फोर सी के, और कल के दिन अगर भविष्य में लिखना पड़ जाए ए बी सी का अनुपात तो यहाँ पर तुम कैसे लिखोगे। तो बोलोगे सर ये तो बहुत सरल काम है। कैसे सरल काम है, हम अपने जीवन के आधार से इसको जोड़ सकते हैं। ठीक है, जैसे आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि अगर पड़ोस में कुछ बन रहा है और एक कटोरा कुछ जो है अपने घर में आ जाए, जब आप उसे खाते हैं और कहते हैं वाह भाई साहब सब्जी हो तो ऐसी हो, तो अपनी घर की सब्जी उस समय फीकी लगने लगती है। फिर उसके बाद आपकी मन की चाहत होती है कि रोज़ पड़ोसन जो है या पड़ोसी जो है यहाँ पे लाके वो सब्जी दे ताकि हमें बड़ा अच्छा लगे यहाँ पे, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है। तो क्या होता है कि अपनी वस्तु अपना सब कुछ सामान फीका लगने लगता है और पड़ोसी या पड़ोसन का जो है सब कुछ बहुत अच्छा लगने लगता है। अपनी गाड़ी थोड़ी कमज़ोर नज़र आती है, दूसरों की गाड़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल नज़र आती है, सुंदर नज़र आती है। तो वही कहानी यहाँ Ratio के साथ में भी है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो बोलेंगे सर देखो ये बड़ा बदमाश है, इसको अपना वैल्यू पसंद नहीं आएगा, जो इसके पास में है उसकी कदर ये नहीं करेगा। यहाँ पर इसको क्या चाहिए, जो दूसरों के पास में है, यानी जो बी के पास में और सी के पास में। तीन इंटू चार कितना हो जाएगा, बारह।
उसी तरीके से सर यहाँ बी बड़ा बदमाश है, इसको अपनी वैल्यू नहीं चाहिए, इसको ए की वैल्यू चाहिए और सी की वैल्यू चाहिए, तो यानी दो इंटू चार हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे आठ हो जाएगा। सी वैसे ही काम करता है सर, ये बोलता है जब ये दोनों जो है ऐसे काम कर रहे हैं कि अपनी वैल्यू नहीं रखते हैं, दूसरों की वैल्यू को खींचते हैं, तो हम भी अपनी वैल्यू को नहीं रखेंगे, हम भी इनकी वैल्यू को खींचेंगे। तो दो इंटू तीन हमारा कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। यदि कुछ कट रहा है तो काट दो, नहीं कट रहा तो छोड़ दो। तो बोलोगे सर यहाँ पर दो से काटिए, तो बोलेंगे सर छः बार में, चार बार में और तीन बार में, यही हमारा क्या होगा, अनुपात होगा। यही हमारा क्या होगा, तो अनुपात होगा। यानी जब इस तरीके के इक्वेशन आपके सामने दिए गए हों तो वैसी स्थिति में इनका अनुपात बताने के लिए क्या करते हैं, एक के वैल्यू को ढक के बाकी दूसरों को हम गुना कर देते हैं। ठीक है, तो चलिए आ जाइए जल्दी से। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो मैं आप लोगों से चाहता हूँ कि आप मुझे इसका उत्तर दें। तीन ए बराबर हमारा चार, बी बराबर हमारा पाँच सी है, और मुझे यहाँ पर फटाफट बताएं ए बी और सी के बीच में जो अनुपात होगा वो कितना होगा। जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए भाई, फटाफट जल्दी बता दो मेरे भाई कितना उत्तर होगा। Watching from Kashmir, love you sir ji, love you भाई। बताओ जल्दी से उत्तर बताओ यहाँ पर कितना होगा, बताइए। बताइए मेरे भाई यहाँ पर जल्दी से बताइए आप लोग उत्तर कितना होगा, बताइए। बहुत शानदार मेरे भाई, बीस पंद्रह बारह, बीस पंद्रह बारह, बीस पंद्रह बारह। अब आप यहाँ पर देखो मेरे भाई क्या बोला गया, तो बोला गया सर ए की वैल्यू निकालनी है तो बी और सी को हम गुना करेंगे, तो पाँच इंटू चार कितना गुना करेंगे, तो बीस करेंगे। बी का मान निकालना होगा तो तीन इंटू पाँच कितना करेंगे, तो पंद्रह करेंगे। सी का मान निकालना होगा तो इसको ढक के यहाँ पर तीन इंटू चार कितना करेंगे, बारह करेंगे। तो बीस पंद्रह और बारह हमारा बिल्कुल क्या होगा, सही उत्तर होगा भाई। बीस पंद्रह और बारह क्या होगा, बिल्कुल हमारा सही उत्तर होगा। आइए चलिए यहाँ पर, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या कहा गया है, पढ़िए ज़रा। तो आप यहाँ बोलेंगे सर देखो बड़ा ही सिंपल सा कहानी है, दो पी जो है वो हमारा बराबर है किसके, तो दो पी हमारा बराबर है यहाँ पर तीन क्यू के, और ये बराबर है हमारे किसके, तो ये बराबर है हमारे पाँच आर के। और हमसे P plus Q plus R का मान बोला गया है कि इसका जो मान है वो हमारा किसके बराबर होगा, ठीक है। तो हम बोलेंगे सर देखिए पी क्यू आर का जो हमारा अनुपात है वो अनुपात हमारा कैसे होगा, कैसे निकलेगा। तो ये हम बोलेंगे सर देखिए पी की वैल्यू निकालनी है तो तीन इंटू पाँच कितना होगा, तो पंद्रह करना होगा। क्यू की वैल्यू निकालनी है तो सर दो इंटू पाँच हमारा कितना करना होगा, दस करना होगा। आर की वैल्यू निकालनी है दो इंटू तीन हमारा कितना करना होगा, तो हमें छः करना होगा। समझ में आ गया सर ये बात यहाँ पर कि कैसे Ratio निकाला आपने, पी क्यू आर का Ratio हमारा कैसे आया। अब ठीक है ये तो Ratio है सर, ये क्या है, तो Ratio है, ठीक है। क्वेश्चन में बोला गया है तीनों को जोड़ने पर बासठ सौ आ रहा है, यानी ये जो बासठ सौ है ये हमारा बासठ सौ किसके बराबर में है, तो बासठ सौ हमारा तीनों को जोड़ने पर आएगा, यानी पच्चीस और छः हमारा कितने का मान है, तो इकतीस का। और हमसे बोला गया difference between P and R, तो यहाँ पर पी का हो गया और यहाँ पर आर का हो गया, इन दोनों के बीच में डिफरेंस हमारा, तो डिफरेंस हमारा कितने का होगा, तो डिफरेंस हमारा नौ का होगा। इकतीस से अगर हम काटेंगे दो बार में तो कुल मिलाकर उत्तर हमारा कितना आ जाएगा, अठारह सौ आ जाएगा। और ये हमारा कौन सा है, तो option number D for Devsena बिल्कुल हमारा सही उत्तर है। Option number D for Devsena क्या हो जाएगा, बिल्कुल हमारा सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला सवाल का उत्तर यहाँ पर आप में से कौन दे पाता है। अब Ratio के देखिए दो पार्ट होते हैं, एक नॉर्मल जो हमारे बिना लैंग्वेज वाले क्वेश्चन हो गए और एक हमारा लैंग्वेज वाला क्वेश्चन हो गया। तो अब यहाँ से Ratio के ऊपर में जो सवाल है वो भाषा के ऊपर में है, उन्हीं बातों को बस भाषा के रूप में व्यक्त किया गया है और आपसे यहाँ पर उत्तर पूछा जा रहा है। तो जल्दी से मुझे इसका उत्तर बता दीजिए, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। टाइमर हमने ऑन कर दिया है, एक मिनट का टाइमर है आपके पास में और एक मिनट के अंदर में सही उत्तर आपको देना है।
बताओ भाई मेरे भाई, एक मिनट हो गया यहाँ पे, हो गया। चलो इस सवाल का उत्तर तो देंगे ही देंगे, लेकिन अभी एक छोटा सा पॉइंट हम आप लोगों के साथ में शेयर करेंगे। और ये पॉइंट आप देखिए ज़रा, पॉइंट तो नहीं कहेंगे, आप लोगों से ये बात मैं क्यों साझा कर रहा हूँ हम आपको ये भी बताएंगे, ठीक है। और आप में से हो सकता है बहुत सारे लोगों को ये लगे कि यार हमारे लिए तो ये पर, तो आप में से बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगेगा कि आ, सर आ, जो है ये तो हमारे काम का ही नहीं है, ये तो हमारे बात का ही नहीं है, लोग मर रहे हैं तो मर रहे हैं तो हमें क्या फ़र्क पड़ता है। तो ऐसा नहीं है। आज जो बात हम आप लोगों के साथ में शेयर करने वाले हैं यहाँ पर, वो एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, वो आपके लिए भी ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके जो भाई बहन हैं, कहीं ना कहीं आपके दोस्त हैं, कहीं ना कहीं आपके रिलेटिव हैं, ठीक है, वो भी पढ़ाई कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं। तो अभी एक बड़ी खतरनाक सी घटना हुई है और इस खतरनाक सी घटना के बारे में जो है हम आपको चाहते हैं कि आपको अवगत कराएं, ताकि इसके ऊपर थोड़ा आप भी संज्ञान लें और एकदम अंदर से जो दिल है वो दहल के रह गया। अभी जस्ट मुझे पता चला यहाँ पे, ठीक है, तो उसके बारे में बात करना भी ज़रूरी है आप लोगों से, ठीक है। तो एक छोटा सा, छोटा सा तो नहीं कहेंगे, एक बहुत बड़ा सा केस हुआ है और वो केस हम आप लोगों के साथ में शेयर करते हैं भाई, ठीक है। कुछ फ़ोटो है जो हमने अभी अपने ट्विटर से निकाला है और ये आप लोगों के साथ में यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे पढ़िए कि mom and dad I can't do JEE और टीन कमिट जो है suicide in Kota, leaves note saying this was her last option. और यहाँ पर सबसे बड़ी बात उस बच्चे की आप यहाँ पर हैंडराइटिंग देखो और इस हैंडराइटिंग के साथ में उस बच्चे ने यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, फिर उसके बाद में हम आपको पूरा जो व्याख्या है वो हम आपको बताएंगे यहाँ पे, ठीक है। देखिए ज़रा आप लोग यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि mummy papa I can't do JEE so I suicide, ठीक है, और I am a loser, I worst daughter, मतलब मैं जो हूँ सबसे ख़राब बेटी हूँ यहाँ पे, सॉरी मम्मा पा, मम्मी पापा यही लास्ट ऑप्शन है। और यह भी हाल फिलहाल की घटना है, अभी जस्ट आज की ही घटना है। और तीन घंटे पहले की ये कहानी है और तीन घंटे पहले जो कोटा में एक लड़की है उसका जेई नहीं निकल पाया, तो इस वजह से जो है उसने सुसाइड कर लिया यहाँ पे। देखो, एक छोटी सी बात मैं आप लोगों से इसलिए शेयर करना चाहता हूँ क्योंकि आप लोग काफ़ी बड़े हैं, आप लोग उम्र में बड़े हैं, आप लोग सोच में बड़े हैं, ठीक है। तो आपके हो सकता है कोई ना कोई भाई बहन होगा, कोई ना कोई आपके रिलेशन में होगा, कोई ना कोई कहीं ना कहीं पढ़ाई कर रहा होगा, ठीक है। और आप क्या समझते हैं कि यार जिस तरीके से मेरी मेंटल एबिलिटी है, जिस तरीके से मेरी मानसिकता है, उसी तरीके से सामने वाले की भी होगी। जैसा मैं सोच सकता हूँ, समझ सकता हूँ, वो भी सोच सकता होगा या समझ सकती होगी यहाँ पे। बट ऐसा मेरे भाई नहीं है। आप इस बात को समझिए, अपने मानसिक आकलन पर दूसरों का आकलन ना करें, ठीक है। अगर आपका कोई भी भाई बहन, कोई दोस्त यार कहीं पर भी पढ़ाई करता है ना, आप उसको अगर ऐसी स्थिति से गुजर रहा है तो उसको समझिए ना कि उसको ताना दीजिए। कल के दिन आप जो है एक पेरेंट्स बनेंगे और आप पेरेंट्स बनेंगे तो अगर कल के दिन अगर सेम तरीके का दबाव आप भी अपने बच्चों के ऊपर में देंगे तो शायद वो बियर अप ना कर पाएँ। आज के समय अगर स्टूडेंट्स के अंदर में सबसे ज़्यादा सुसाइड है ना, तो आईआईटी से मेरे भाई कम होकर सीधा का सीधा कोटा में शिफ्ट हो गया है। और ऐसा लगता है यहाँ पर कि हर दूसरा तीसरा बच्चा इतना ज़्यादा जो है अपने कोचिंग के नोट्स के तले दबाव में इतना ज़्यादा प्रेशर महसूस कर रहा है, इतना ज़्यादा, इतनी कम उम्र में। सबसे बड़ी बात उम्र की होती है, उम्र थोड़ी बड़ी हो तो प्रेशर झेली भी जा सकती है। जैसे सरकारी नौकरी एक बार नहीं हुआ कोई बात नहीं भाई, दूसरी बार कर लेंगे, तीसरी बार कर लेंगे, दूसरा एग्जाम तब तक फॉर्म भर लेंगे। लेकिन वो बच्चा एक बारहवीं क्लास का बच्चा जिसके ऊपर ऐसा लगता है यार मेरे माँ बाप ने इतना पैसा झोंक दिया, इतनी परेशानियों में आए दिन फ़ोन करके ये पूछना कि हुआ कि नहीं हुआ, कैसा चल रहा है, क्या चल रहा है, वो इतना अंडर प्रेशर में आता है ना कि उसको लगता है बस यार जीवन यहीं पे ख़त्म हो गया है। तो आप लोगों से आज एक बात कहना चाहेंगे कि ज़रूरी नहीं है कि अगर आपका कोई एक पेपर ना निकले तो आप कामयाब इंसान नहीं हैं, या किसी ने आपको लूज़र समझ लिया, या आप नालायक हैं, निकम्मे हैं। मेरे भाई ये बता रहा हूँ, एक वक्त पे मैथ्स में <clears throat> हमारे जो है पासिंग मार्क्स के बराबर नंबर आए थे। ऐसा लग रहा था कि बस फेल होने से एक नंबर पे हम दूर हैं, और आज कोई ये मान नहीं सकता था कि हम मैथ्स भी पढ़ाएंगे। आप ये मान के चलिए, जीवन में कोई भी किसी को भी जज नहीं कर सकता है। 2018 में सीजल का पेपर हमारा नहीं हुआ तो इसका मतलब ये नहीं हुआ ना हमने जाके सुसाइड कर लिया। इसका मतलब ये नहीं हुआ यहाँ पर कि हमने पढ़ाई छोड़ दी, हमने तैयारी छोड़ दी। यहाँ पे भाई हमने मेहनत की, 19 में हमने रैंक भी हासिल की, 19 में हमने जो है इंस्पेक्टर पोस्ट भी हासिल की। तो यही बात हम आपसे कहना चाहते हैं कि असल में जिस पड़ाव में इंसान होता है ना, वो उस समय के हालातों के हिसाब से जो है अपने डिसीजंस को बना रहा होता है। बट आपको उस माया जाल से, उस सभी सिचुएशन से बाहर आने की ज़रूरत है। आपको ये समझने की ज़रूरत है कि आपकी ज़िंदगी यहाँ ख़त्म नहीं हुई है, ये सिर्फ एक ज़िंदगी का पड़ाव है जो बड़े आहिस्ता आहिस्ता से बड़े प्यार से निकल जाएगा। और जैसे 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 जीवन का ये चक्र आपका आगे बढ़ता चला जाएगा ना, समय दरमियान मेरे भाई वैसे वैसे आप कामयाब और बड़े होते चले जाएंगे। आपको अपना मेहनत इतना कमज़ोर नहीं बनाना है, इतना जो है अपने आपको लूज़र फील नहीं करना है। इस बात को हमेशा ध्यान रखो। आप इतनी बड़ी बड़ी कहानियाँ सुनते हो कि सचिन तेंदुलकर जिनको गॉड ऑफ क्रिकेट कहा जाता है, वो दसवीं में तीन बार फेल हुए थे, बताओ।
तो कभी भी आपके मार्क्स ये डिसाइड नहीं करते हैं कि आप एक मतलब बड़े कामयाब पर्सन हैं कि आप एक लूज़र हैं, क्या है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे भाई। कई ऐसे लोग हैं जिनके बहुत अच्छे मार्क्स नहीं है, लेकिन आज शायद बहुत बड़ा बड़ा बिजनेस उन्होंने स्टार्ट किया है। एक आइडिया कब क्लिक कर गया, कब इंसान की दिमाग खुल गया, कब वो मेहनत करना शुरू कर दिया, ये कोई नहीं जानता है, कोई नहीं जानता। आप इस बच्चे को समझो, सही से वो इंग्लिश भी नहीं लिख पा रही है, यहाँ पर वो लिखती I am worst daughter, ठीक है, I worst daughter. उसको कितना फील हो रहा है यहाँ पर कि यार मैं सबसे नालायक बच्ची हूँ आपकी, औरों के बच्चे जो हैं वो ज़्यादा आपके मतलब अच्छे हैं, मैं कुछ नहीं कर पाई आपके लिए। तो ये आप लोग भी प्रेशर मत बनाया करो, और अगर आपके पेरेंट्स भी है तो आप उनको भी समझाओ कि वो इतना प्रेशर ना बनाएं। और जो पेरेंट्स भी मेरी वीडियो देख रहे हैं उनसे भी मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है मेरे भाई कि बच्चों को समझिए ना कि उनको प्रेशर कुकर बना दीजिए कि दिमाग इतना ज़्यादा अंदर से फट जाए यहाँ पर कि बस उसके बाद वो बियर अप ही ना कर पाएँ और ख़त्म हो जाए। ऐसी गलती आप ना करें, ठीक है। आज के समय इस बात पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है यार। एक बच्चा जो अभी बेचारा पूरी दुनिया देखता है यार, बताओ उसका आत्मविश्वास ही खत्म हो गया यार, कॉन्फिडेंस ही खत्म हो गया पूरा, कितना बुरा लगता है बताइए। आइए चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, एकदम मन दहल जाता है यार, फिर पढ़ाए आदमी क्या सोचे, मतलब ऐसा लगता है क्या ही करे। आइए पढ़िए क्वेश्चन नंबर पंद्रह में क्या बोला गया। यदि 6225 रुपये की धनराशि को तीन हिस्सों में इस प्रकार बांटा जाता है कि पहले हिस्से का चार गुना दूसरे हिस्से के पाँच गुने तथा तीसरे हिस्से के सात गुने के बराबर में है, तो पहले और दूसरे के बीच में जो हमारा अंतर है वो हमारा कितना होगा। A sum of इतना is divided into three parts, it equal to four time of first part. पहले पार्ट का मेरे भाई कितना गुना, तो चार गुना, पहले पार्ट का कितना गुना, तो चार गुना। तो बोला गया पहले हिस्से का चार गुना, दूसरे हिस्से का पाँच गुना, दूसरे हिस्से का हमारा कितना हो जाएगा, तो पाँच गुना हो जाएगा, और तीसरे हिस्से का हमारा सात गुना। ये तीनों आपस में क्या है, बराबर हैं। तो अभी हमने आपको बताया कि इसको आप Ratio में कैसे तोड़ के लिख सकते हैं। बहुत ही यहाँ पर, तो यहाँ पर एक दो तीन का अगर हम बात करते हैं यहाँ पर Ratio को लेकर, तो हम कैसे करेंगे ये बताओ। तो हम यहाँ बोलेंगे सर देखिए फर्स्ट हो गया, फिर यहाँ पर सेकंड हो गया, और फिर यहाँ पर थर्ड हो गया। हम कैसे लिखेंगे, तो बोलेंगे सर इसको ढक दीजिए तो यहाँ पाँच इंटू सात हमारा कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। इसको ढक दीजिए तो चार इंटू सात हमारा कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। इसको ढक दीजिए तो पाँच इंटू चार हमारा कितना हो जाएगा, तो बीस हो जाएगा। तो हमसे बोला गया यहाँ पर कि सर देखो पहले व्यक्ति का इतना गुना, दूसरे का इतना गुना, तीसरे का इतना गुना, सब बराबर है सर आपस में। तो अगर बराबर है आपस में तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये इनका अनुपात हो जाएगा। अब क्वेश्चन में यहाँ पर क्या बोला गया है, अ सम ऑफ इतना is divided into three part, यानी ये हमारा 6225, 6225 ये तीनों लोगों में बांटा गया है। तो ये किसका वैल्यू है, ये तीनों का सम है। तीस बीस पचास बीस सत्तर अठहत्तर अठहत्तर और पाँच हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर ये तिरासी का मान है।
और क्वेश्चन में बोला गया difference between first and second part, पहले तथा दूसरे के बीच का अंतर। तो यहाँ पर इनके बीच का अंतर हमारा कितना है, तो इनके बीच का अंतर हमारा सात है। इनके बीच का अंतर हमारा कितना है, तो इनके बीच का अंतर हमारा सात है। अब ये बताइए ये हमारा किसके बराबर में होगा, ज़रा बताओ। क्या हमने पहली बार जो लिखा है वो बिल्कुल सही लिखा है? तो बोलेंगे हाँ गुरुजी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन में यही तो बोला गया था कि तीन पार्ट में डिवाइड हुआ है यहाँ पर कि four time of first part, four time of first part, five time of second part, seven part of third part. यहाँ पर पैंतीस आ गया, यहाँ अट्ठाईस आ गया और यहाँ बीस आ गया। जो दिया गया है वो मेरे भाई यहाँ पर <clears throat> 83 का मान है और जो हमें पता करना है तो दूसरे और बीच का अंतर पता करना है, तो इनका अंतर हमारा सात का है। अगर हम यहाँ पर 83 से काटने जाएंगे तो 83 से हम यहाँ कितनी बार में काट पाएंगे, तो बोलोगे सर आठ सते छप्पन, आठ अठाई चौंसठ, सात बार में, और उसके बाद में कितनी बार में, तो पाँच ही बार में हमारा कटेगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा सात और पाँच बार में। आप काट के देख लीजिए पूरा का पूरा पचहत्तर बार में ही कटेगा। सात पचे पैंतीस, सात सते उनचास और तीन कितना हो जाएगा, ठीक है, उनचास और तीन बावन, पाँच सौ पच्चीस जो होगा वो हमारा क्या होगा, एग्जैक्ट उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल हमारा सही उत्तर होगा। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा तरीका आपको यहाँ पर पता है कि जैसे तीन अगर इसको काटेगा तो पाँच बार में ही काटेगा और पाँच को सात से गुना करने पे क्या का अंक पाँच आएगा और एक ही ऑप्शन में पाँच था, तो ऐसे भी आप बोल सकते थे कि सिर्फ और सिर्फ हमारा यही ऑप्शन उत्तर होगा। ठीक है, आइए मेरे भाई यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और अगला सवाल हम यहाँ पर देखते हैं क्या कहा गया है। ठीक है, एक सेकेंड। एक भाई यश करके मेरे भाई एक भाई है जो कहता है आपने जो अलजेब्रा पढ़ाया है बैच में वो सफिशिएंट नहीं है। ठीक है, और यहाँ पर जो है वो सफिशिएंट नहीं है और वो सफिशिएंट नहीं है, पीवाईक्यू क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे हैं, those high level questions कराओ। पहली बात यश भाई समझो मेरी बात को लेकर, अभी तुमको अलजेब्रा हम पूरा पढ़ा ही नहीं है। अगर तुम शाम वाली क्लास में पढ़ते हो तो अभी अलजेब्रा की सिर्फ मैंने एक शीट दी है, sheet number two, sheet number three, sheet number four, अभी बहुत सारे जो शीट्स हैं वो हमारे बाकी हैं। तो जब हम उन्हें कराएंगे तो आप तसल्ली तरीके से देखना है यहाँ पे, और उसके बाद तब आप कहना कि सर अभी क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो बताना। शीट नंबर वन में मात्र पचहत्तर सवाल हैं और पचहत्तर सवाल में अलजेब्रा ख़त्म नहीं होता है, तो फालतू का परेशान ना हो और मेरे भाई औरों को भी परेशान मत करो। ठीक है, पहले पूरा पढ़ा लेने दो, अभी कम से कम पंद्रह बीस क्लास उसमें अलजेब्रा में और लगेंगी, तब जाकर आपका अलजेब्रा जो है वो ख़त्म होगा। ठीक है, तो वो कहते हैं ना यहाँ पे कि अभी अभी एकदम जैसे अभी स्टार्टिंग फेज पे हैं चीज़ें और उसके अंदर में ही तुम इतना एक्साइटेड हो जाओगे तो कैसे काम चलेगा। सब्र रखो, पहले जितना पढ़ाया उसको पढ़ लो, मेरी तरफ से टॉपिक को ख़त्म हो जाने दो। जब मेरी तरफ से पूरा अलजेब्रा ख़त्म हो जाएगा तब उसके बाद बोलना कि हाँ सर मेरा फ़ायदा है या नुकसान है।
ठीक है, जो बच्चे सब्र रखते हैं उन वो बहुत ज़्यादा फ़ायदे में रहते हैं। सब्र नहीं रखोगे तो मेरे भाई अपना नुकसान खुद कर बैठोगे। आइए चलिए हम लोग जीडी का ये सवाल देखते हैं। और जीडी मेरे भाई देख लीजिए यहाँ पे मैंने हमेशा एक बात कहा है कि मेरे कोई भी टॉपिक को कंप्लीट कर लेने के बाद में तब उसके बाद में आप यहाँ पर बोलेगा कि हाँ सर ये टॉपिक में मज़ा नहीं आया, तो मैं मान जाऊँगा मेरे भाई। ठीक है, <clears throat> आइए पढ़िए क्या बोला गया है, ज़रा पढ़िए। पाँच सौ रुपये को ए बी सी डी, पाँच सौ रुपये ए बी सी डी के बीच में इस प्रकार बांटा गया है कि ए और बी को मिलने वाली राशि सी और डी को मिलने वाली राशि के तीन गुने से अधिक है और बी और सी से चार। चलो भाई थोड़ी सी बैटरी डाउन हो गई, कोई बात नहीं, हमारी बैटरी डाउन नहीं होती है, माइक की बैटरी डाउन हो जाती है, <laughs> कोई दिक्कत नहीं है। आप पढ़िए यहाँ पे, तो सवाल को पढ़िए, क्या कहा गया है कि पाँच सौ रुपये को ए बी सी डी में इस प्रकार विभाजित करना है कि ए और बी का जो टुगेदर है उनको जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, thrice as much as C and D together. ठीक है, यानी सी और डी को मिलने वाली राशि का कितना मिलेगा, तीन गुना। यानी अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो इन्हें अगर मानो यहाँ पर एक यूनिट मिल रहा है तो इन्हें कितना मिल रहा है, तो तीन यूनिट मिल रहा है। कितना मिल रहा है मेरे भाई, तो बोलेंगे सर यहाँ पर तीन यूनिट मिल रहा है, जस्ट यहाँ पर इनका तीन गुना मिल रहा है। फिर उसके बाद में क्वेश्चन में कहा गया है जो बी को मिलता है, B get four time of what C get. अगर हम बात करेंगे तो बी को जो मिलेगा ना वो यहाँ पर सी का कितना गुना मिलेगा, तो सी का यहाँ पर चार गुना मिलेगा। और सी जो है उसको मिलता है डेढ़ गुना किसका मेरे भाई, तो डी का। अगर आप यहाँ पर सी को देखेंगे तो इसको मेरे भाई कितना मिलेगा, तो डेढ़ गुना मिलेगा। अब हम आपको थोड़ा सा जो है वो सारा माहौल समझाते हैं कि ऐसे अनुपातों को तोड़ना कैसे होता है। आप यहाँ पर देखो तो आप यहाँ पर बोलोगे सर बड़ा प्यारा प्यारा मामला है यहाँ पे, ठीक है, इस संख्या का ये डेढ़ गुना है, इसका ये चार गुना है, तो कैसे हल होगा। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर डी को दो ले लेते हैं, तो दो का डेढ़ गुना कितना हो जाएगा, तो तीन हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा। बोलिए अब तीन का ये चार गुना कितना हो जाएगा, तो बारह हो जाएगा। तो बोलेंगे हाँ सर, ठीक है। उसके बाद में बोला गया है इनको जो भी वैल्यू मिलता है, जैसे मानो इनको कितना रुपया मिला, पाँच, ठीक है, तो इन इन लोगों को मेरे भाई क्या होता है, इसका तीन गुना मिलता है। तो पाँच का तीन गुना कितना हो जाएगा मिश्रा जी बताइए, तो पंद्रह हो जाएगा यहाँ पे, समझ गए। तो यदि मैं इसे दो मानता हूँ तो दो का डेढ़ गुना तीन होता है, तीन का चार गुना बारह होता है, हो गया हमारा यहाँ पर। साथ में ये भी बोला गया कि इनको मिलने वाली राशि का तीन गुना इन दोनों को मिलेगा, यानी पाँच का तीन गुना पंद्रह मिलेगा। पंद्रह रुपये में बारह रुपये इसके पास हैं, तो यानी इसके पास में कितने होंगे, तीन होंगे। इससे क्या हुआ मेरे भाई, यहाँ पर हमें सबका मान पता चल गया, हमें ए का भी मान पता चल गया, बी का भी मान पता चल गया, सी का भी मान पता चल गया और डी का भी मान पता चल गया। ठीक है, अब यहाँ पर क्वेश्चन में मेरे भाई जो है वो क्या बोला गया है, तो क्वेश्चन में हमें यहाँ से यहाँ पर ये कहा गया है, बोला गया कि सर डिवाइड 500, ये जो 500 है ना, ये चारों का मान है, यहाँ पे सभी का सम है, यानी 15 और 5 कितने का मान है, तो 20 का मान है। और हमसे बोला क्या गया है, बी के हिस्से का मूल्य, तो बी का हिस्सा हमारा कितना है, तो 12 है, तो कितने का मान बताना है, 12 का मान बताना है। अगर धरती पर कोई आसान सवाल है तो यही है, इससे ज़्यादा आसान तो मेरे भाई कुछ भी नहीं है। तो क्या उत्तर देंगे यहाँ पे, तो बोलेंगे sir option number B for Baahubali. ठीक है, एक बच्चा कह रहा है कि सर मैं साउथ से हूँ और मैंने बहुत कुछ सीखा है आपसे। चलिए बहुत अच्छी बात है भाई, अच्छे तरीके से ऐसे ही सीखते रहिए जीवन में और मेरे भाई कामयाबी की तरफ आगे बढ़ते चलिए, बहुत मेहनत करिए आप। ठीक है, आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ पर करते हैं, आगे बढ़ते हैं। एक बच्चा कह रहा है सर डी को आपने दो क्यों लिया है? भैया आपकी मर्जी है, आप दो के जगह चार ले लो, छः ले लो, आठ ले लो, कोई भी इवन नंबर ले लो, ताकि जब उसका डेढ़ गुना करोगे तो यहाँ पर जो है दशमलव का खेल नहीं बनेगा। आपकी अपनी इच्छा है सरकार, आप चार मान लीजिए, उसका डेढ़ गुना कर लीजिए और तब सॉल्व कर लीजिए। ठीक है, आ जाइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्रह में हमसे क्या कहा गया है। तो सत्रह नंबर सवाल में मेरे भाई हमसे यहाँ पर यह बोला गया, पढ़ो, कहा गया कि उन्नीस सौ रुपये की राशि को ए बी सी डी में इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि बी को ए से सौ रुपये अधिक मिलते हैं और सी को बी से दो सौ रुपये अधिक मिलते हैं, उनके शेयरों का जो अनुपात है वो ज्ञात करिए कितना होगा। हमने यहाँ पर कहा कुल मिलाकर कितने लोग हैं हमारे पास में, तीन लोग हैं, एक ए है, एक बी है और एक सी है। Sum of 1900 is divided among A B C such that B get 100 more than A N। ठीक है, पढ़िए, बी को ए से सौ रुपये अधिक मिलते हैं, तो बी को जो है वो ए से कितना मिलता है, तो सौ रुपया अधिक मिलता है। उसके बाद आगे क्या कहा गया है, ठीक है, तो बोला गया बी को ए से सौ रुपये अधिक मिलता है और सी को बी से दो सौ रुपये अधिक मिलता है। सी को जो है यहाँ पर इससे कितना अधिक मिलता है, दो सौ रुपया अधिक मिलता है। आप ये मान के चलिए, तो उनके जो शेयर हैं उसका अनुपात यहाँ पर कितना होगा, यहाँ पर ये बता दीजिए। ठीक है, हमने कहा बहुत बढ़िया बात है भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप यहाँ पर जैसे इसको x मान लीजिए, तो इससे सौ रुपया ज़्यादा ये कितना हो जाएगा, x प्लस हंड्रेड हो जाएगा, और इससे दो सौ रुपया ज़्यादा ये कितना हो जाएगा, x प्लस थ्री हंड्रेड हो जाएगा। क्वेश्चन में कहा गया तीनों का मान हमारा उन्नीस सौ के बराबर में है, तो यदि हम तीनों को जोड़ेंगे तो x x x हमारा कितना हो जाएगा, तो तीन एक्स हो जाएगा, प्लस हमारा कितना हो जाएगा, तो चार सौ हो जाएगा। ये बराबर होगा हमारे किसके, तो बराबर होगा हमारे 1900 के। तो अगर हम बात करेंगे तो बोलेंगे तीन एक्स का जो मान है उन्नीस में से चार निकाल दो तो कितने के बराबर, पंद्रह सौ के बराबर। तो तीन का मान हमारा किसके बराबर में होगा, तो पाँच सौ के। तो x का मान हमारा किसके बराबर में होगा, तो पाँच सौ के। यदि x का मान पाँच सौ के बराबर में होगा तो यहाँ पर a, b और c सबका शेयर का अनुपात देखो तो बोलोगे x का मान अगर पाँच सौ है तो सर इसकी वैल्यू हम कितना लेंगे, तो पाँच सौ लेंगे। पाँच सौ जमा सौ हमारा कितना हो जाएगा, तो छः सौ हो जाएगा। पाँच सौ में तीन सौ जोड़ देंगे कितना हो जाएगा सर, आठ सौ हो जाएगा। और आप यहाँ पर दोनों का Ratio देखो, दो ज़ीरो दो ज़ीरो दो ज़ीरो पाँच छः और आठ हमारा ऑप्शन नंबर ए फॉर आओ कभी हवेली पे। ठीक है, बिल्कुल हमारा सही उत्तर होगा भाई। ठीक है, वीडियो पसंद आते रहे दोस्तों तो फटाफट जो है वो लाइक करते रहेंगे और पंद्रह हज़ार तक लाइक पहुंचा दीजिए फटाफट आप लोग। ठीक है, लाइक करने के लिए कहना ना पड़े और आप लोग लाइक संभाल लीजिए, हम क्वेश्चन संभाल लेते हैं। ठीक है, आ जाओ भाई, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ पर करते हैं। अगला सवाल क्या कहा गया है जरा बोलिए। तो बोला गया सर नौ सौ छत्तीस रुपये को गलती से एक बटे दो, एक बटे तीन और एक बटे चार के बजाय दो, तीन और चार के अनुपात में विभाजित किया गया है, इसमें आर का जो लाभ होगा वो हमारा कितना होगा। ये एक बड़ा प्यारा सवाल है और जीडी में जो ये सवाल पूछा गया है तो अच्छा सवाल पूछा गया है, इसको आपको करके पेपर में जाना चाहिए। ठीक है, इस बात को समझिए। <coughs> जीडी का ये अच्छा सवाल है, आपके परीक्षा में भी ये सवाल पूछा जा सकता है। ठीक है, इस सवाल में क्या कहा गया है कि पैसे को किसी और अनुपात में बांटना था, हमने गलती से किसी और अनुपात में बांट दिया। अब यहाँ पर बांट दिया तो हो सकता है जिसको कम मिल रहा है उसको ज़्यादा मिल गया होगा, हो सकता है जिसको ज़्यादा मिल रहा है उसको कम मिल गया होगा। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर किसका फ़ायदा हुआ है मुझे बताना है और कितने से हुआ है मुझे ये भी बताना है। तो हमने कहा ठीक है, पहले जो Ratio था वो हमारा कितना था, तो एक बटे दो था, उसके बाद में एक बटे तीन था, उसके बाद में यहाँ पर एक बटे चार था। और अब की अगर Ratio की बात करेंगे तो वो दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा और कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। पैसा तो मेरे भाई फिक्स है, पहले भी मुझे नौ सौ छत्तीस रुपये बांटना था और अब भी मुझे यहाँ पर जो है वो नौ सौ छत्तीस रुपये ही बांटना है। ऐसा नहीं है यहाँ पर कि मुझे अब कम पैसे बांटने हैं या मुझे अब ज़्यादा पैसा बांटना है, बिल्कुल भी नहीं। पहले भी नौ सौ छत्तीस बांटते थे, अब भी नौ सौ छत्तीस रुपये बांट रहे हैं। तो हम कैसे करेंगे? तो हम यहाँ पर ये बात बोलेंगे सर देखिए बड़ा ही सिंपल सी कहानी है और कहानी यहाँ पर क्या है, ठीक है। पहली बात तो सर ये Ratio में नहीं है तो आप इसे Ratio में करिए। दो का, तीन का, चार का एलसीएम बारह होता है, तो हर किसी से बारह में मल्टीप्लाई करिए। जब आप बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा छः बन जाएगा, ये हमारा चार बन जाएगा और ये हमारा तीन बन जाएगा। तो इनका जो सम आएगा वो हमारा कितना आएगा, इनका सम हमारा तेरह आएगा और यहाँ पर इसका जो सम है वो हमारा कितना आएगा, नौ आएगा। क्या ये दोनों पैसे बराबर हैं?
बोलिए मिश्रा जी बराबर है नहीं है? लोगों को क्या लगता है, वो ये समझते हैं, बच्चे हमारे प्यारे जो है नादान है, वो ये समझते हैं ये P हो गया, Q हो गया, R हो गया, ठीक है। 936 को विभाजित करना है तो आप यहाँ पर ये समझ लेते हैं कि 936 जो हो जाएगा वो कितने का मान हो जाएगा, 13 का। और उसके बाद में R का लाभ निकालना है तो R को 3 मिलता था, 4 मिल रहा है, एक का मान निकाल देंगे और खोजते फिरेंगे कि हमारा उत्तर कितना होगा। ऐसे नहीं होता है, ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं होता और ऐसी गलती आप भविष्य में नहीं करेंगे, कभी नहीं करेंगे। पहले भी जो पी क्यू आर में पैसे बंटने थे वो भी 936 और अब भी जो पैसे बंटने हैं वो भी 936। तो जब दोनों ये पैसे बराबर हैं तो हम इन्हें अलग अलग क्यों रखें, यानी हम इन्हें क्या करेंगे, तो हम इन्हें बराबर करेंगे। तो अगर हम इन्हें बराबर करेंगे तो बराबर कैसे करेंगे, तो बोलोगे सर यहाँ देखिए 13 वाले को किससे गुना करिए, 9 से, और 9 वाले को किससे गुना करिए, 13 से। तो इसको गुना करने से क्या होगा, वो जो आप मल्टीप्लाई कर रहे हो उसे सब में मल्टीप्लाई करो। तो अगर यहाँ टोटल में मल्टीप्लाई हो रहा है इसका मतलब अलग अलग भी सब में मल्टीप्लाई होगा, यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा और यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा। और अगर तेरह की बात करते हैं तो यहाँ भी तेरह से मल्टीप्लाई होगा, यहाँ भी हमारा तेरह से मल्टीप्लाई होगा और यहाँ भी हमारा तेरह से मल्टीप्लाई होगा। हम क्या करेंगे, हर किसी के अंदर में जो है वो मल्टीप्लाई करेंगे। अब यहाँ देखो तो आप बोलोगे सर ये जो हमारा 936 है ये किसका वैल्यू है, तो टोटल का मान है। टोटल का मतलब कितने का मान है, तो नौ इंटू तेरह का मान है। और हमें जो पता करना है वो किससे पता करना है, आर का लाभ। तो भैया आर को पहले कितना मिलता था, सत्ताईस, और अब आर को कितना मिलता है, तो बावन मिलता है। कितना ज़्यादा मिलता है, तो पच्चीस ज़्यादा मिलता है। कितना ज़्यादा मिलता है, तो पच्चीस ज़्यादा मिलता है। कितना ज़्यादा मिलता है, तो पच्चीस ज़्यादा मिलता है। इस बात के लिए मेरे भाई ध्यान रखिए यहाँ पे, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे तो भैया काटो यहाँ पर एक से कितनी बार में, 104 बार में, और तेरह से कितनी बार में, आठ बार में। पच्चीस का आठ गुना कितना होता है भाई, तो पच्चीस का आठ गुना हमारा दो सौ होता है। कितना होता है, दो सौ। ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। क्या है मेरे भाई, हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। इस बात को हमें ध्यान में लेके चलना है। तो वैल्यू जो है वो हमें बराबर करनी थी, एक ही तरह का पैसा था, हम यहाँ पर बेईमानी नहीं कर सकते थे कि पहले उन्हें हम किसी और Ratio में बांटें और अब हम किसी और Ratio में बांटें, ठीक है। अब देखते हैं आप में से कितने बच्चे इसका उत्तर कर पाते हैं। जल्दी से यहाँ पर इसका उत्तर दीजिए, और जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया है दोस्तों लाइक करते रहें, लाइक करना ना भूलें, ठीक है। अच्छा लग रहा है, मज़ा आ रहा है क्लास में, लेकिन वीडियो को लाइक भी करना है, ठीक है। बताइए क्या कहा गया, 615 सिक्कों में एक रुपया पचास पैसा पच्चीस पैसे के सिक्के शामिल हैं। उनका जो मान है वो क्रमशः तीन, पाँच और सात के अनुपात में है। तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करिए कि सिक्कों की संख्या जो होगी वो हमारी कितनी होगी।
ठीक है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर यहाँ पर एक रुपया हो चुका है और हमारा कितना है, तो पचास पैसे की भी हमारे पास में सिक्के हैं और हमारे पास क्या है, तो पच्चीस पैसे के भी हमारे पास में सिक्के हैं। ठीक है, बोला गया उनका जो मान है, ठीक है, उनका मान क्रमशः इस अनुपात में है, their values are in the ratio. ये बड़ा मेरे भाई जो है विपरीत कहानी है, वैल्यू के बारे में कहा गया है। तो बोला गया नंबर ऑफ फिफ्टी पैसा कॉइन। अब देखो सिक्कों वाले संख्या को, सिक्के वाले सवालों को आप कैसे बनाते हैं। सिक्के वाले जो सवाल होते हैं मेरे भाई, आप यहाँ पर उन्हें कैसे नाप तोल करके बना रहे होते हैं। तो पहली बात यहाँ पर जो है वो सिक्कों की आप एक तरीके से यहाँ पर जो है उनका मान है वो लिखते हैं। उसके बाद में आप उन्हें गुना करते हैं नंबर ऑफ कॉइन के साथ में, तो आपको फाइनली क्या मिलता है, तो, तो फाइनली आपको एक वैल्यू मिल रहा होता है कि भैया कितना रुपया हमारा बना है। तो हमारे पास में कितने कॉइन हैं, तो 615 सिक्के हैं, कुछ एक रुपए के, कुछ पचास पैसे के, कुछ पच्चीस पैसे के। उनकी जो वैल्यू है वो तीन, पाँच और सात में है। यानी जो यहाँ पर नीचे में वैल्यू बनेगा, एक रुपया के कारण अगर तीन रुपया बनेगा तो पचास पैसे के कारण यहाँ पाँच रुपया बनेगा और इसके कारण हमारा कितना बनेगा, तो सात रुपया बनेगा। तो बोला गया पचास पैसों के सिक्कों की संख्या जो होगी वो हमारी कितनी होगी। तो हमने यहाँ पर कहा वाह जी वाह, क्या बात है, बहुत बढ़िया बात है। <clears throat> अब यहाँ पर आप समझो, ठीक है, जैसे मानो मैं आपसे ये बात कहना चाहता हूँ कि आपको ये बात अच्छे तरीके से पता है कि एक रुपये के वैल्यू को या एक रुपया के कॉइन को मेरे भाई उसके नंबर ऑफ कॉइन से गुना कर देंगे तो क्या मिलेगा, तो उसके द्वारा प्राप्त पैसा मिलेगा। जैसे मानो एक रुपया के पाँच सिक्के तो कितना मिलेगा, पाँच रुपया। पचास पैसे के आठ सिक्के तो चार रुपया मिलेगा, पच्चीस पैसे के आठ सिक्के दो रुपया मिलेगा। तो हम यहाँ पर ये कहना चाहते हैं कि आपके पास में ऊपर में ये दिया गया है और नीचे में वैल्यू दी गई है, तो आप उनका Ratio पता कर लो। और किसका Ratio पता कर लो, तो आप यहाँ पर बोलोगे सर हम कॉइन का Ratio पता कर लेंगे। कैसे करेंगे, तो देखो तीन रुपए बनाने हैं, कितने रुपए बनाने हैं मिश्रा जी, तीन रुपए। और किसके सिक्के से, एक रुपया के। कितना सिक्का जरूरत होगा, तीन सिक्के। कैसे पता चला, तो आपने कहा सर ये थ्री को किससे डिवाइड करने से, वन से। तो थ्री को वन से डिवाइड किया तो कितना आ गया, तीन। पाँच रुपया बनाना है पचास पैसे के सिक्के से, कैसे बना पाएंगे, कितने सिक्के, दस सिक्के। कैसे पता चला, पाँच रुपया था और पचास पैसे था, तो पैसे को हम क्या करते हैं, ज़ीरो पॉइंट वन फाइव लिखते हैं, या पैसे को अगर हम चाहें तो हम बोल सकते हैं सर फिफ्टी अपॉन में हंड्रेड। तो ये हमारा काटेगा दो बार में और ये जाके ऊपर मल्टीप्लाई करेगा। या आसान भाषा में यहाँ पर ये भी समझ सकते हो कि भैया हमको पाँच रुपया बनाना है, कितना बनाना है, पाँच रुपया बनाना है और पचास पैसे के सिक्के से बनाना है। पचास पैसे के दो सिक्के मिलते हैं तो एक रुपया बनता है, तो दस सिक्के बनेंगे तो मेरे भाई पाँच रुपया बनेगा। ठीक है, पच्चीस पैसे के सिक्के से सात रुपया बनाना है।
ठीक है, तो सात रुपया बनाना है किसके सिक्के से, पच्चीस पैसे के सिक्कों से। ये तो पैसा है मेरे भाई, इसको रुपया में डिवाइड करो हंड्रेड से भाग करके तो चार आएगा और ये जाके गुना करेगा तो कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। यानी सिक्कों की संख्या की बात करें तो तीन दस और कितना हो जाएगा, अट्ठाईस। इस अनुपात में हमारे पास में क्या है तो सिक्के मौजूद हैं। इस अनुपात में क्या है तो सिक्के मौजूद हैं। आप यहाँ पर ऐसे भी कह सकते हैं सर एक रुपया का एक ही सिक्का लगता है तो थ्री इंटू वन, पचास रुपये के पचास पैसे के दो सिक्के मिलते हैं तो कितना बनाते हैं एक रुपया, तो पाँच इंटू दो। पच्चीस पैसे के चार सिक्के मिलकर बनाते हैं एक रुपया, तो सात इंटू चार हमारा कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। आपने यहाँ पर लिख दिया बढ़िया तरीके से। अब ये देखिए आपके पास में कितने सिक्के हैं तो 615, ये कितने का मान है तो टोटल 28 और 10 38, 38 और 3 हमारा कितना हो जाएगा, 41 का मान है। और हमसे बोला गया है 50 पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो, यानी कितने हैं इनके पास में तो 10 है मेरे भाई। 41 से हम काटेंगे तो एक बार में, और 205 अगर हमारा है तो 15 बार में, तो कुल मिलाकर जो हमारा उत्तर आएगा वो कितना आएगा, 150। कौन सा ऑप्शन है तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है भाई। कौन सा ऑप्शन उत्तर है तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, रेडी रहिएगा आप लोग, प्रैक्टिस सेट आप लोगों का बहुत जल्दी एक से दो दिनों के अंदर में हम करवा देंगे। एक प्रैक्टिस सेट तो कम से कम हम करवाएंगे ही करवाएंगे, ये फिक्स है और वो अगले दो तीन दिनों के अंदर में होगा। ठीक है, तो आप लोग बढ़िया तरीके से अपनी तैयारी जारी रखें, बढ़िया तरीके से अपना रिवीजन जारी रखें। मॉक टेस्ट हर बच्चे को देना है और वो लाइव ही देना है। जो हम प्रैक्टिस सेट करवाएंगे वो आपको लाइव ही देना है, वो बाद में आपको नहीं देखना है। ठीक है, कभी भी लाइव मॉक टेस्ट दिया जाता है, बाद में नहीं देखा जाता मेरे भाई यहाँ पर। ठीक है, आ जाइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पर। तो अगला सवाल देखिए क्या बोला गया है। तो कहा गया है यहाँ पर कि दो संख्याएं तीन और आठ के अनुपात में है, आठ को हर एक संख्या में ऐड किया जाता है तो Ratio हमारा एक और दो का हो जाता है। अगर हम प्रत्येक संख्या में चार घटा दें तो हमारा ये अनुपात किसके बराबर में होगा। हमने कहा वाह भैया वाह। ठीक है, दो संख्याएं हमारी कितनी है तो यहाँ पर तीन और आठ के अनुपात में है, और उसके बाद में बोला गया है यहाँ पर कि प्रत्येक में कितना जोड़ा जाए तो इसमें भी आठ जोड़ा जाएगा और इसमें भी आठ जोड़ा जाएगा, तो ये जो हमारा अनुपात है ये कितना आ जाएगा, एक और दो के अनुपात में आ जाएगा। दोनों में आठ जोड़ा गया तो हमारा ये Ratio हमारा कितने का आएगा तो एक और आठ के अनुपात में। अब बोला गया यदि तुम प्रत्येक संख्या में चार चार घटा देते हो, कितना घटा देते हो मेरे भाई, चार घटा देते हो, और इसमें भी तुम यहाँ पर कितना घटा देते हो, चार घटा देते हो, तो ये जो अनुपात है ये तुम्हारा कितने के बराबर बन जाएगा।
अब देखो मेरे भाई, लोगों की गलती क्या होती है, हम थोड़ा सा आपको संक्षेप रूप से बता रहे हैं कि लोगों की गलती क्या है और क्या नहीं है, ठीक है। फिर मुझे लगता है कि उसके बाद में आप बेहतरीन तरीके से समझ पाएंगे, जान पाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो कई सारे तरीके हैं, अगर आप चाहो यहाँ पर तो मैं बता सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। देखो एक तरीका हो जाता है बेसिक, जो आप लोग अप्लाई करते हो। अप्लाई करते वक्त में आप लोग यहाँ इसको थ्री एक्स बनाओगे, एट एक्स बनाओगे और दुनिया के सौ तरह के मेरे भाई पता नहीं क्या क्या करते हैं, ठीक है। तो ये काम आपको नहीं करना है। जो हम आपको तरीका और शॉर्टकट बता रहे हैं आप वो सीखे। आप यहाँ पर बोलेंगे सर देखो यहाँ पर समझना, आठ से ये कितना आ गया है, दो आ गया है, ठीक है। आप यहाँ पर क्या करेंगे तो बोलेंगे सर देखिए कुछ इसको हम इस प्रकार समझ के चलते हैं और इस प्रकार हम मान के चलते हैं कि ये दो लोगों का उम्र है। क्या है, दो लोगों का उम्र है। आप तीन साल के हैं, मतलब मान लीजिए आपका तीन है और मैडम का उम्र आठ है, माने तीन और आठ के अनुपात में है, ठीक है। उसके बाद में शादी ब्याह हो जाता है, सब बढ़िया, उनके घर वाले भी मान गए, सरकारी नौकरी आपकी थी तो कांस्टेबल आप लग गई यूपी में, और आप भी मान गए यहाँ पे, आप तो आपको तो शुरू से ही पसंद थी वो, चलो कोई बात नहीं, थोड़ा उम्र ज़्यादा था तो एडजस्ट कर लेंगे, पसंद थी, बस ये वाली बात है। तो तीन और आठ के अनुपात में मिश्रा जी और उनकी मैडम का जो है वो Ratio था, ठीक है। शादी के आठ साल के बाद में जब यहाँ पर इन लोगों ने अपना उम्र का Ratio देखा तो पता चला कि मैडम इनकी कितनी हो चुकी है, इनकी उम्र की दोगुनी हो चुकी है, ठीक है। तो उसके बाद में इन लोगों ने सोचा कि यदि हम चार साल पहले गए होते और तब जाकर यहाँ देखा होता, ठीक है, तो चार साल पहले हमारी उम्र जो है वो कितनी होती। मिश्रा जी ने कुछ नहीं देखा, कहते हैं ना वो प्यार अंधा होता है, तो बस यही वाली कहानी थी। आठ साल के बाद जब अचानक से पता चला, अरे बाप रे, ये तो एकदम आधार कार्ड आप मिलाए तो पता चला ये तो डबल उम्र की हैं। कोई बात नहीं, फिर भी प्यार अंधा होता है, सब चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है <clears throat> उम्र का Ratio तीन और आठ का था और कुछ समय के बाद में ये उनके डबल हो गई। लेकिन सबसे बड़ी बात, आज इनका और इनके मैडम के बीच का जो अंतर है और आज से कुछ समय के बाद में जो इनके मैडम और इनके बीच का जो अंतर होगा, वो अंतर क्या रहेगा, हमेशा समान। ये दो संख्याओं में जो गैप है और यहाँ पर जो दो गैप है वो हमेशा क्या रहेगा, सेम रहेगा। क्यों रहेगा मेरे भाई? क्योंकि संख्या जो है वो नहीं बदल रही है, ठीक है, बराबर बराबर जोड़ा जा रहा है। तो यहाँ बोलोगे सर यहाँ गैप कितने का है, पाँच का, और यहाँ जो गैप है वो हमारा कितने का है, एक का है। तो इस गैप को क्या किया जाए, बराबर किया जाए। अब यदि इस गैप को आप बराबर करेंगे तो इसको अगर पाँच है तो इसे भी कितना बनाएंगे, पाँच बनाएंगे। अरे बहुत ज़बरदस्त तरीका आप लोग को बताएंगे, उड़ा के आप लोग फेंक देंगे इस सवाल को, मेरा गारंटी है। तो आप अगर इसको पाँच बनाएंगे तो किससे गुना करेंगे, पाँच से, और यहाँ पर भी किससे गुना होगा, पाँच से, यहाँ पर भी किससे गुना होगा, पाँच से, <clears throat> ठीक है। तो अब आप यहाँ पर क्या बोलेंगे, तो आप यहाँ पर बोलेंगे सर ये पाँच है और ये कितना है हमारा, दस है।
सही मायने में देखो मेरे भाई यहाँ पे, तो बोलोगे सर ये हमारा कितना है, तो सर ये हमारा पाँच है सर। अब ये हमारा कितना है, तो बोलोगे सर ये हमारा पाँच है। फिर से रिपीट करते हैं मेरे भाई, कितना है, तो ये पाँच है, और ये हमारा कितना है, तो बोलोगे सर ये हमारा दस हो चुका है। कितना हो चुका है, तो दस हो चुका है सर। ठीक है, समझिएगा इस बात को लेकर, ये हमारा पाँच है और ये हमारा कितना है, दस है। आप किसी भी एक को देख लो, चाहो तो आप इसको देख लो या चाहो तो आप इसको देख लो। ये आठ था और ये दस हो गया, कितना यूनिट हुआ है मेरे भाई, तो दो यूनिट बढ़ गया है। कितना यूनिट जोड़ा गया है, दो यूनिट। वैसे ही अगर आप यहाँ देखोगे तो ये तीन था और ये पाँच हो गया, तो कितना यूनिट जोड़ा गया, दो यूनिट। तो हम आप लोगों के लिए क्या कहना चाहते हैं, हम आप लोगों के लिए मेरे भाई यहाँ पर ये कहना चाहते हैं कि देखिएगा यहाँ से यहाँ बढ़ने में दो यूनिट लगा और वैल्यू में कितना लगा, तो आठ। अब थोड़ी बुद्धि लगाना, ये तुम्हारा क्या है, तो आठ का आधा है। अगर यहाँ पर आठ का आधा घटाने की बात है तो तुम यहाँ पर दो का मेरे भाई कितना घटाओ, आधा घटाओ, और दो का आधा कितना होता है मिश्रा जी, एक होता है। हम वैल्यू पे नहीं जाएंगे, हम ये नहीं निकालेंगे इनकी उम्र कितनी है, हमको मतलब भी नहीं है कि इनकी उम्र कितनी है। ठीक है, समझ रहे हैं बात को लेकर। यहाँ पे पंडित जी को दक्षिणा से मतलब है ना जी, आपका उम्र उनका उम्र का क्या मतलब है, उनको कोई मतलब ही नहीं है। तो ये बात है, हम ठहरे पंडित जी, मान लीजिए यहाँ पे हमने ये देखा दो यूनिट आठ के बराबर, या आठ जो है वो दो यूनिट के बराबर, तो चार हमारा कितने के बराबर, एक यूनिट के बराबर। ये लोग दस थे, दस में घटा दीजिए तो नौ आ जाएगा, और ये मेरे भाई पाँच था, पाँच में घटा दीजिए तो चार आ जाएगा, चार अनुपात नौ, यही तो हमारा उत्तर होगा। ठीक है, दो संख्याएं तीन और आठ के अनुपात में है, यदि प्रत्येक में आठ आठ जोड़ दिया जाए तो अनुपात एक और दो का हो जाता है, यदि प्रत्येक संख्या में चार चार घटा दिया जाए। अब समझो मेरी बात को लेकर, चार चार यहाँ पर नहीं घटाना है, आपको थोड़ा सा इस बात को ध्यान रखना है, आपको जो चार चार है वो यहाँ नहीं घटाना है। बोला गया कि यदि उनके में चार चार घटा दिया जाए तो चार चार आप यहाँ नहीं घटाओगे, आप जो चार चार घटाओगे वो किस में घटाओगे, यदि इनके में चार चार घटा दिया जाए, वही संख्या है ना, यदि इनके में आठ आठ जोड़ दिया जाए तो ऐसी बन जाती हैं, और यदि इन संख्याओं में चार चार घटा दिया जाए तो हमारी क्या बनेंगे। समझ गए बात को लेकर कि यदि इसी वाली संख्या में मेजर मेन जो है यहाँ पर ये है, ये बीच में बैठेगा, यदि आठ आठ जोड़ दिया जाए तो ये बन जाता है, तो यदि चार चार घटा दिया जाए तो कितना होगा। तो सेम कहानी हम बोलेंगे, हम बोलेंगे सर देखिए आठ के लिए दो यूनिट, तो चार के लिए कितना हो जाएगा, एक यूनिट, तो यानी एक यूनिट क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तीन माइनस एक हमारा हो जाएगा दो, और आठ में से घटाएंगे हो जाएगा सात। दो और सात कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल हमारा सही उत्तर है। ठीक है, आप चाहेंगे मेरे भाई तो हम बेसिक से बता सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन वो बेसिक आपके लिए कहीं पर भी सिलेक्शन में आपके लिए हेल्पफुल नहीं होगा। हम दोबारा से रिपीट कर देते हैं, देखो दोबारा से हम समझा देते हैं मैं यहाँ पर क्या कहना चाहता हूँ। दो संख्याएं हमारे तीन और आठ के अनुपात में हैं।
ठीक है, यदि हम इनके में आठ और आठ जोड़ देते हैं, यदि हम इनके में दोनों में आठ जोड़ देते हैं और इनके में भी आठ जोड़ देते हैं तो इनका अनुपात हमारा एक और दो का हो जाता है। यदि हम इनके में चार और चार घटा दें, इन्हीं संख्याओं में चार और चार घटा दें, तो मेरे भाई यहाँ पर कहानी क्या होगा? जब भी यहाँ पर सेम संख्या जोड़ी जाती है दोनों साइड में, जब भी यहाँ पर दोनों साइड में क्या होता है, सेम संख्या जोड़ा जाता है, तो इनके गैप को क्या करना है, बराबर। यहाँ पर अगर पाँच का गैप है तो यहाँ पर भी जो है एक का गैप है, तो इसको पहले पाँच का बनाओ। पाँच का बनाने के लिए क्या करोगे, तो पाँच का बनाने के लिए इधर भी पाँच से गुना करोगे और मेरे भाई यहाँ पर क्या करोगे, तो बोलोगे गुरुजी इधर भी हम पाँच से गुना करेंगे। हालांकि हमें इससे कोई मतलब नहीं होगा, बट ठीक है गुना कर दिया। अब ज़रा थोड़ा सा यूनिट में और इसमें समझो मतलब यहाँ पर क्या है। तो आप यहाँ पर बोलोगे सर ये देखिए कितना यूनिट था, आठ, और ये बन कितना गया, दस, यानी कितना यूनिट बढ़ा है, तो बोलोगे सर दो यूनिट बढ़ गया है। ठीक है, एक तरफ आप आठ बढ़ाने की बात करते हो और दूसरी तरफ ये कितना बढ़ा है, दो यूनिट। अब आप आठ के जगह चार कम करने की बात कर रहे हो, जस्ट यहाँ पर इसका आधा, तो यहाँ पर इसी का आधा कम होगा, यानी कितना कम होगा, तो एक यूनिट की कमी होगी। ठीक है, तो जैसे इसमें दो यूनिट बढ़ के इतना आया था, इसमें दो बढ़कर इतना आया था, वैसे ही इसमें एक कम होके मेरे भाई दो आ जाएगा और इसमें एक कम होके सात आ जाएगा। दो और सात ऑप्शन होगा। ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, ध्यान रखना है ऐसी बातों का। यहाँ पर तरीके तो हमारे पास कई सारे हैं, लेकिन हमें जो है यहाँ पर बेस्ट अप्रोच लगाना है हमारे पेपर में, जिससे हमारा फायदा हो पाए। ठीक है, आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगले सवाल को हम देखते हैं। अगले सवाल में क्या बोला गया, एक विद्यालय के छात्रों की कुल संख्या 1600 है और लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात इतना है। इस अनुपात को चार तीन करने के लिए विद्यार्थी में कितने और लड़कों को प्रवेश देना चाहिए। यानी यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट 1600 है, Ratio हमारा कितना है, तो बोलेंगे सर ग्यारह अनुपात नौ है। ये हमारा बॉयज है और ये हमारा क्या है, तो गर्ल्स है। बोला गया यहाँ पर कि इसमें, ठीक है, चार तीन बनाने के लिए कितने और लड़कों को प्रवेश देना चाहिए। कुछ लड़कों को हम जोड़ देते हैं और जिसके चलते Ratio हमारा कितने का हो जाता है, तो चार और तीन का हो जाता है। और यहाँ पर जो ये संख्या बोला गया, ये कितना बोला गया, तो ये 1600 के बराबर में कहा गया है। तो बताओ यहाँ पर कि तुम कितना जोड़ रहे हो। मैंने कहा मेरे भाई इस बात को समझो, यहाँ पे आप यहाँ देखिए ज़रा गौर तरीके से, हम किस में ऐड करने की बात कर रहे हैं, तो आप बोलेंगे सर यहाँ पर आप लड़कों की संख्या में ऐड करने की बात कर रहे हो। अगर आप लड़कों की संख्या में ऐड करने की बात कर रहे हो तो लड़कियों की संख्या क्या होगी, बराबर होगी। लड़कियों की संख्या मेरे भाई बदलेगी, पहले जितनी लड़कियां थी उस क्लास में आज भी इतनी लड़कियां, ये कमरा है।
इसमें कुछ लड़कियां भी हैं कुछ लड़के भी हैं, मैंने बाहर से और लड़के बुला लिए, तो क्या इस कमरे में मौजूद जो है लड़कियों की संख्या कभी बदल सकती है? बोलोगे नहीं सर, नहीं बदल सकती है, कभी भी नहीं बदलेगी। तो लड़कियों की संख्या पहले जितनी थी आज भी उतनी ही है, यानी अगर पहले नौ थी तो आज भी कितनी हो जाएगी, तो नौ ही हो जाएगी, यानी दोनों साइड किससे गुना करेंगे, तीन से और तीन से। तो यहाँ पर हम बोलेंगे सर देखिए ये जो सोलह सौ है ये हमारा कितने का मान है, तो बोलेंगे सर सोलह सौ जो है हमारा वो कुल मिलाकर ग्यारह और नौ हमारा बीस का मान है। और हमें पता क्या करना है, तो हमें पता करना है कि हमने कितने लड़के और यहाँ पर घुसा दिए और एंटर करवा दिए और एंट्री दे दी हमने। तो हम बोलेंगे पहले लड़के कितने थे हमारे पास, ग्यारह, अब कितने हो गए, तो बारह। तो ग्यारह से बारह हो गए, यानी कितना ऐड किया हमने, एक ऐड किया है। कितना ऐड किया हमने, तो एक ऐड किया है। तो हम यहाँ बोलेंगे वो एक का मान हमारा कितना है, तो एक का मान हमारा अस्सी है। कौन सा ऑप्शन है, तो option number D for Devsena है। <clears throat> कौन सा ऑप्शन है मेरे भाई, तो option number D for Devsena है। ध्यान रखेंगे आप इस बात का। चलिए यहाँ पे आगे आइए, अगले सवाल को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस हमसे यहाँ पर क्या कहा गया है जरा पढ़िए। क्वेश्चन नंबर बाईस यहाँ पर क्या कहा गया है जरा पढ़िए। क्वेश्चन नंबर बाईस में मेरे भाई यहाँ पर यह बोला गया, पढ़ो इनकम एक्सपेंडिचर वाले क्वेश्चन। बोला गया टीना और शीना के आय जो है वो दो और तीन के अनुपात में है और उनका जो खर्चा है वो तीन और पाँच के अनुपात में है। यदि प्रत्येक हजार रुपये बचाता है तो टीना की हमारी आय कितनी होगी। अब देखिए इस सवाल को आप यहाँ पर तीन मेथड से कर सकते हैं। आप इसे बेसिक से भी कर सकते हैं, आप इसे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से भी कर सकते हैं और आप इसे डिफरेंस मेथड से भी कर सकते हैं। कोई दिक्कत की बात यहाँ पर नहीं है। जो आपको मेन बात समझना है वो यहाँ पर क्या समझना है, वो आपको ये समझना है कि जो इनकम होता है वो बराबर होता है किसके, एक्सपेंडिचर और प्लस हमारा किसके मेरे भाई, तो सेविंग के। जो भी हम कमाते हैं या तो हम उसे खर्च करते हैं, नहीं तो हम उसे बचा लेते हैं। तो अगर इस सवाल में हम बात करें तो टीना और शीना के बारे में कहा गया है, तो पहले हम आपको मेथड नंबर वन बता देते हैं, फिर उसके बाद टू और थ्री भी डिस्कस कर लेंगे। तो यहाँ पर टीना हो गई और कौन हो गया, तो शीना हो गया। तो टीना और शीना के जो आय है वो हमारा कितना है, तो बोलेंगे टू एक्स है, और हमारा कितना है, तो थ्री एक्स है। फिर उसके बाद में कहा गया उनके आय का अनुपात इतना है, ठीक है, यदि प्रत्येक हजार हजार बचाता है, इनके आय में से इनका यहाँ पर सेविंग को घटा दिया जाए। हमेशा इनकम में से उस संख्या को घटाओ जिसकी वैल्यू दी गई है। तो ये इसका इनकम है और इनकम में से आप सेविंग को घटाएंगे तो आपको जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, तो एक्सपेंडिचर मिलेगा। आपको जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, तो एक्सपेंडिचर मिलेगा, खर्चा मिलेगा। और इसी बहाने वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, आप लोग भूल जाते हैं, बार बार रिमाइंड कराना पड़ता है। बताइए।
ठीक है, तो हम यहाँ क्या बोलेंगे, इनकम में से सेविंग हटाओ तो क्या मिलेगा, एक्सपेंडिचर मिलेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो खर्चे का जो अनुपात है वो हमारा कितना है, तो खर्चे का अनुपात तीन अनुपात पाँच है। यानी इस अनुपात में कमा रहे थे, इतना इतना सेव कर लिया और ये इनकी क्या हो गई, तो इनका खर्चा हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई, ज़रा क्रॉस मल्टीप्लाई करना तो बोलोगे पाँच इंटू दो हमारा हो जाएगा टेन एक्स, पाँच इंटू हज़ार हमारा हो जाएगा पाँच हज़ार, तीन इंटू तीन हमारा हो जाएगा नाइन एक्स और यहाँ पर हो जाएगा हमारा तीन हज़ार। ठीक है, अगर हम बात करेंगे तो बोलेंगे दस में से नौ गया तो हमारा एक्स हो जाएगा और पाँच हज़ार में से तीन हज़ार गया तो हमारा दो हज़ार हो जाएगा। एक्स का मान कितना हो जाएगा दो हज़ार। एक्स का मान कितना हो जाएगा तो बोलेंगे सर दो हज़ार। अगर एक्स का मान हमारा दो हज़ार होगा तो टीना की जो हमारी आय है वो हमारी कितनी है, तो बोलेंगे सर जो हमारी टीना की आय है तो वो टीना की आय हमारी कितनी होगी, तो टीना की आय हमारी कितनी होगी सर टू एक्स होगी। टीना की आय हमारी कितनी होगी टू एक्स होगी। तो हम यहाँ पर किसका मान निकालेंगे तो दो इंटू दो हज़ार, यानी कुल मिलाकर जो उत्तर आएगा वो हमारा कितना आएगा चार हज़ार। तो ये हमने आपको बताया बेसिक से कि आप यहाँ पर इस सवाल को किससे समझ सकते हैं, तो बेसिक से समझ सकते हैं। अब यहाँ पर आप इस सवाल का मेथड नंबर टू भी समझिए कि कैसे आप यहाँ पर जो है सेकेंड मेथड से भी बना सकते हैं और फिर उसके बाद कैसे आप यहाँ पर जो है इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से भी बना सकते हैं। सेकेंड मेथड को हम आप लोगों को कल और डिटेल में बताएंगे क्योंकि कल हम आप लोगों को पढ़ाने वाले हैं एज। ठीक है, तो पहले एज आप लोग पढ़ेंगे और उसके बाद में तब आप लोग उसके अंदर में क्या पढ़ेंगे तो पार्टनरशिप। तो सेकेंड मेथड के बारे में आप लोग कल और डिटेल में जानेंगे। <clears throat> ठीक है, अभी तो फिलहाल हम हिंट दे रहे हैं, बाकी कल के बहुत सारे सवालों को देखना आप लोग यहाँ पर उड़ाना सीख जाओगे। जो मेरा एज पढ़ाने का तरीका है ना आप लोग को समझ में आएगा कल ही कि कैसे एज के सवालों को बना बनाते भी हैं। तो मेथड नंबर टू देखो मेरे भाई क्या कहा गया, बोला गया कि ये लोग किस अनुपात में कमा रहे हैं, तो यहाँ पर ये दो और तीन के अनुपात में कमा रहे हैं। ठीक है, और उसके बाद में उनका जो खर्चा है यहाँ पर वो किसके बराबर में है, तीन और पाँच के बराबर में। और जो उनका सेविंग है वो यहाँ पर कितना है, तो टीना और सी का आय का अनुपात इतना है, उनका जो व्यय है वो इस अनुपात में है। प्रत्येक हमारा हज़ार रुपया बचा रहा है और यहाँ पर भी कितना है तो हज़ार रुपया बचा रहा है। यदि मेरे भाई यहाँ पर दोनों में जब भी आप समान संख्या को जोड़ते हैं या समान संख्या को घटाते हैं तो जो ऊपर का गैप होता है और जो नीचे का गैप होता है उसको हमें बराबर करना होता है। उसको हमें क्या करना होता है, बराबर। अगर आप दोनों तरफ समान समान घटा रहे हैं तो, अगर मेरे भाई यहाँ पर आप समान नहीं घटाते, समान आप नहीं जोड़ते, आप सोचिए ना ये आपका इनकम है, उसमें से आपने अपना सेविंग घटाया तो आपको क्या मिला है, एक्सपेंडिचर मिला है। तो आपने इनकम में से इतना घटाया तो ये मिला है, यानी आप समान संख्या को डिक्रीज कर रहे हो। तो समान संख्या को जब भी आप डिक्रीज करोगे या इंक्रीज करोगे तो जो ये गैप होता है इनको बराबर करना होता है। यहाँ पर आप गैप देखिए, यहाँ पर गैप कितने का है तो बोलेंगे एक का है, और यहाँ पर गैप देखिए तो कितने का है, दो का है। तो ये इसको बराबर करो। इसको बराबर करने के लिए क्या करना होगा, <clears throat> अगर ये दो है तो यहाँ पर भी दो से मल्टीप्लाई करना होगा। क्या करना होगा? दो से मल्टीप्लाई। अब ज़रा अगर हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरे भाई क्या हो जाएगा? तो आप यहाँ पर बोलेंगे सर ये हमारा छः है और ये हमारा पाँच है। कमी कितने की हुई है? तो एक की कमी हुई है। कमी कितने की हुई है? तो एक की, यानी ये हज़ार जो है ये कितने का मान है? तो एक का मान है। और हमें पता कितने का करना है? तो टीना का इनकम पता करना है, यानी टीना का इनकम कितना है? तो चार का मान, यानी उत्तर हमारा कितना हो जाएगा? तो बोलेंगे सर चार हज़ार हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन होगा? तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, तो ये हमारा कौन सा मेथड था? तो मेथड नंबर टू यहाँ पर कि जब भी हम संख्याओं में बराबर की डिक्रीमेंट करते हैं या बराबर की इंक्रीमेंट करते हैं तो मेरे भाई यहाँ पर जो है हम क्या करेंगे, यहाँ पर गैप को बराबर करेंगे। अब जो तीसरा मेथड है उसके बताने के पहले आप लोग फटाफट सोलह हज़ार लाइक करो, नहीं तो हम नहीं बताएंगे। दो मेथड हम बता दिए ना, दोनों पसंद आया ना, आप तीसरा बताएंगे। लाइक he नहीं करते हो, भूल जाते हो। अब सोलह हज़ार करो तब बताएंगे, जल्दी से फटाफट। अब सोलह हज़ार करिए तब बताएंगे तीसरा मेथड। चलो चलो करो, जल्दी करो। पंद्रह हज़ार हो गए भाई, सोलह हज़ार लाइक पहुंचाइए जल्दी से, जल्दी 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 पहुंचाइए। पंद्रह हज़ार तीन सौ हो चुके हैं, बहुत शानदार। सात सौ बाकी हैं। फटाफट फटाफट, जितनी जल्दी पहुंचाओगे उतनी जल्दी तीसरा मेथड बताएंगे। बहुत शानदार, चार सौ हो चुके हैं, छह सौ और, जल्दी जल्दी जल्दी। मतलब यार इतना दम नहीं है, बताओ जल्दी से, अब तक कर दिए होते बताओ। यूपी की जनसंख्या इतनी है और लाइक इतने धीरे धीरे आ रही है, फिर सवाल खड़ा कर देता है यार, बताओ। बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क हो जाता है आप लोगों के ऊपर में। आप लोग तो ये बोलते सर सोलह बोले सत्रह करके दिखाते हैं, बताइए। जल्दी करो भाई, जल्दी जल्दी जल्दी, सोलह हजार फटाफट। आह <clears throat> बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया हो चुका है। चार सौ की और टारगेट है भाई, जल्दी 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 पहुंचाते चलिए।
बहुत शानदार, बहुत शानदार। तीन सौ और बचे हुए हैं, जल्दी शेयर करके लाइक करवाओ लोगों से फिर। <laughs> तीसरा मेथड बहुत प्यारा मेथड है और यकीन मानो मज़ा आ जाएगा तीसरे मेथड के बाद से। पहला हम आपको समझा दिए बेसिक, दूसरा हम आपको समझा दिए यहाँ पर डिफरेंस मेथड, और तीसरा जो है वो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड है, वो आप उसको हर जगह पर अप्लाई कर पाओगे। ठीक है, जहाँ पर ये डिफरेंस समान हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हर जगह पर अप्लाई होगा। तीन सौ और बचे हुए हैं लाइक, फटाफट करिए ताकि सोलह हज़ार पहुँचे और हम यहाँ पर तीसरा मेथड पर हम भी पहुँचे। जल्दी से फटाफट, पंद्रह हज़ार सात सौ पार हो चुका है भैया, तीन सौ और बचा हुआ है, ढाई सौ और, फटाफट फटाफट। <laughs> चलो आ जाएगा। अब यहाँ देख लो तीसरा मेथड हमारा क्या कहता है। बहुत बहुत धन्यवाद भाई, पहुंचा दिया आप लोगों ने, <clears throat> पहुंचा ही दिया लगभग। आ जाइए, तो तीसरे मेथड के बारे में हम लोग जानते हैं। तीसरा मेथड क्या कहता है, जब भी यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसी कहानी हो कि एक Ratio आपको दिया गया हो और उसके बाद में यहाँ पर जो है थोड़ा बहुत कम करने के बाद में एक और Ratio आपको दे दे, तो वैसी स्थिति में मेरे भाई आप सवालों को कैसे हल करेंगे। आप यहाँ पर बोलेंगे गुरुजी देखिए यहाँ पर जो हमारा बात है वो कैसे है, तो बोला गया सर Ratio हमारा दो तीन का है, शुरू वाला Ratio लिख दीजिए और फिर उसके बाद में यहाँ पर बाद वाला Ratio लिख दीजिए और फिर उसके बाद में यहाँ पर वैल्यू लिख दीजिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप यहाँ पर वैल्यू लिख दीजिए, हज़ार हज़ार की कमी है तो लिख दीजिए, बाद में ये माइनस और माइनस हमारा कट जाएगा। आपको जो अप्लाई करना है वो इसके अंदर में अप्लाई करना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। क्या अप्लाई करना है, तो बोलेंगे सर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड कैसे काम करता है, ऐसे काम करेगा। बोलेंगे सर देखो तीन इंटू तीन नौ और पाँच इंटू दो दस, तो मिश्रा जी दस में से नौ गया तो कितना आएगा, एक यूनिट। तो आप यहाँ पर बोलेंगे सर ये हमारा कितना हो जाएगा, तो एक यूनिट हो जाएगा। और ये एक यूनिट हमारा किसके बराबर है, तो हज़ार इंटू तीन तीन हज़ार, हज़ार इंटू पाँच पाँच हज़ार, तो पाँच हज़ार में से तीन हज़ार घटाइए कितना आएगा, दो हज़ार। तो बोलेंगे सर ये एक यूनिट हमारा किसके बराबर में है, तो एक यूनिट हमारा दो हज़ार के बराबर में है। तो क्वेश्चन में ये बोला गया था ये जो टीना है और ये शीना है, तो ये टीना का वैल्यू कितना होगा, यानी कितने का मान पूछा गया है, दो का। तो एक का मान दो हज़ार, तो दो यूनिट का मान कितना होगा, इसका डबल, यानी कितना बोलेंगे चार हज़ार। ऑप्शन नंबर ए आंसर होगा। तो कहा था ना कि सोलह हज़ार पहुंचा दीजिए और उसके बाद में देखिए कितना ज़बरदस्त तरीका हम आपको बताते हैं। आप लोगों ने एक तरफ सोलह हज़ार पहुंचाया और एक तरफ हमने जो है यहाँ पर ज़बरदस्त तरीका भी बता दिया।
ठीक है, कि जो शुरू का Ratio होता है वो लिखो, जो बाद का Ratio होता है वो लिखो, जितने की कमी आई वो लिखो, इनका क्रॉस का डिफरेंस, इनका क्रॉस का डिफरेंस बराबर करो, यूनिट में और पैसे में एक संबंध स्थापित होगा, एक रिलेशन स्थापित होगा और उसे आप यहाँ पर डेवलप करके आगे सवाल बना पाएंगे। हम चाहते हैं कि आप ये और सीखें, तो इसके ऊपर में हमने एक और क्वेश्चन डाला है। ये देखिए जीडी का एक प्यारा सा सवाल 6 फरवरी 2023 का पूछा गया सवाल है। जल्दी से यहाँ पर इसका उत्तर दीजिए। बोला गया है ए और बी के बीच का जो वेतन का अनुपात है वो 4 और 5 है और उनके जो खर्चे का अनुपात है वो 5 और 6 है। दोनों क्रमशः दो दो सौ रुपये और तीन सौ रुपये बचाते हैं तो वेतन कितना होगा। मैंने कहा था शुरू का Ratio यहाँ पर लिख दो, ये मत देखना कि एक्सपेंस की वैल्यू दी गई है, सेविंग का वैल्यू दिया गया है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो फर्क पड़ता है वो क्या पड़ता है सर, हम शुरू का अनुपात लिख देंगे, उसके बाद में हम बाद का अनुपात लिख देंगे और उसके बाद में हम वैल्यू देखेंगे। वैल्यू हमारी कितनी है तो बोला गया है 200 और हमारा कितना है तो 300। 200 और कितना मेरे भाई यहाँ पर 300, 200 और कितना हमारा 300, ठीक है। अब बोला गया यहाँ पर ए की सैलरी कितनी होगी। हमने कहा सर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ये 24 और ये 25 है, 25 में से 24 घटा दो कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर एक यूनिट। कितना हो जाएगा एक यूनिट, तीन इंटू पाँच पंद्रह सौ और छः इंटू दो बारह सौ, पंद्रह सौ में से बारह सौ गया तो कितना हो जाएगा तीन सौ। तो एक यूनिट का मान कितना तीन सौ, एक यूनिट का मान कितना तीन सौ। फिर से रिपीट करता हूँ, एक यूनिट का मान कितना तीन सौ। तो सवाल में हमसे क्या बोला गया है, ए का वेतन, ए का वेतन मतलब कितना चार यूनिट, तो चार यूनिट का मतलब इसका चार गुना, तो तीन सौ का चार गुना कितना हो जाएगा बारह सौ। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी का होना प्यार है। ठीक है, सूरज कुमार गुप्ता, लो भैया तुम्हारा नाम पढ़ लिया हमने, खुश हो जाओ। ठीक है, आ जाओ। तो यहाँ तक जो सवाल थे आपके क्वेश्चन नंबर तेईस तक, यहाँ तक आपके Ratio के हमने जो है लगभग हर एक टाइप को कवर किया है, जहाँ से आपकी परीक्षा में सवाल बन सकते हैं। अब जो मेरे भाई कवर करने वाले हैं वो हम आप लोगों के लिए करने वाले हैं Proportion. क्या कवर होगा आपके लिए, तो समानुपात। अब बड़े ध्यान से कुर्सी की पेटी बांध लीजिएगा आप लोग, क्योंकि अगले 25 मिनट के अंदर में Proportion जो है आप लोगों के लिए ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, समानुपात मेरे भाई यहाँ पर Proportion, थोड़ी सी कुछ बातें हैं जो हम आपको बताएंगे, तो मेरी बातों को बहुत ध्यान से समझिएगा आप लोग। ठीक है, यहाँ पर समझिएगा। अब जितना महत्वपूर्ण आपके लिए Ratio है उतना ही महत्वपूर्ण आपके लिए Proportion भी है। बट Proportion के साथ में प्रॉब्लम क्या है कि इसका जिक्र हर किताब में नहीं दिया गया है, ना ही इसको हर कोई पढ़ा पाता है, पढ़ाता भी है तो इसके सारे टाइप नहीं बताते हैं। अब प्रॉब्लम क्या आती है, आप पढ़कर गए कुछ और और परीक्षा में गया क्या कुछ और, तो आपका पढ़ना और ना पढ़ना पूरा मेरे भाई बराबर हो जाता है।
तो ऐसी स्थिति हम आपके सामने नहीं आने देंगे, इसीलिए पहले हम Proportion पढ़ाएंगे। पहले हम 10 मिनट 15 मिनट आप लोगों को जो है उसकी थ्योरी कवर करवाएंगे और तब उसके बाद में आप लगातार तरीके से सवालों को बना पाएंगे। दिखाइए शीट दिखाइए। तब उसके बाद में जिस तरीके से आपको ये प्रिंटेबल पीडीएफ आपको मिला हुआ है, ये जो शीट मिली हुई है आपको, उसके बाद में आप यहाँ पर सभी सवालों को कर पाएंगे। तो जो आज की शीट आप लोगों को मिलेगी उसमें जो क्वेश्चन होगा आपको, क्वेश्चन नंबर 25, ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 24 से मेरे भाई यहाँ पर जो है 24 हो गया बिल्कुल। तो 24 से ही आ, ये क्या है, 24 दो बार आ गया ना हमारा, कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर 24 से ही जो है आप लोगों का Proportion स्टार्ट हो गया है और क्वेश्चन नंबर 24 से ही आपको Proportion पूरा का पूरा तरीके से मिलेगा। तो हम यहाँ पर जो है जितने भी टाइप होते हैं, वैरायटी होते हैं, सारा कवर कराएंगे। अच्छे से बस मेरी बातों को सुनिएगा और समझिएगा। जैसे 24 नंबर सवाल आपका ये है, ठीक है, बस फोकस रखिए अगले ज़्यादा नहीं, अगले मतलब 20-25 मिनट तक, और उसके बाद में जो है आप लोग बहुत ही बढ़िया तरीके से सारी बातें सीख पाएंगे। <coughs> 24 ही आया है भाई यहाँ पर, ये तो गड़बड़ है, कोई बात नहीं, 25 नंबर सवाल हम अपने तरफ से करवा देते हैं, ठीक है। हम आप लोगों के लिए पहले सारे क्वेश्चंस एक बार अरेंज कर देते हैं, ठीक है, और तब उसके बाद में जो है आप लोगों के लिए बताना काफ़ी मेरे लिए जो है बेनिफिशियल हो जाएगा। तो ये हमारा 28 हो गया, उसके बाद में यहाँ पर ये हमारा 29 हो गया। मुझे एक बार सभी सवाल लगा लेने दीजिए आप लोग, ठीक है, और ये हमारा 30 हो गया भाई। <clears throat> आ जाओ। तो अब यहाँ पर जो है आ, सारा करवाएंगे, टेंशन मत लो। तो सबसे पहले यहाँ पर Proportion की कहानी होती क्या है, ये जो समानुपात है जो आप पढ़ रहे हैं, तो समानुपात का जो शाब्दिक अर्थ होता है, जो इसका मतलब होता है, इसका मतलब क्या होता है। तो देखिए, जब भी आप किसी भी दो तरह के Ratio को यानी दो तरह के अनुपात को बराबर कर देते हैं तो उसे हम समानुपात बोलते हैं। जैसे मानो ए अपॉन बी नाम का कोई Ratio है मेरे भाई, क्या है तो बोलेंगे सर ए अपॉन बी नाम का कोई भी एक Ratio है, और ये ए अपॉन बी के Ratio को हमने बराबर किया है सी अपॉन डी के Ratio के साथ में।
ठीक है। अगर हम इसे लिखने की बात करें, व्यक्त करने की बात करें, तो ए अपॉन बी को हम बोलेंगे A ratio B, C upon D को बोलेंगे सी Ratio डी, और हमने यहाँ पर क्या किया, इन्हें बराबर किया है, तो इसी को हम बोलते हैं Proportion, यानी समान अनुपात। जिस अनुपात में ये दोनों हैं उसी अनुपात में ये दोनों होंगे। अगर यहाँ पर नीचे वाला डबल है, जैसे 10 है तो 10 का डबल 20 है, तो अगर ये 15 है तो 15 का डबल कितना होगा, 30 होगा। Proportion का जो सिंबल होता है वो ये हमारा डबल डॉट होता है, और इसी को हम क्या बोलते हैं, तो मेरे भाई Proportion बोलते हैं। क्या बोलते हैं, तो Proportion बोलते हैं। थोड़ा जरा बढ़िया तरीके से समझिएगा जब सभी सवालों को हम आपको कराएंगे तो। तो सबसे पहले यहाँ पर पहला सवाल है, आप यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में आपके सामने यहाँ पर 24 नंबर में क्या कहा गया है, ज़रा पढ़िए। तो 24 नंबर में आपको ये बोला गया है <clears throat> जो ऑलरेडी यूपी कांस्टेबल में आया है, एक्स Ratio 16 और तिरसठ Ratio 36 है, तो एक्स का मान कितना होगा। तो आप यहाँ पर बोलेंगे सर जो एक्स अपॉन सोलह की वैल्यू होगी वो बराबर होगी किसके, तो तिरसठ अपॉन किसके सर, तो छत्तीस के यहाँ पर इसके। तो नौ से हम काटेंगे सात बार में, और नौ से काटेंगे कितनी बार में, तो चार बार में। और उसके बाद में अगर आप यहाँ देखोगे सर ये चार का कितना गुना है, चार गुना, तो यहाँ सात का कितना गुना होगा, चार गुना कितना, अट्ठाईस हमारा उत्तर होगा। और अगर यदि आपको ऐसे कम समझ में आएगा तो आप यहाँ पर चार से इसे चार बार में काट सकते हैं, और ये चार जाकर वहाँ गुना कर देगा, तो x का मान कितना आ जाएगा, अट्ठाईस आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन नंबर जो सी है, कहो ना प्यार है, ये हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो यानी जो दो संख्याओं का हमारा अनुपात यहाँ पर आया है, ठीक है, जो यहाँ पर इनका Ratio आया है वो यहाँ पर इन दो संख्याओं के Ratio के बराबर है। पच्चीस नंबर सवाल मिसिंग है, तो <clears throat> पच्चीस नंबर सवाल हम आपको करवा देते हैं। पच्चीस नंबर सवाल हमारे पास में है, आपके पास भी जब शीट होगी आपको भी जब मिलेगी यहाँ पे, तो आप यहाँ पर देख लेंगे। सवाल पढ़िए मेरे भाई क्या कहा गया। पच्चीस नंबर सवाल क्या है, थोड़ा सा हेर फेर है। तो मेरे भाई एक जो सवाल है वो ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, और वो यहाँ पर ये वाला सवाल ये ट्वेंटी फोर है। आप लोगों को जब शीट मिलेगी ना तो ये वाला क्वेश्चन आपको ट्वेंटी फोर में देखने को मिलेगा, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए कुछ बातें यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको परेशानी ना हो। ये ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है और ये आप लोगों के शीट में दिया गया है। जब आप इसे हल करेंगे तो तरीके से आपको मेरे भाई मिल जाएगा। इस सवाल का आपको क्या करना है, तो इस सवाल का आपको उत्तर देना है। क्लास के बाद हम टेलीग्राम पर ये जो पीडीएफ है ये हम अपलोड करवा देंगे, तो आप लोग उसके लिए परेशान मत होना कि सर हमें ये पीडीएफ कहाँ से मिलेगा और कहाँ से नहीं मिलेगा। आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्लास के बाद में आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी।
तो ये एक 24 नंबर सवाल है और ये 24 नंबर सवाल का जो है हम देखेंगे कितने बच्चे इसका उत्तर कर पाएंगे। तो इसका आंसर आप लोगों को क्या करना है, कमेंट बॉक्स में करना है, क्योंकि अभी तक मैंने एक भी सवाल आप लोगों को खुद से बनाने के लिए नहीं दिया है। तो ये सवाल हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी बच्चे जो हैं इसको बनाएंगे और इसका उत्तर देंगे। और ये समझ लीजिए कि जिसने इसका उत्तर दे दिया तो उसको पूरा बढ़िया तरीके से Ratio का ज्ञान हो गया। ठीक है, तो ये आपके शीट में 24 नंबर पर है और उसके बाद में यहाँ पर ये आपके शीट में कितने नंबर पे है, तो 25 नंबर पे है। तो इसकी भी नंबरिंग थोड़ा सुधार लीजिए। ये हमारा जो है ये <clears throat> 25 number पे है। पता नहीं आज हमारे टाइपिस्ट भाई साहब से इतना ब्लंडर कैसे हुआ है, एक तरफ सही दूसरा तरफ गलत। तो ये हमारा 25 नंबर सवाल है जो कि आपको शीट में मिलेगा। और अब हम आपको 26 नंबर सवाल दे रहे हैं। तो 26 नंबर सवाल ज़रा आप लोग देखिए। 26 नंबर सवाल में आपको यहाँ पर ये बोला गया है, ठीक है, कि यदि यहाँ पर, ठीक है, इफ़ मैं इंग्लिश में ही लिख देता हूँ या ऐसे भी आप समझ लीजिए, क्वेश्चन में हमसे मेरे भाई बोला गया है x और 4 का Ratio जो है, x और किसका Ratio है, 4 का, वो डबल डॉट हमारे बराबर है और किसके बराबर है, तो y अपॉन फाइव के बराबर में है। तो एग्जामिनर ने जो क्वेश्चन बोला है वो हमारा x और y का Ratio बोला है कि x और y का Ratio कितना होगा। आपके पेपर में 4 ऑप्शन दिए तो गए हैं, लेकिन हम आपको कोई भी ऑप्शन नहीं देंगे। और ये यूपी कांस्टेबल 2018 में ये सवाल हमसे पूछा गया है। तो आप बताइए, यहाँ पर आप बोलेंगे सर हम लोग पढ़ रहे हैं Proportion, और Proportion का मतलब क्या होता है, समान अनुपात। समान अनुपात का मतलब क्या होता है, जो x बट्टे में 4 होगा वो बराबर होगा हमारे y बट्टे में किसके, तो 5 के। तो आप एक काम करिए, x को यहीं पर रखिए, वो y को लेकर आइए नीचे। ठीक है, यहाँ पर क्या करेंगे, तो y को मेरे भाई लेकर आएंगे नीचे। तो अगर आप उस y को यहाँ नीचे लेकर आओगे तो ये आपका 4 चला जाएगा ऊपर, और यहाँ पर कितना उत्तर होगा, तो x अपॉन वाई का जो Ratio होगा वो फोर अपॉन फाइव हो जाएगा। फाइव अपॉन फोर काफ़ी लोग बता रहे हैं, फाइव अपॉन फोर आप उत्तर कैसे दे सकते हैं मेरे भाई, फोर अपॉन फाइव होगा ना। ये गलती मत करिए, देखिए इतने में ही आप लोगों से गलती हो जा रही है, कैसे काम चलेगा ये बताइए, बिल्कुल भी काम नहीं चलने वाला है। गलती नहीं करनी है दोस्तों, यही बात हम आपको समझा रहे हैं। ठीक है, आ जाइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ पर करते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए क्या कहा गया। क्वेश्चन नंबर 27 बोला गया है मीन Proportion कितना होगा। क्वेश्चन नंबर 28 बोला गया है फोर्थ Proportion यहाँ पे, और इसका फोर्थ Proportion की वैल्यू कितनी होगी, और <clears throat> यहाँ पर थर्ड Proportion है। चलो अब थोड़ा सा हम, जैसे हमने आपसे कहा था कि हम Proportion की पूरी थ्योरी आपको पढ़ाएंगे, तो Proportion की पूरी थ्योरी के बारे में समझिए। दो तरह के केस बनते हैं और अगर ये दो तरह का केस आपने समझ लिया तो यूँ समझ लीजिए यहाँ पर कि आपको सब कुछ जो है काफ़ी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर केस नंबर वन सबसे पहले समझिएगा। केस नंबर वन में यहाँ पर क्या कहा जाता है, केस नंबर वन में ये कहा जाता है कि जब हमारे पास में तीन संख्या गिवन हो।
जब हमारे पास में तीन नंबर्स यहाँ पर गिवन हो और चौथे नंबर के बारे में मेरे भाई बोले कि यहाँ पर चौथा नंबर हमारा कितना होगा, थ्री नंबर्स आर गिवन, और हमेशा यहाँ पर बोले कि फोर्थ नंबर जो होगा वो यहाँ पर हमारा कितना होगा, तो उस केस में आप इसको कैसे अप्लाई करोगे, कैसे बनाओगे। यानी यहाँ पर बोलोगे सर देखिए जब भी यहाँ पर चार संख्याओं का केस बनता है तो चार संख्याओं के केस में हम यहाँ पर ए Ratio बी और यहाँ सी Ratio डी लिखते हैं। इसमें क्या होता है सर, यहाँ पर एक एक शब्द के अपने अपने मायने होते हैं। हम यहाँ पर इसे क्या बोलते हैं, तो इसे हम बोलते हैं सर ये हमारा फर्स्ट Proportion है, इसे हम यहाँ पर बोलते हैं ये सेकंड पर है तो ये सेकंड Proportion है, इसे हम यहाँ पर ये बोलते हैं सर ये हमारा थर्ड Proportion है, और इसे हम यहाँ पर ये बोलते हैं ये हमारा फोर्थ Proportion है। इस बात को ध्यान दीजिए, ठीक है। हम आपको चार एग्जाम्पल देंगे और चारों के माध्यम से आपको बढ़िया तरीके से क्लियर हो जाएगा। यानी एग्जामिनर मेरे भाई तीन वैल्यू देकर तुमसे क्या पूछ लेगा, तो तीन वैल्यू देकर मेरे भाई यहाँ पर कोई भी चौथे का मान पूछ सकता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब इसमें क्वेश्चन कैसे होगा, तो जैसे पहले क्वेश्चन नंबर वन हम आपको दिए, हमने कहा यार दो है, तीन है और चार है, तो इसका यहाँ पर फर्स्ट Proportion मुझे बता दो कितना होगा। ये सवाल नंबर एक है। सवाल नंबर दो मेरे भाई सेम है कि यहाँ पर दो है, तीन है और चार है, तो यहाँ पर उसका सेकंड Proportion हमारा कितना होगा हमें बता दो। सवाल नंबर तीन मेरे भाई यहाँ पर क्या है, सेम सवाल हमारा दो है, तीन है और चार है, तो हमें बता दो थर्ड Proportion जो होगा वो कितना होगा। और अगला सवाल मेरे भाई यहाँ पर क्या है, सेम उसी तरीके से यहाँ पे दो है और तीन है और यहाँ चार है, तो मेरे भाई फोर्थ Proportion जो होगा वो हमारा कितना होगा। यानी कोई भी तीन संख्या देके, कोई भी तीन संख्या देके यहाँ पर एक का मान, दूसरे का मान, तीसरे का मान, चौथे का मान पूछ सकता है। आप यहाँ पर बोलोगे सर देखिए जीवन में हमने इससे आसान कुछ भी नहीं सीखा था। आप यहाँ पर बोलेंगे सर ये देखो ये फर्स्ट Proportion है, ये सेकंड Proportion है, ये सी थर्ड होता है और ये फोर्थ होता है। किसका मान पूछा गया फर्स्ट का, तो फर्स्ट के जगह पे देखो यहाँ पे ये कुल मिलाकर हमारे पास में दोस्तों चार खंड है। जिसका मान पूछा जाता है वो एक्स बन जाता है, जिसका मान पूछा जाता है वो एक्स बन जाता है, और बाकी संख्याएं जो हैं वो उसी ऑर्डर में आके यहाँ पर लिख दी जाती हैं। जैसे यहाँ पर दो, तीन और चार है, जैसे बेचारे आए हैं चुपचाप आकर यहाँ पर अपना स्थान ले लेंगे, विराजमान हो जाएंगे। तो यहाँ पर फाइनली आप बोलेंगे सर एक्स बटे दो बराबर हो जाएगा तीन बटे किसके, तीन बटे चार के। तो अगर हम यहाँ पर हल करेंगे तो दो से हमारा दो कट जाएगा, तो एक्स का मान हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलेंगे सर तीन बटे दो। यानी प्रथम समानुपात जो होगा यहाँ पर वो हमारा कितना होगा, तो प्रथम समानुपात जो होगा वो हमारा तीन बटे दो के बराबर होगा। प्रथम समानुपात हमारा किसके बराबर में होगा, तो बोलेंगे गुरुजी तीन बटे दो के बराबर होगा। कोई दिक्कत की बात यहाँ पर है, कोई परेशानी की बात है यहाँ पर है तो बताइए।
ठीक है, अब जल्दी से मुझे इसी आधार पर आप लोग जो है यहाँ पर सेकंड वाला समानुपात भी बता दीजिए कि सेकंड वाला समानुपात हमारा कितना होगा, और फिर उसके बाद में यहाँ पर जो है थर्ड वाला समानुपात भी कितना होगा। तो यहाँ पर जैसे मानिए सेकंड वाले में आप क्या बोलेंगे, सर देखिए यहाँ पर चार संख्या हो गई, तीन दी है, चौथा पूछा है, तो चार संख्या वाले केस में हम यहाँ पर ए बी सी डी लिखते हैं। ठीक है, हमसे बोला गया सेकंड, तो यहाँ पर देखिए चार संख्याओं का पूरा तालमेल है, इसमें हमें क्या पता करना है, सेकंड। तो हम सेकंड को x मान लेंगे, क्या मान लेंगे मेरे भाई, सेकंड को x मान लेंगे, और बाकी लोगों को एज इट इज़ लिखेंगे, जैसे दो है, तीन है और सात है। तो यहाँ पर क्या बोलेंगे, दो बट्टे में x बराबर हो जाएगा किसके, तीन बट्टे में सात के, तो सात इंटू दो हमारा चौदह हो जाएगा, बट्टे में हमारा तीन आ जाएगा, और ये हमारा मान होगा किसका, ये हमारा मान होगा x का, ये हमारा मान होगा मेरे भाई किसका, तो ये हमारा मान होगा x का। तो ये बात हमें समझने की आवश्यकता है कि इसका जो सही उत्तर आएगा वो हमारा कितना आएगा, तो चौदह बटे तीन। बहुत लोग गलती कर देते हैं, बातों को नहीं समझ पाते हैं। बस मेरा आपसे इतना कहना है सरकार कि जो दिया गया, देखो जो पूछा गया उसको एक्स मान लो, और बाकी लोग, अच्छा दो तीन सात था क्या, चलो इसको दो तीन सात कर लेना, मैंने सात पर बना दिया, दो तीन सात कर लेना आप लोग यहाँ पे। ठीक है, दो हो गया पहला, तीन हो गया और फिर सात हो गया, इसको हमने लेकर ऐसे यहाँ पर बना लिया है। ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ आ जाइए। <clears throat> अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इस वाले का, मुझे इसका उत्तर जल्दी से दे दीजिए कमेंट बॉक्स में कितना होगा, दो तीन और चार में। आप बोलेंगे सर सेम उसी तरीके से यहाँ पर ए बी सी डी हमारा लिखना है और ए बी सी डी में समझना है यहाँ पर कि सर ये हमारा पहला है, ये हमारा दूसरा है, ये हमारा तीसरा है और ये चौथा है। जो पूछा गया उसको एक्स मानेंगे और बाकी संख्याओं को वैसे ही लिखेंगे, दो है तो दो, तीन है तो तीन, चार है तो चार। यहाँ पर क्या होगा, दो बट्टे में तीन बराबर हो जाएगा हमारा x बट्टे में कितने, चार के, चार से दो करेंगे तो आठ बटे तीन जो आएगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर आएगा। आठ बटे तीन हमारा क्या आएगा, तो बिल्कुल सही उत्तर आएगा यहाँ पे। समझ गए मिश्रा जी, जल्दी से चौथा Proportion का उत्तर दीजिए, तो देख लीजिए उनकी कसम है, उत्तर दे देना एकदम, सोच लीजिए, नहीं तो करवा चौथ अगली बार वो नहीं रखेंगे अगर कसम तोड़े आप उनका तो। जल्दी से बताइए भाई आप लोग फोर्थ Proportion का उत्तर कितना होगा। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, वाह भाई वाह। ठीक है, कितना होगा उत्तर यहाँ पे, तो बोलोगे सर देखिए इतना आसान, फोर्थ Proportion का मतलब देखिए चार संख्या हमें लिखना है, ए लिखना है, बी लिखना है, सी लिखना है और कितना लिखना है, डी। ये पहला है, दूसरा है, तीसरा है और चौथा है। कितना आएगा, बहुत शानदार, क्या बात है, करवा चौथ की इज्जत रखी आपने, हैं।
आइए, तो फोर्थ Proportion का अगर हम बात करेंगे तो एक्स हो जाएगा और बाकी लोगों को हम एज इट इज़ उठा के यहाँ पे लिख देंगे। देखिए अब आप लोग सॉल्व किए होंगे, हम सॉल्व ही नहीं करते हैं। हम यहाँ पर आपको ऐसे भी बता सकते हैं, दो का डबल चार है, तीन का डबल छः होगा, उत्तर हमारा हो गया, काम खत्म। ऐसे भी कर लो भाई, क्या फ़र्क पड़ता है, कर तो सकते हैं ना, नहीं कर सकते हैं बताओ। दो का डबल चार, तीन का डबल छः, बस बात खत्म। बाकी आपको सॉल्व करना है तो Ratio लगा के सॉल्व कर लीजिए। तो जल्दी से मुझे यहाँ पर इसका उत्तर दे दो और यहाँ पर हम आपको कुछ सवाल पूछेंगे, हमें उसका उत्तर चाहिए भैया, हमें उसका उत्तर चाहिए। तो सबसे पहले हम सवाल नंबर तीस के साथ में ही शुरुआत करते हैं और तीस के साथ में यहाँ पर आपसे जो है गौर तरीके से देखिए, तीन संख्या दी गई है, चौथा अनुपात पूछा है और ये बोला गया है Delhi police head constable A W, ठीक है, <coughs> दो हज़ार बाईस का मान है। बताइए कितना होगा। आप बोलेंगे सर यहाँ पर जो बोला गया फोर्थ Proportion, तो ये पहला हो गया, दूसरा हो गया, फिर तीसरा हो गया और फिर चौथा हो गया। फोर्थ Proportion पता करना उसको क्या मान लिया और बाकी लोगों को क्या लिख दिया जो दिया गया है, X Y square, X Y square और यहाँ पर एक्स वाई, ठीक है। तो अब मेरे भाई देखो काफ़ी सारे तरीकों से आप यहाँ पर उत्तर दे सकते हो। सही मायने में यहाँ पर देखोगे तो इसको इसके साथ में कंपेयर करो तो इसको y से डिवाइड करने पर ये आ गया है, तो इसको भी y से डिवाइड करने पर क्या आ जाएगा। इसमें y का डिवाइड करोगे तो उत्तर कितना होगा, एक्स स्क्वायर। और बाकी अगर ये डिवीजन समझ में नहीं आया तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि सर यहाँ पर ये X Y square divided by X square Y बराबर होगा एक्स वाई अपॉन कितने के, तो के के हमारा, ठीक है। आप यहाँ पर देखेंगे तो बोलेंगे सर y से एक ख़त्म और y से हमारा दूसरा ख़त्म, x से हमारा ये ख़त्म, तो कुल मिलाकर k की वैल्यू कितनी आ गई, तो k की वैल्यू एक्स स्क्वायर आ गई। तो दोनों में किसी भी तरीके से मेरे भाई आप समझ सकते थे, आप ऐसे समझ सकते थे कि इसको y से भाग करने पर ये आया तो इसको y से भाग करने पर ये आएगा, ठीक है। अब आ जाओ, एक ही सवाल के अंदर में हमने दो सवाल मिक्स कर दिया और यहाँ पर हमने आपसे पूछ लिया, ठीक है। आप ऐसे समझिए दो सवालों को मिला दिया, एक सवाल बना दिया और आपसे पूछ लिया। यहाँ पे बताइए क्या कहा गया, आठ नौ सोलह के चौथे अनुपात, बारह अठारह बीस का चौथे अनुपात और उन अनुपातों का अनुपात बताइए। यानी एक बार तुम इसको कैलकुलेट करो, एक बार उसको कैलकुलेट करो और जो आएगा उसका Ratio बताओ। चलो बताओ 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 क्या होगा। बोलोगे गुरुजी समझिए, आठ नौ और सोलह, तो पहला, दूसरा, तीसरा और मेरे भाई यहाँ पर कितना हो जाएगा, चौथा। तो पहला हमारा हो जाएगा आठ, फिर हो जाएगा नौ और ये हो जाएगा हमारा सोलह और चौथा हमारा कितना होगा, एक्स होगा।
क्या पता कर रहे हैं? चौथा। तो चौथे को क्या मानेंगे? एक्स, और बाकी लोगों को वैसे का हम वैसा लिख देंगे। दूसरे वाली स्थिति में बारह अठारह बीस है, तो ये बारह हो गया, फिर अट्ठारह हो गया मेरे भाई, और उसके बाद में यहाँ पर बीस हो गया, और ये कितना हो गया? वाई हो गया। क्योंकि पहला दूसरा तीसरा वैसे लिखो, चौथे के लिए क्या मान लो? वाई। यहाँ पर तो एकदम हल्का है, बहुत ही आसान है। कैसे? तो बोलोगे सर देखिए आठ का यहाँ पर डबल सोलह होता है, आठ का डबल सोलह, तो नौ का डबल कितना? अठारह। तो एक्स का मान कितना आ जाएगा? तो यहाँ तो अठारह आ जाएगा भैया, ठीक है। अब उसके बाद में यहाँ पर देखिए <clears throat> आप इस तरीके से कर सकते हैं, सर ये हमारा बारह का डेढ़ गुना है। आप यहाँ पर देखो, हालांकि बारह का डेढ़ गुना नहीं, बारह हो जाएगा आधा आठ छः नहीं, डेढ़ गुना नहीं। आप इन दोनों में रिलेशन देख लो, इन दोनों में रिलेशन चाहो तो देख सकते हो। सर दो और तीन का है तो दो और तीन का यानी तीस होगा, बट फिर भी अगर आप मान लीजिए कि नहीं रिस्क लेना चाहते हैं, तीस नहीं बनाना चाहते हैं, तो आप ऐसे लिख लीजिए कि सर बारह बटे अठारह बराबर हो जाएगा बीस बट्टे में कितने के, तो वाई के। छः से काटो दो बार में, छः से काटो तीन बार में, तो वही कह रहे थे दो के स्थान पर बीस है तो तीन के स्थान पर तीन आएगा। और ऐसे भी ना समझ में आया तो फिर काट के तब तुम वाई की वैल्यू कितनी कर लो, तीस कर लो। अब मेरे भाई यहाँ पर इसका मान अठारह है, इसका मान तीस है। एग्जामिनर ने कहा है इन दोनों का मुझे Ratio बताओ, अठारह तीस का Ratio बताओ। ये तो भाई बच्चा बच्चा भी यहाँ पर बता देगा अठारह तीस का Ratio. तो क्या बोलोगे, अठारह तीस के Ratio में छः का तीन गुना छः का पाँच गुना, उत्तर कितना होगा, तीन अनुपात पाँच। कौन सा ऑप्शन होगा मेरे भाई, तो option number D for Devsena. ठीक है, <clears throat> बहुत ही शानदार भाई। कल आप लोगों की और भी ज़बरदस्त क्लास होगी। कल हम आप लोगों को जो पढ़ाएंगे वो यहाँ पर पढ़ाएंगे तरीके से मेरे भाई, क्या पता है क्या पढ़ाएंगे बताओ। ठीक है, चलो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओ कल हम क्या पढ़ाने वाले हैं, नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या होगा, आप लोग बताइए, जल्दी से बताइए। यहाँ पर अभी एक टाइप हमारा बाकी है, इसका टाइप नंबर टू खत्म कर दिया तो यूँ समझ लो आपको आ गया। Age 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 partnership, बिल्कुल कल की जो क्लास होगी उसमें एज होगा और साथ में हमारा पार्टनरशिप होगा, और जो तरीका होगा आपके एज के सवालों को बनाने का वो आप लोग देखिएगा, मज़ा आ जाएगा आप लोगों को। साथ में आप लोगों को एक और बात बता दें, तो जो आप लोगों के लिए <clears throat> एक तरीके से पार्टनरशिप के जो क्वेश्चंस आपके पेपर में पूछे गए मेरे भाई, बड़े ही खतरनाक पूछे गए हैं। लोग बड़े हल्के में लेके चले जाते हैं, लेकिन आपको हल्के में लेके नहीं जाना है। Ratio से ज़्यादा बढ़िया सवाल पार्टनरशिप का पूछा गया है। Ratio Proportion एज एक तरफ है और पार्टनरशिप का आपका एक अलग तरफ है, तो आपको ध्यान देना है भाई। तो कल की क्लास में सभी लाइव रहना और पार्टनरशिप को हल्के में मत लेना, ठीक है। <clears throat> तो अभी हम आपको क्या केस पढ़ाए थे तो याद रखना, केस नंबर वन पढ़ाए थे जब तीन नंबर दिया गया हो और चौथा नंबर पता करना हो। अब हम आपको मेरे भाई क्या पढ़ाएंगे, केस नंबर टू पढ़ाएंगे। और केस नंबर टू समझिए ज़रा, यहाँ पर केस नंबर टू क्या है। तो बोलेंगे गुरुजी केस नंबर टू यहाँ पर ये है, जब दो संख्या दी गई हो और तीसरी के बारे में पता करना हो। बस ये लास्ट टाइप है, इसके बाद खत्म हो जाएगा।
ठीक है, कि sir when two numbers are given, क्या हो जाएगा मेरे भाई यहाँ पर when two numbers are given, ठीक है, और यहाँ पर हमें क्या पता करना हो तो हमें यहाँ पर तीसरे का मान पता करना हो, तीसरे की वैल्यू पता करनी हो, तीसरा हमारा क्या है। तो इसको पहली बात लिखते कैसे हैं और लिखते भी हैं तो इसका मतलब क्या होता है वो समझिए। तो इसको लिखने का जो तरीका है वो मेरे भाई कुछ इस प्रकार से है। आप यहाँ पर जब इसे लिखते हैं तो ऐसे लिखते हैं ए अनुपात बी और डबल डॉट मेरे भाई यहाँ पर बी अनुपात कितना हो जाता है सी। <clears throat> क्योंकि हमारे पास कितनी वैरायटी की संख्या है तो बोलेंगे सर सिर्फ तीन वैरायटी की संख्या है। तीन संख्याओं में दो का मान दिया गया होता है और एक का मान पूछता है। अब इन तीन संख्याओं में ये जो ए है ये हमारा क्या कहलाता है, तो ये हमारा फर्स्ट Proportion कहलाता है। इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम मीन Proportion बोलते हैं, मध्य समानुपाती बोलते हैं। और इसे हम क्या बोलते हैं, तो इसे हम थर्ड Proportion बोलते हैं। इसमें सेकंड और फोर्थ नाम की जो संख्या है वो गायब हो जाती है। कभी भी यहाँ पर इसमें सेकंड Proportion नहीं निकलता है और फोर्थ Proportion नहीं निकलता है। निकलता है तो फर्स्ट, निकलता है तो मीन और निकलता है तो थर्ड। ठीक है, समझना इस बात को लेकर। तो इसके सवाल कैसे बनते हैं ज़रा वो देखो। इसके सवाल मेरे भाई कुछ ऐसे बनते हैं, ये आपके पास में सोलह है, आपके पास में नौ है, आप इसका प्रथम समानुपाती बता दो कितना होगा। ठीक है, उसके बाद में दूसरा सवाल आपका यहाँ बनेगा, आपके पास में सोलह है, आपके पास में नौ है, आप इसका मध्य समानुपाती बता दो कितना होगा। और तीसरा सवाल जो आपका बनेगा वो यही बनेगा, आपके पास में सोलह है, आपके पास में नौ है, आप यहाँ पर इसका तृतीय समानुपाती बता दो, तृतीय समानुपाती कितना होगा। ठीक है, बताइए जल्दी से। तो आप यहाँ बोलेंगे सर देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन है। देखिए जो बच्चे हमारे साथ में नए हैं उनको हम बता दें, रोज रात साढ़े आठ बजे हमारी ये क्लास चलती है और ये इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन के हर वीडियो को आप लोग देख लीजिए। कुल मिलाकर मेरे भाई हमने दस वीडियोस के अंदर में करवाए हैं और आज हमारी ग्यारहवीं वीडियो है, तो ये दसों के दसों क्लास को आप लोग देख लीजिएगा। हमारे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में सर्च करिएगा इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन, आपको आएगा। और ये दस तरीके से दस क्लासेस हमने करवा दी है। हर एक क्लास आप लोगों के लिए मेरे भाई यहाँ पर रामबाण साबित हो रही है। ठीक है, तो आप हर एक क्लास को ज़रूर अटेंड करिए, बेहतर तरीके से अटेंड करिए और आप उसको मत छोड़िए, हल्के मत लीजिए मेरे भाई, बड़ी दिक्कत हो जाएगी नहीं तो। हर एक क्लास को अटेंड करिए, हर एक क्लास को सीखिए बहुत बेहतरीन तरीके से और अपने एक एक क्लास के माध्यम से अपने टॉपिक को ख़त्म करिए। इससे बेस्ट कोई और ऑप्शन नहीं हो सकता है। ठीक है, पढ़ना है तो क्लास अटेंड करिए और मेरे भाई क्वेश्चंस लगाने हैं तो जो किताब हमने आपको दी है, जो साइड में आपको दिख रही होगी, आप उस किताब को लगाइए, यूपी कांस्टेबल की किताब। आओ, तो प्रथम समानुपाती बोला है तो क्या बोलेंगे, तो प्रथम समानुपाती बोला है तो बोलेंगे सर देखिए तीन संख्याओं का केस क्या बनता है, ए बी बी सी वाला केस बनता है, ए बी बी सी वाला केस बनता है। क्या बनता है, ए बी बी सी वाला। ये प्रथम होता है, ये मध्य होता है और ये तृतीय होता है। जो बोला गया है उसको क्या मान लेंगे, तो उसको एक्स मान लेंगे।
और बाकी संख्याओं के जगह पर हम यहाँ क्या लिखेंगे, एज इट इज़ लिखेंगे। तो ये बी है और ये सी है, सोलह है और नौ है। कई सारे बच्चे यहाँ सोलह लिख देते हैं, यहाँ नौ लिख देते हैं, फिर उनको बाद में समझ में नहीं आता है कि यहाँ पर क्या लिखेंगे। यही उनकी गलती है। उनको ये बात समझने की आवश्यकता है मेरे भाई यहाँ पर कि यहाँ पर अगर तुम ये बी है तो ये तुम्हारा कितना हो जाएगा सी, यानी बोलोगे सर अगर ये सोलह है तो भैया बी है तो यहाँ भी कितना आएगा, बी ही आएगा ना, ऐसा तो नहीं है कि कोई और वैल्यू आ जाएगा। तो अब यहाँ सोलह आ गया तो सी के जगह पे कितना लोगे, नौ। तो बोलोगे सर एक्स बटे में सोलह बराबर हो जाएगा सोलह बटे में नौ के। तो एक्स का मान हमारा कितना होगा, तो एक्स का जो मान होगा वो यहाँ पर होगा सोलह इंटू सोलह यानी दो सौ छप्पन और बट्टे में कितने के, तो मेरे भाई यहाँ पर नौ के। कितना हो जाएगा तो दो सौ छप्पन और बट्टे में मेरे भाई यहाँ पर नौ के। ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे बताओ मेरे भाई। तो अब आप यहाँ पर मीन Proportion बोलोगे तो मीन Proportion की अगर आप बात बोलोगे तो क्या बोलोगे, बोलोगे सर यहाँ पर देखिए ए हो गया, बी हो गया, उसके बाद में यहाँ पर बी हो गया और सी हो गया। अगर हम देखेंगे तो बोलेंगे मध्य समानुपाती, तो मध्य हमें पता करना है। तो मध्य अगर हमें पता करना है तो हम मध्य का मान कैसे पता करेंगे, तो मध्य ही पता करना है तो उसको एक्स मानना पड़ेगा, यानी ये भी एक्स हो जाएगा और ये भी एक्स हो जाएगा। तो जो बाकी दो संख्या है उनको सोलह को इधर रखो और नौ को यहाँ पर इधर रखो। ठीक है, अब यहाँ पर मेरे भाई जो है जो वैल्यू बनती है वो कैसे बनती है, तो बोलोगे सोलह बट्टे में एक्स बराबर हो जाएगा एक्स बट्टे में नौ के। इसमें हम आपके लिए ट्रिक भी बना दे रहे हैं और आपको बेहतरीन तरीके से समझ में भी आ जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा सोलह इंटू नौ बराबर हो जाएगा किसके, एक्स स्क्वायर के। तो आप यहाँ पर ये भी कह पाओगे सर रूट करने पर ये इतना हो जाएगा और रूट करने पे ये हमारा सोलह इंटू नौ होगा। यानी कभी भी भविष्य में अगर मान लीजिए कि दो संख्याओं का मीन Proportion निकालना है, दो संख्याओं का मध्य समानुपाती निकालना है, तो कभी भी दो संख्याओं का मध्य समानुपाती निकालने के लिए उन्हें गुना करके क्या कर दीजिए, रूट लगा दीजिए। सिंपल है मेरे भाई, गुना करके रूट लगा दो। तो बोलोगे सर यहाँ देखिए सोलह का रूट चार है, नौ का रूट तीन है, उत्तर कितना आएगा बारह। ये क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। ये क्या हो जाएगा सर हमारा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो इस बात का आपको ध्यान रहना है कि कभी भी हम दो संख्याओं का मध्य समानुपाती निकालते हैं तो हम उन्हें गुना करके रूट लगा देते हैं। और तीसरा और आखिरी मेरे भाई यहाँ पर तृतीय समानुपाती, तो इसे आप यहाँ पर क्या बोलोगे, तो बोलोगे सर ए Ratio बी और बी Ratio हमारा कितना हो जाएगा सी। थर्ड पता करना है तो थर्ड जो हमें पता करना है हम उसे कितना मान लेंगे, तो थर्ड वाले को हम मान लेंगे एक्स मान लेंगे।
ठीक है, ये हमारा हो जाएगा मेरे भाई पहली वाली संख्या यानी सोलह हो जाएगा, और ये हमारी हो जाएगा नौ, और अगर ये नौ हो गया तो ये भी कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, क्योंकि जिसको तुम यहाँ पर लिखोगे उसको तुम्हें उसके बगल में लिखना होगा, ये मान के चलो। तो आप यहाँ पर बोलोगे सर ये हमारा सोलह बटे नौ है और ये हमारा नौ बटे में एक्स है। एक्स को अगर हम उधर भेजेंगे तो ये हमारा हो जाएगा एटी वन अपॉन सिक्सटीन, हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। यहाँ पर एटी वन अपॉन सिक्सटीन जो है वो हमारा क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। समझ गए? तो इसका प्रथम समानुपाती, मध्य समानुपाती, तृतीय समानुपाती मुझे लगता है कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब आ जाओ मेरे भाई जल्दी से इसके ऊपर में क्वेश्चन बता दीजिए आप लोग। एक सवाल हमारा आपके सामने है और मुझे लगता है कि यहाँ पर अट्ठारह हज़ार कमेंट के साथ साथ इस सवाल का भी उत्तर भी आ जाना चाहिए। अगर आपको मेरा भाई पढ़ाया समझ में आया तो यहाँ पर जो है वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो से कुछ सीखने को मिला तब भी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपको इतना सा भी फ़ायदा पहुंचाना तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो जल्दी से बता दीजिए मेरे भाई यहाँ पर उत्तर। मीन Proportion बोला गया, मध्य समानुपाती बोला गया, क्या बोलेंगे? बोलेंगे गुरुजी इतना आसान है, इतना आसान है, इतना आसान है। कभी भी किसी भी दो संख्याओं का मध्य समानुपाती निकालना है, उन्हें गुना करके रूट लगाइए। तीन सौ इकसठ और यहाँ पर एक सौ चौवालीस। तीन सौ इकसठ हमारा कितना होता है तो उन्नीस होता है, और ये हमारा कितना होता है तो बारह होता है। उन्नीस का दो गुना अड़तीस और यहाँ पर हो जाएगा हमारा बाईस। तो कितना उत्तर हो जाएगा दो सौ अट्ठाईस। यहाँ पे कितना हो जाएगा दो सौ अट्ठाईस हो जाएगा। बोलेंगे सर कभी भी दो संख्याओं का मध्य समानुपाती निकालना है तो गुना करके क्या करना होगा तो रूट लगाना होगा। ठीक है, आ जाओ। तो लास्ट क्वेश्चन इसके ऊपर में, और ये कर लिया तो बस उसके बाद कहानी खत्म। लास्ट क्वेश्चन आप लोगों का, ठीक है। आरपीएफ की किताब आ रही है भाई, आरपीएफ की किताब आ रही है, सब्र करो। आरपीएफ की किताब जो है वो बना दी है, रेडी है, बस लॉन्चिंग करने की देरी है, वो भी आ रही है, सब्र करें, मिल जाएगी आप। क्या कहा गया जरा पढ़िए। बोला गया यदि x प्राकृतिक संख्या है और इस प्रकार से है कि x प्लस दो और x प्लस छह का तृतीय समानुपात अठारह है तो x का मान हमारा क्या है। If x is a natural number such that eighteen is third proportion to x plus two and x plus six, what is the value of x? यानी यहाँ पर कुल मिलाकर मेरे भाई जो है <clears throat> x एक प्राकृतिक संख्या है और इस प्रकार से कि इतना इतना का तृतीय समानुपाती इतना है। कितनी तरह की संख्या दी गई है? तीन। कितनी तरह की दी गई है? तीन। तो तीन वाले केस में हम क्या लगाते हैं? तो बोलेंगे sir A B B C लगाते हैं। क्या लगाते हैं? ए बी बी सी लगाते हैं। ये हमारा फर्स्ट Proportion होता है, ये मीन होता है, और ये हमारा क्या होता है? थर्ड होता है। तो क्वेश्चन में बोला गया देखो पहला यहाँ लिखेंगे, उसके बाद में मेरे भाई बाकियों को यहाँ लिखेंगे और यहाँ पर क्या लिखेंगे? थर्ड। तो x एक नेचुरल नंबर है, अठारह जो है वो थर्ड Proportion है, तो थर्ड Proportion कितना है? अठारह। ठीक है, तो एक स्थान पर हमारा कितना हो जाएगा? तो एक स्थान पर हमारा x प्लस टू हो जाएगा।
और बी के स्थान पर कितना हो जाएगा, तो एक्स प्लस सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर एक्स प्लस सिक्स है तो यहाँ भी कितना हो जाएगा, एक्स प्लस सिक्स हो जाएगा, हो जाएगा मेरे भाई। अब ज़रा समझिए, पहले वाले का वैल्यू कितना है तो एक्स प्लस टू, उसके बाद कितना है तो एक्स प्लस सिक्स, ये बराबर होगा किसके, तो एक्स प्लस सिक्स के, और डिवाइडेड बाई कितने के, तो अठारह के। यानी जो अनुपात इन दोनों का है वही अनुपात इन दोनों का होगा। अब इसमें लोग गलती क्या करते हैं, इसको सॉल्व करने लग जाते हैं। हम बोलते भैया तुम्हारा ऑप्शन किस काम का है, ऑप्शन उठाओ, ऑप्शन रखो, नहीं बने तो उसके बाद में देखना। मेरे मन की इच्छा हुई, मैंने कहा मानो यहाँ पर छः उठाते हैं, पहले छः देख लेते हैं, नहीं बना किसी और को उठा लेंगे। छः प्लस दो हमारा कितना हो गया, आठ, ठीक है। <clears throat> छः और छः हमारा कितना हो गया, बारह, छः प्लस छः हमारा हो गया बारह और ये हमारा हो गया अट्ठारह। सही मायने में देखोगे चार से कटेगा दो बार में और तीन बार में, और छः से कटेगा दो बार में और तीन बार में, मेरे भाई वैल्यू मैच कर गई, यानी सही ऑप्शन कौन सा था, छः था। आप इसके अलावा अगर कोई और ऑप्शन उठा के देखना चाहते हो तो देख लो। जैसे मानो आपके मन में इच्छा है कि सर एक बार नाइन उठा के देखते हैं, नौ जमा दो ग्यारह होगा और नौ जमा छः पंद्रह होगा, और नौ जमा छः पंद्रह होगा और नौ ये हमारा अट्ठारह होगा। दूर दूर तक इनका कोई संबंध नहीं है, तो ये हमारा क्या है, गलत उत्तर है। तो सही उत्तर हमारा कौन सा है, तो सही उत्तर जो होगा वो हमारा छः होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो प्यारा सा सेशन होता है वो होता है हमारा खत्म। अब उसके बाद में यदि आपको मेरे भाई जो आज की पीडीएफ चाहिए और प्रिंटेबल पीडीएफ चाहिए तो वो आपको कहाँ से मिलेगा, तो वो मेरे भाई आपको यहाँ पर आज के सेशन से मिलने वाला है। वो भी हम आपको बता देते हैं, देख लीजिए बड़े <clears throat> ध्यान तरीके से यहाँ पर कि कहाँ से आज आपको पीडीएफ आपकी मिलेगी। तो ये आप लोगों की टेलीग्राम है भाई, इस टेलीग्राम से आपकी पीडीएफ मिलने वाली है। ये आपका अपना टेलीग्राम है, rankers gurukul और maths by aditya ranjan, दोनों टेलीग्राम का लिंक जो है वो हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और डेली हर क्लास के बाद में जो है हम आप लोगों के लिए प्रिंटेबल पीडीएफ प्रोवाइड करवा देते हैं। साथ में ये जो बोर्ड का हमारा नोट्स भी है जो हमने सेल्फ मेड बनाया है, तो ये भी नोट्स हम आपको जो है वो क्लास के बाद में प्रोवाइड करवा देते हैं ताकि पूर्ण रूप से जो है वो आपका फ़ायदा हो पाए, ठीक है। इसके अलावा तब से जितने बच्चे मेरे भाई बैच के बारे में पूछ रहे हैं तो देखिए बैच के बारे में भी बता देते हैं। दो तरह का बैच है हमारा, एक हमारा मैथ्स का रिकॉर्डेड बैच होता है और दूसरा हमारा मैथ्स का लाइव बैच होता है। जो बच्चे अपने हिसाब से सिलेबस को कंप्लीट करना चाहते हैं, कम समय ज़्यादा समय जैसे भी आप करना चाहते हैं, तो वो मेरे भाई यहाँ पर मैथ्स का रिकॉर्डेड बैच ले सकते हैं। और ये मैथ्स का रिकॉर्डेड आपको कहाँ से मिलता है, तो ये हमारा एक एप्लीकेशन है, आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन करके मेरे भाई आपको यहाँ से मिलेगा, ठीक है। इस मैथ्स के रिकॉर्डेड बैच में हमने कंप्लीट मैथ आप लोगों के लिए पढ़ा रखा है और सारे के सारे जो हैं वो हमारे नए हैं और लेटेस्ट सवाल हैं, पुराना इसमें कुछ भी नहीं है, कोई भी पुराना कंटेंट नहीं डाला गया। हम आपको ये बैच आपको एप्लीकेशन पे लाइव खोल के दिखा देते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पर जाएंगे <clears throat> कोई भी यहाँ पे बैच में, तो हमारा जो वेबसाइट है वो आरजी विक्रमजीत है और जब आप यहाँ पर लॉगिन करोगे, ठीक है, हालांकि लॉगिन होगा देख लेते हैं एक बार।
चलिए अभी लॉगिन नहीं है, कोई बात नहीं, आप यहीं से समझ लीजिए। तो ये हमारा एप्लीकेशन पे जो है आपको आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन पे सब कुछ मिल जाएगा। कंप्लीट मैथ इसके अंदर में हमने पढ़ाया है, स्मार्ट अप्रोच के साथ हमने पढ़ाया है और साथ में सारी की सारी शीट्स आपको अपडेटेड हैं। 300 के करीब में हमारी वीडियो है और उतने ही आपको जो है शीट्स भी आपको मिलेंगे। हर चैप्टर का एक एक शीट होगा क्लासरूम का, हर चैप्टर का एक एक प्रैक्टिस शीट आपको मिलेगा और हर चैप्टर का मेरे भाई जो है पीडीएफ भी दिया जाएगा, क्लास नोट्स आपको, ठीक है। और साथ में आपको इसमें जो है टेस्ट भी प्रोवाइड किया जाता है और वैलिडिटी जो मिलती है वो लाइफ टाइम मिलती है, जो आप पढ़ सकते हैं। तो लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में आपको ये बैच मिलता है और फीस इसकी मात्र कितनी है, छः सौ निन्यानवे रुपये। कितनी फीस है मेरे भाई यहाँ पर, तो मात्र छः सौ निन्यानवे रुपये है। तो यदि आप इसमें एनरोल करना चाहते हैं तो आप हमारा आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन डाउनलोड करिए, या फिर अगर किसी प्रकार की कॉलिंग करनी है, इंक्वायरी करनी है तो ये हमारे दोनों मोबाइल नंबर हैं eight five zero six double zero double three double nine, इस पर आप संपर्क करिए, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। जैसे हमारा मैथ्स का ये रिकॉर्डेड बैच है तो वैसे ही हमारा मैथ्स का एक और बैच है और वो है हमारा मैथ्स का लाइव बैच। जो बच्चे हमारे साथ मैथ्स लाइव पढ़ना चाहते हैं तो वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं चैंपियंस बैच में। चैंपियंस बैच में रोज़ शाम साढ़े छः बजे आपकी क्लास चलती है और इसके अंदर में जो है आप लोगों का अभी रिसेंट का टॉपिक अलजेब्रा है। तो आप यहाँ पर अगर जुड़ना चाहते हैं एडवांस मैथ के साथ में भी हमने परसेंटेज कंप्लीट किया है, एक ही टॉपिक अभी इसके अंदर में हुआ है और अभी नया बैच आने में समय है, थोड़ा वक्त लगेगा, तो तब तक आप यहाँ से जुड़ सकते हैं, परसेंटेज को पढ़कर तब उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पे मूव ऑन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा हर बार जो है हर महीने हमारा लाइव बैच आता है, हर दो महीने के अंदर में जो है लाइव बैच हमारा आ रहा होता है। हो सकता है चैंपियंस थर्टीन पॉइंट हो, कल जब आप वीडियो देख रहे हो तो फोर्टीन पॉइंट ओ मिल जाए, फिफ्टीन पॉइंट ओ मिल जाए। तो लाइव बैच का हमारा नाम ही चैंपियंस बैच होता है, जिसकी फिक्स हमारी फ़ीस होती है वो है नौ सौ निन्यानवे रुपये और इसकी जो वैलिडिटी होती है वो दो साल होती है। इसमें जनरली दो टाइम पर क्लासेस चलती हैं और दोनों लाइव होती हैं आपकी, एक टाइम पर अरिथमेटिक और एक टाइम पर एडवांस आपकी, ठीक है। इसमें सभी क्लासेस आपको लाइव कराई जाती है, तो इसमें लाइव इंटरेक्शन करने का आपका मेरा मौका मिलता है। आप जो भी सवाल मेरे से लाइव क्लास में पूछना चाहते हैं वो पूछ सकते हैं, जो भी डाउट होंगे आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। इसमें जो एक रिदम रहता है वो मेंटेन रहता है कि आज मेरी क्लास है, मुझे आज लाइव बैठना है, तो कंटिन्यूटी मेंटेन होती है, तो सिलेबस थोड़ा अच्छे तरीके से आठ से नौ महीने के अंदर में ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ये हमारा लाइव बैच है। जितने बच्चे एनरोल करना चाहते हैं वो लाइव बैच में एनरोल करें। अगर आपको अपना शेड्यूल नहीं है, अगर आपको अता पता नहीं है अपना कैसे पढ़ना है, तो आप लाइव में करें, फिर आप रिकॉर्डेड मत लें। यहाँ पे इस बात को ध्यान दें, रिकॉर्डेड उन बच्चों के लिए फ़ायदेमंद है जो चाहते हैं कि भैया हम अपने हिसाब से पढ़ सकते हैं। लेकिन जहाँ पर एकदम नहीं आता है, कुछ नहीं आता है, एकदम फ्रेशर हो, अगले साल की तैयारी कर रहे हो, रिकॉर्डेड बैच मत लेना, फिर लाइव बैच लेना, ध्यान रखना इस बात को।
ठीक है। <clears throat> आइए चलिए नेक्स्ट हमारा इसी तरीके से जैसे हमारा ये बैच है, तो अगर आप सभी टीचर्स का भी हमारा चाहते हो, जैसे आपने कहा सर मैथ्स का तो आपने बता दिया, लेकिन हमें बाकी सब्जेक्ट का भी बता दीजिए, तो जैसे हमारा अपना मैथ्स का है वैसे ही हमारे प्लेटफॉर्म पर हर एक टीचर का अपना अपना लाइव बैच भी है, हर एक टीचर का अपना अपना रिकॉर्डेड बैच भी है। लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर आप लाइव पढ़ रहे हैं तो आप हमारा कॉम्बो स्पेशल लें, ठीक है। मेरा मैथ्स अकेले एक हज़ार का आएगा और चारों सब्जेक्ट का मिला दो तो चार हज़ार, कंप्यूटर मिला दो पाँच पाँच सौ यानी पैंतालीस सौ। लेकिन अगर आप कॉम्बो बैच लेंगे तो आपको सत्ताईस सौ रुपये के अंदर में सब कुछ मिल जाएगा, यानी अट्ठारह सौ का डिस्काउंट, यानी चालीस परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाता है, ठीक है। तो यदि अगर आप सभी सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे भाई कॉम्बो बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, ये आपके लिए सबसे ज़्यादा फायदेमंद होगा। सारे बैचेस हमारे एक ही एप्लीकेशन से होता है, आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन, और ये उसका इंक्वायरी नंबर है, तो आप इस पर इंक्वायरी कर पाएंगे। बाकी दोस्तों वीडियो कैसी लगी ये बता दीजिएगा आप लोग, ठीक है, ठीक है। चलिए तो मिलेंगे अगले सेशन में, आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और टारगेट आप लोग का बीस हज़ार लाइक तो ऊपर कर ही दीजिएगा आप लोग, ठीक है। मिलते हैं भाई, जय हिंद सभी को, धन्यवाद।